ईश्वर ने उन्हें सब कुछ दिया जिनको ईश्वर पर भरोसा था। ईश्वर ने उन्हें सब कुछ दिया जिनको ईश्वर पर भरोसा था। ईश्वर ने उन्हें कुछ भी नहीं दिया जिन पर ईश्वर का भरोसा था। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है राम मिश्रा, आप देख रहे हैं RAHI Adhyayan Dhaam। आज हम लोग एक बहुत बेहतरीन मैराथन क्लास की शुरुआत कर रहे हैं। सभी को रामनवमी की अनंत शुभकामनाएं। और आज हम लोग एक लंबी क्लास करेंगे, हिंदी का रिवीजन करेंगे। उम्मीद करता हूं आपको क्लास पसंद आएगी, क्लास अच्छी है और हम लोग मिलकर पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे। लक्ष्मी कुमारी, सिब्बू पांडे, निधि कुमारी, मेहदी वास्कले, आरती अग्रहरी, सभी लोगों को नमस्ते, सभी लोगों को गुड इवनिंग। रेखा साहू, तो हमारी क्लास की शुरुआत हो चुकी है, बिगुल बज चुका है, हम लोग चलते हैं अपने कंटेंट की तरफ। आज मैं एक, मैंने सोचा अगर केवल प्रश्न कराऊंगा तो हो सकता है हमारा मन ना लगे, कम लगे या रात में नींद आने लगे। तो ये जगराता क्लास है, अगर आप हमारे साथ शुरुआत किए हैं तो लास्ट भी हम लोग अपने साथ ही करेंगे, है ना। तो इसके लिए आप लोग तैयार रहिए, बैठिए, मेहनत करिए और जो आ गया अब आपको जाना नहीं है। अब जब हम लोग समापन कर लेंगे तभी जाना है। तो कंटेंट बहुत बढ़िया है, क्लास बहुत लंबी चलेगी। तो चलिए आइए भगवान प्रभु श्री राम का नाम लेकर शुरुआत करते हैं। और ठीक है ना ममता राहुल, चलिए आज की क्लास आप लोग नोट करते जाना, बैठकर लिखते जाना और इस क्लास की PDF मैं RAHI Adhyayan Dhaam app पर अपलोड करवा दूंगा, आप लोग जरूर देख लेना। और जो राही ऐप नहीं डाउनलोड किए हैं प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कर लेना, इंस्टॉल कर लेना, है ना। राही ऐप आपका है और मैं आपके लिए ही संघर्ष करता हूं, संघर्ष करता रहूंगा। तो चलिए हमारी शुरुआत होने वाली है, है ना। भारतेंदु युग के रचनाकारों का क्रम। सबसे पहले ये बताइए, यहां से एक्चुअली मैं आपको बता दूं कि इसमें लिखने वाला भी है, बिना लिखने वाला भी है। हम लोग लिखने की शुरुआत करेंगे, फिर लिखने वाला भी है, बिना लिखने वाला भी है, है ना। पहले एक बार हम लोग सभी रचनाकारों का क्रम देख लेते हैं, क्योंकि आजकल के प्रश्न में चाहे NETJRF हो, tgt pgt हो, ये प्रश्न आता है। तो चलिए सबसे पहले बताइए भारतेंदु युग के रचनाकारों का रचना क्रम। तो सबसे पहले आप भारतेंदु का नाम ले लीजिए। किसका नाम ले लीजिए? भारतेंदु जी का नाम ले लीजिए। और इनका जन्म 1850 में हुआ है। भारतेंदु के बाद आप नाम बताते जाइए, बताइए।
प्रेमघन का नाम बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, बद्री नारायण चौधरी, ये लिखते भी जाइए, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन की अगर मैं बात करूं तो 1855 के हैं, ये 55 के ही तो हैं। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र 1850, प्रेमघन 1855, प्रताप नारायण मिश्र है ना, प्रताप नारायण मिश्र। अगर हम बात करें प्रताप नारायण मिश्र की, तो प्रताप नारायण मिश्र का समय अगर आपसे पूछा जाए तो क्या बताओगे? 1856 बताओगे। प्रताप नारायण मिश्र के बाद किसका नाम आता है? फटाफट बताइए, मुझे आपके मैसेज दिखना चाहिए। नमस्ते रितु, मुझे आप लोगों के मैसेज दिखने चाहिए। ठाकुर जगमोहन सिंह, अंबिका दत्त व्यास। तो जो ठाकुर जगमोहन सिंह हैं, ठाकुर जगमोहन सिंह, ठाकुर जगमोहन सिंह अठारह सौ सत्तावन, ठाकुर जगमोहन सिंह की अगर मैं बात करूं तो अठारह सौ सत्तावन और अंबिका दत्त व्यास अठारह सौ अट्ठावन। अगर हम लोग बात करें अंबिका दत्त व्यास की, अंबिका दत्त व्यास, तो अंबिका दत्त व्यास जो हैं ये अठारह सौ अट्ठावन के हैं। कब के हैं? अठारह सौ अट्ठावन। अब दो लोग बचे, राधा कृष्णदास और राधाचरण गोस्वामी, यही दो लोग तो बचे। जल्दी से बताइए, राधाचरण गोस्वामी और राधा कृष्णदास। राधाचरण गोस्वामी, अगर हम बात करेंगे राधाचरण गोस्वामी, राधाचरण गोस्वामी, तो राधाचरण गोस्वामी साहब जो हैं वो कब हैं? अठारह सौ उनसठ के हैं ना, 1859 है या नहीं है बताइए। और राधा कृष्णदास अठारह सौ पैंसठ, राधा कृष्णदास अठारह सौ पैंसठ, ये पूछा जाता है आपसे, राधा कृष्णदास अठारह सौ पैंसठ है ना। जब हम लोग ऐसे लिखते रहेंगे ना तो हमको नींद नहीं आएगी, वरना नींद आने लगी। आप लोग भी लिखने का प्रयास करिए, है ना। ठीक है जी, ये आपने लिख लिया। अब मैं आगे बढ़ूं। भारतेंदु, भारतेंदु प्रेमघन प्रताप, ऐसे याद कर सकते हो कि जो भारतेंदु हैं, ये भारतेंदु हैं, तो भारतेंदु क्या है? प्रेम के बादल हैं। इनका आप देखो प्रेम, प्रेम पे रचना, प्रेमासुवर्णन, तो भारतेंदु प्रेम, प्रेम की रचना लिखते हैं। भारतेंदु का प्रताप बहुत ज्यादा है, है ना, तभी तो इनके नाम पे बना है ना। और भारतेंदु जो है ठाकुर जी की पूजा करते हैं, ठाकुर अंबिका की पूजा करते हैं। और अंबिका कौन है? राधा है, राधा चरण गोस्वामी और राधा कृष्णदास। तो आप इसे लिख सकते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो हम लोग चलिए और आगे बढ़ते हैं, अब दूसरे नंबर की, दूसरे नंबर की स्लाइड पे बढ़ेंगे। एक बार आए हो तो आपको झांकी दिखा देता हूं, तभी तो मन करेगा।
देखिए इसमें इतना मैटर है जिसका कोई जवाब नहीं, यानी आप देख सकते हैं किसका क्या नाम है, उपनाम है, इससे भी मैटर है, है ना। उसके बाद हिंदी में प्रथम रचनाएं, ये भी मैटर है। सोना नहीं है, ये भी मैटर है, है ना। बीच बीच में ये भी है, सोना नहीं है, बिस्तर है, बुलाएगा आपको, आओ मालिक आओ, आप बोल देना ना ना मैं नहीं आऊंगा, मेरे सर पढ़ाएंगे मैं तेरे पास आऊंगा, नास पीटे कहीं के, जा यहाँ से। तो ये सब भी मैटर आपके पास खूब मैटर है, मतलब आप सोच नहीं सकते। हिंदी में प्रथम ये सारी चीजें, ये भी खूब अच्छा अच्छा मैटर है। यानी आज मैं चुन चुन के मैटर लाया हूं, है ना। विश्व हिंदी सम्मेलन सोना मना है, पढ़ते रहो, ये स्लाइड में भी है। तो हम लोग विश्व हिंदी सम्मेलन के बारे में भी पढ़ेंगे, कौन कौन सा आया। और उसके बाद हम लोग इतना पढ़ेंगे, इतना पढ़ेंगे, इतना पढ़ेंगे, पढ़ते ही रहेंगे, है ना। और पत्र पत्रिका भी, जितने भारतेंदु के पत्र पत्रिका हैं, भारतेंदु से लेके पूरा, उसके बाद पुरस्कार, नागरिक प्रचारी पत्रिका, मतलब हमारे पास ऐसा कोई मैटर नहीं है जो हम लोग ना पढ़े। इतना अच्छा मैटर है कि आप पूछ नहीं सकते। पुरस्कार से लेके पत्र पत्रिका से लेके हिंदी में प्रथम से लेके, है ना, पाश्चात्य काव्य लक्षण, काव्य के बारे में कौन कौन कहा है, कौन कौन किसका है, ये सब सब मैटर है। ये मैं अभी दिखा देता हूं कि आप भागना मत, शुरुआत में थोड़ी कठिनाई महसूस होगी लेकिन आपको भागना नहीं है, है ना। अब आप आइए दूसरे नंबर पे, द्विवेदी युग के रचनाकारों का क्रम। तो ये जो द्विवेदी युग के रचनाकार हैं, इनके क्रम को याद मैं कराऊंगा ट्रिक के साथ। कैसे याद कराऊंगा? ट्रिक के साथ। नेट वगैरह आप रिचार्ज करा लेना, जैसे भी करा लेना, है ना। अब देखिए श्रीधर पाठक है, मैंने ऐसे याद किया था, श्रीधर पाठक हैं। कौन है भैया? श्रीधर पाठक। पाठक का नाम सुना है आपने? हम्म, तो श्रीधर पाठक बाबू हैं। पहले कौन है? श्रीधर पाठक। पहले आप मेरे साथ याद करिए, श्रीधर पाठक। पाठक गुरु जी थे जो हमको पढ़ाते थे, है ना। तो मैंने ऐसे याद कर लिया, पाठक गुरु जी महावीर का दर्शन करने जाते थे। कहाँ पे? महावीरन, विजेथुआ महावीरन है। महावीर का दर्शन करने जाते थे पाठक गुरु जी। और महावीर का दर्शन करने अयोध्या जाते थे। अयोध्या में हनुमान गढ़ी है। अयोध्या में क्या है? हनुमान गढ़ी है। ऐसे याद करिए, पाठक गुरु जी थे, महावीर का दर्शन करने अयोध्या जाते हैं, वहां जाके जगत के नाथ का दर्शन करते हैं, यानी भगवान राम का, जगन्नाथ, है ना। वहां पे जगत के नाथ का भी दर्शन करते हैं, जगन्नाथ। जब भगवान जगन्नाथ का दर्शन करते हैं तो देवी का दर्शन भी करते हैं, सीता माता, यानी राय देवीपुर।
नहीं, उसके पहले है रामचरित। जगन्नाथ, और वो जगन्नाथ कौन है? रामचरित हैं, है ना, रामचरित। जगन्नाथ का दर्शन करते हैं, रामचरित मानस का पाठ करते हैं। रामचरित मानस में राय देवी पूर्ण भी हैं, है ना, राय देवी पूर्ण, राय देवी पूर्ण। मैं अभी आपको पूरा लिखाता हूं, आप मेरे साथ ध्यान से समझिए। जिनको याद है वो यहाँ पे टाइप करते जाइए, जिनको नहीं याद है वो क्या करेंगे, वो लिखते जाएंगे। तो उसके बाद आप देखिए सत्यनारायण कविरत्न है, फिर गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, सत्यनारायण कविरत्न है, सत्यनारायण कविरत्न, सत्यनारायण कविरत्न है, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही है। उसके बाद गया प्रसाद शुक्ल स्नेही के बाद मैथिली शरणगुप्त, राम नरेश त्रिपाठी, मुकुटधर पांडे, मैथिली शरणगुप्त, राम नरेश त्रिपाठी, मैथिली शरणगुप्त, मैथिली शरणगुप्त, राम नरेश त्रिपाठी, मैथिली शरणगुप्त, राम नरेश त्रिपाठी। और कौन है भैया? मैथिली शरणगुप्त, राम नरेश त्रिपाठी और मुकुटधर पांडे। मुकुटधर पांडे कौन है? मुकुटधर पांडे। अब आप देखिए श्रीधर पाठक, पाठक गुरुजी महावीर के दर्शन करने अयोध्या गए। अयोध्या में जगत के नाथ भगवान राम का दर्शन करते हैं, राम के चरित्र का गुणगान करते हैं। फिर देवी माँ को छोड़ नहीं सकते, देवी जी की भी पूजा करते हैं। घर आते हैं, सत्यनारायण की कथा सुनते हैं, सत्यनारायण की कथा इनको गया प्रसाद सुनाते हैं। और फिर मैथिली शरणगुप्त, राम नरेश त्रिपाठी, मुकुटधर पांडे, ये आप ऐसे याद कर लीजिए, फिर ऐसे आपको याद हो जाएगा। यानी अब मैं इनके सन के बारे में लिखूंगा तो श्रीधर पाठक अठारह सौ उनसठ के हैं, है ना। महावीर प्रसाद द्विवेदी अठारह सौ चौसठ के पैंसठ के बताइए। महावीर प्रसाद द्विवेदी का समय कब है? पारुल, बेटर एलॉन, जल्दी जल्दी बताइए सभी। महावीर अठारह सौ चौसठ के हैं। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध अठारह सौ पैंसठ के हैं। जगन्नाथ दास रत्नाकर अठारह सौ छाछठ के हैं। रामचरित उपाध्याय की अगर मैं बात करूं तो कब के हैं? रामचरित उपाध्याय बहत्तर के हैं। और राय देवी सिंह पूर्ण कब? अठारह सौ तिहत्तर ना, राय देवी सिंह पूर्ण अठारह सौ तिहत्तर के हैं। और सत्यनारायण कविरत्न की अगर मैं बात करूं तो ये कब के हैं? अस्सी। सत्यनारायण कविरत्न अठारह सौ अस्सी, सत्यनारायण कविरत्न अठारह सौ अस्सी। और अगर मैं बात करूं गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, तो गया प्रसाद शुक्ल स्नेही अठारह सौ तिरासी। गया प्रसाद शुक्ल स्नेही कब हैं? अठारह सौ तिरासी में हैं। और मैथिली शरणगुप्त अठारह सौ छियासी में हैं। मैथिली शरणगुप्त का अठारह सौ छियासी है। उसके बाद राम नरेश त्रिपाठी का अठारह सौ नवासी है। और मुकुटधर पांडे का अठारह सौ पंचानवे क्या होगा बताओ? मुकुटधर पांडे का अठारह सौ पंचानवे।
तो एक बार ये ट्रिक हम लोग याद करते हैं। कैसे करते हैं? याद करते हैं, है ना। याद करते हैं कैसे कि सबसे पहले पाठक हैं, मैंने आपको यही बताया पाठक गुरुजी हैं। पाठक गुरुजी कहाँ जाते हैं, चलिए बताइए। सबसे पहले पाठक गुरुजी हैं, पाठक गुरुजी कहाँ जाते हैं? महावीर, है ना, महावीर। श्रीधर पाठक, महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर कहाँ है? अयोध्या। अयोध्या से उपाध्याय हरियोध। फिर वहां जाते हैं, वहां क्या करते हैं? जगत के नाथ, जगन्नाथ दास रत्नाकर। जगन्नाथ दास की क्या करते हैं? और वो जगन्नाथ दास कौन है? भगवान राम है, यानी रामचरित उपाध्याय। रामचरित के बाद राय देवी सिंह पूर्ण हैं। उसके बाद क्या करते हैं? घर आते हैं सत्यनारायण कविरत्न। सत्यनारायण की कथा सुनते हैं। किससे सुनते हैं? गया प्रसाद शुक्ल स्नेही से। उसके बाद कौन है? मैथिली शरणगुप्त, रामनरेश त्रिपाठी और मुकुटधर पांडे। याद हो गया कि नहीं याद हो गया? इस तरीके से ट्रिक के माध्यम से आपको ये चीजें याद करना है, ठीक है जी। अब आप आइए और आगे। <clears throat> अब हम लोग बढ़ते हैं कहाँ पे? छायावादी। अब छायावाद में आप देखिए जयशंकर प्रसाद, निराला, पंत, रामकुमार वर्मा, महादेवी वर्मा, उदय शंकर भट्ट, मोहनलाल महतो, वियोगी। जयशंकर प्रसाद का जन्म अगर आपसे पूछा जाए तो अठारह सौ नवासी आप बताओगे। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का तो अठारह सौ निन्यानवे आप बताओगे। अगर पंत का पूछा जाएगा तो आप उन्नीस सौ बताओगे। और अगर रामकुमार वर्मा का पूछा जाएगा तो उन्नीस सौ नहीं, हाँ सात नहीं, रामकुमार वर्मा कितना है? पांच है, इनका है सात ना, उन्नीस सौ पांच। और महादेवी वर्मा का उन्नीस सौ सात, महादेवी वर्मा का ही तो है उन्नीस सौ सात। बताइए, कॉलेज के एग्जाम की तैयारी कर रही हूँ, बताओ। हम्म, तो रामकुमार वर्मा पांच, महादेवी सात और अठारह सौ अट्ठानवे, अठारह सौ मेन यही पूछे जाते हैं, पंत निराला। अब जयशंकर प्रसाद को क्या कहा जाता है? विष्णु कहा जाता है, हाँ या ना? और इनको क्या कहा जाता है? निराला को नहीं, इनको ब्रह्मा कहा जाता है। देखो कहो किसको क्या कहा जाता है? जयशंकर प्रसाद को ब्रह्मा कहा जाता है और सुमित्रा नंदन पंत को विष्णु कहा जाता है और निराला को महेश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? महेश। तो ये आपका हो गया, ये लिख लो, ये ये क्रम में आता है। अब राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्य धारा, राष्ट्रीय सांस्कृतिक माखनलाल चतुर्वेदी अठारह सौ नवासी हैं, है ना, माखनलाल चतुर्वेदी, ये सब लिख लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। माखनलाल अठारह सौ नवासी, सियाराम शरणगुप्त अठारह सौ पंचानवे के हैं और बालकृष्ण शर्मा नवीन, अगर हम नवीन की बात करेंगे तो अठारह सौ सत्तानवे के हैं।
और सुभद्रा कुमारी 1904 7 कब? सुभद्रा कुमारी चौहान 1904। तो इसे आप लोग मेरे साथ लिखते जाइए। यानी अगर आपसे पूछा जाए राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा तो माखनलाल, सियाराम षडगुप्त, बालकृष्ण शर्मा नवीन, सुभद्रा कुमारी चौहान, रामधारी सिंह दिनकर। निराला को महेश कहा जाता है। जयशंकर प्रसाद ब्रह्मा है, निराला महेश है। बहुत बढ़िया क्लास है, आप लोग लगे रहना, है ना, लर्निंग बाय डूइंग। हम लोग बढ़ते हैं प्रेम और मस्ती की। प्रेम और मस्ती की दो पंक्तियां सुना देता हूं। प्रेम और मस्ती वाली एक अलग चीज है। बहुत दिन हुआ मधुशाला की चार पंक्तियां गुनगुनाने का मन कर रहा है। अपने युग में सबको अद्भुत याद हुआ अपना हाला, अपने युग में सबको अनुपम याद रहा अपना प्याला, फिर भी वृद्धों से जब पूछा एक यही उत्तर पाया, अब न रहे वो पीने वाले, अब न रही वो मधुशाला। तो प्रेम और मस्ती का काव्य देखिए भगवती चरण वर्मा। देखो एक लघुत्रयी और एक बृहत्रयी होता है। जो लघुत्रयी होता है ना, छायावाद का लघुत्रयी, अगर हम लघुत्रयी की बात करेंगे तो उसमें महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा और राम कुमार वर्मा, है ना, राम कुमार वर्मा, महादेवी वर्मा और कौन वर्मा हो? भगवती चरण वर्मा, भगवती चरण वर्मा, ठीक, ये तीन वर्मा। अब आप देखिए प्रेम और मस्ती में भगवती चरण वर्मा का नाम आता है, तो भगवती चरण वर्मा का क्या नाम आता है? आ, भगवती चरण वर्मा में किसका नाम आता है भैया? 1903 में है, इनका समय 1903 है। हरिवंश राय बच्चन का 1907 है, नरेंद्र शर्मा का 13 है, नरेंद्र शर्मा का 1913 है, रामेश्वर शुक्ल अंचल का 1915 है, जानकी बल्लभ शास्त्री का 1917 होना चाहिए, 17 या 16, 1916। हाँ दुलेश्वरी, तुम्हारी टोपी दिख रही मुझे। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? यहां तक कर लेंगे ना आप? हाँ तो लिख लीजिए, भगवती चरण वर्मा 1903, हरिवंश राय बच्चन 7, नरेंद्र शर्मा 13, रामेश्वर शुक्ल अंचल 1915 और जानकी बल्लभ शास्त्री 1916। यहां तक किसी प्रकार की कोई दिक्कत आपको हो तो you can say me, you can tell me, you can पूछ मी, you can बता मी। अब बढ़िए प्रयोगवाद, जिसको तार सप्तक भी कहते हैं। इसका एक क्रम भी आता है, है ना। एक बार एग्जाम में प्रश्न आ चुका है और वो प्रश्न आपका क्रम यही, अगर आपको लिखना है तो आप लिख लीजिए कि भारतेंदु युग, भारतेंदु के बाद आप देखोगे द्विवेदी युग, द्विवेदी युग के बाद आप देखोगे छायावाद युग, उसके बाद आप देखोगे प्रगतिवाद, फिर आप देखोगे प्रयोगवाद, फिर आप देखोगे नई कविता, है ना। यही इसका क्रम है। तो प्रयोगवाद को ही हम तार सप्तक भी कहते हैं। अब तार सप्तक जो हुआ वो 1943 हुआ, 1943। अगर तार सप्तक की बात करें तो जिसको तार सप्तक बोलते हैं वो 1943 है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? हम्म, तो प्रयोगवाद वाला नहीं हुआ अभी ना, प्रेम और मस्तिष्कवाद, प्रगतिवाद भी तो आना चाहिए था। तो प्रगतिवाद कहाँ गया? अच्छा, प्रगतिवाद यहाँ है, वो वहां गलत आ गया। पहले देखिए प्रगतिवाद है, तो प्रगतिवाद में केदारनाथ अग्रवाल हैं, जिनका समय क्या है। अगर हम केदारनाथ अग्रवाल की बात करेंगे 1911, 1911। नागार्जुन की बात करेंगे ये भी 1911। शिवमंगल सिंह सुमन की बात करेंगे तो 1915, शिवमंगल सिंह सुमन 1915, त्रिलोचन 1917। अब जिन छात्रों को याद करना है वो क्या करेंगे, आपको तीन बार मंत्र पढ़ना है, याद हो जा, याद हो जा, याद हो जा, ऐसे मुंह में लगा के ऐसे फ्लाइंग किस की तरह उड़ा देना, याद हो जाएगा। पढ़ने की जरूरत कहाँ है? जैसे खूब बेईमानी करिए, पाप करिए, काशी चले जाइए, मोक्ष मिल जाएगा, वैसे ही ऐसे नहीं होता है। कुछ लोग कहते हैं सर जी ये याद करना, लिखना पड़ता है, रटना पड़ता है। अब आप ये समझिए कि हमने अगर भारतेंदु से चालू किया तो 1850, 1855, 1856, 1857, 1858, 1859, 1865, यानी भारतेंदु थे 1850 के, पैंसठ के हो गए बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन, प्रताप नारायण मिश्र छप्पन, ठाकुर जगमोहन सिंह सत्तावन, अंबिका दत्त व्यास अट्ठावन, राधाचरण गोस्वामी उनसठ और राधा कृष्णदास पैंसठ। उसके बाद हम चले आए थे द्विवेदी युग में अठारह सौ उनसठ, अठारह सौ उनसठ के बाद हम चले आए थे अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ चौंसठ, अठारह सौ चौंसठ के बाद अठारह सौ पैंसठ, छाछठ, अड़सठ, अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ अस्सी, अठारह सौ बयासी, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ छियासी के बाद पंचानबे था ना, अठारह सौ छियासी मैथिली शरण गुप्त, छियासी के बाद क्या था, मुकुटधर पांडे क्या था, पंचानवे से पहले एक लोग थे। तो ऐसे आप इसको मनन करिए, इसको क्या करोगे, मनन करोगे, तब जाके ये चीजें आपको याद होंगी। हम्म, क्या नाम, रामनेत, कितना है उनका, अठारह सौ नवासी। तो अठारह सौ छियासी मैथिली शरण गुप्त, रामनरेश त्रिपाठी अठारह सौ नवासी, अठारह सौ पचानवे मुकुटधर पांडे। इस तरीके से आपको करना पड़ता है। लेकिन आप इतना करते कहाँ हैं, आपको तो चट चट मंगनी पट ब्याह चाहिए। और पट, क्या हाल चाल है जगदीश, कैसे हो भाई, हमारे पुराने स्टूडेंट।
बड़ी याद आती है आप लोगों की। अब देखो पहले, अब आ गया आपका क्या, यहाँ पे प्रगतिवाद के बाद एक स्लाइड में ऐड करता हूं और यहाँ पे ये स्लाइड हटेगी क्योंकि यहाँ पे इस स्लाइड का कोई यूज नहीं है, ये गलत स्लाइड आ गई। ये आएगी यहाँ पे। प्रगतिवाद के बाद आप प्रयोगवाद, प्रयोगवाद को ही हम क्या कहते हैं, तार सप्तक। याद रखना, प्रयोगवाद को ही हम तार सप्तक कहते हैं। ये जो प्रयोगवाद है ना, इसी को ही हम क्या कहते हैं, तार सप्तक। यही जो हैं ये तार सप्तक के कवि हैं और इनका समय 1943, तार सप्तक का समय 1943। सबसे पहले चारों सप्तक का क्रम लिख लीजिए। पहले का नाम है तार सप्तक। पहले क्या है, सात कवि इसमें होते थे तार सप्तक। उसके बाद दूसरा सप्तक है, क्या है, दूसरा सप्तक है। दूसरा सप्तक के बाद तीसरा सप्तक है, याद करना, तीसरा सप्तक, तीसरा सप्तक, और उसके बाद आपका चौथा सप्तक। उसके बाद क्या है, चौथा सप्तक। आप लोगों को बता दूं, अभी क्लास में जो जगदीश दिख रहे हैं, इनका इंटरव्यू चैनल पे है और ये हरियाणा के हैं। प्रा, एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते भी थे, पढ़ते भी थे और बाल बच्चे वाले भी हैं। उसके बाद भी मेहनत किया और दो दो बार एग्जाम को क्वालिफाई किया है ना। तो बहुत अच्छे हैं, बहुत बढ़िया हैं। तो ऐसे आप लोग भी मेहनत करिए, आगे बढ़िए। अब जो तार सप्तक है ना 1943 है, इसमें आठ जोड़ दीजिए, तैंतालीस सात पचास एक इक्यावन, दूसरा 1911, फिर आठ जोड़ दीजिए तो उन्नीस सौ उनसठ हो जाएगा तीसरा, फिर 20 जोड़ दीजिए तो उन्नीस सौ उनहत्तर हो जाएगा, उनसठ उन्यासी हो जाएगा, 1979। ठीक है, ये चार सप्तक हैं। तो हम लोग तार सप्तक वाले कवियों को पहले पढ़ेंगे। ठीक है, तार सप्तक वाले कवियों को हम लोग पहले पढ़ेंगे। तो तार सप्तक में अगर हम लोग देखेंगे, तार सप्तक में अगर हम बात करें तार सप्तक, क्या बात करेंगे, तार सप्तक। तो जो तार सप्तक के कवि है ना, इनके कवियों को मैं आपको ट्रिक के साथ याद कराता हूं। तार सप्तक जो है ये 1943। अब इनकी ट्रिक है कि अज्ञेय और रामविलास शर्मा, पहले लिख लीजिए अज्ञेय और रामविलास शर्मा, अज्ञेय और रामविलास शर्मा, अज्ञेय और रामविलास शर्मा, ये दोनों मिलके भारत की संप्रभुता के लिए लिखते हैं। किसके लिए? भारत की संप्रभुता के लिए लिखते हैं। और क्या लिखते हैं? गजानेमि भारत। हम्म, जैसे गजाननम भूत गणादि सेवितम कपित्थ जम्बू, जैसे गणेश भगवान की, वैसे इन्होंने कहा गजानेमि भारत। क्या ट्रिक है? गजानेमि भारत, यानी भारत का नाम गज की तरह, गजा नेमि भारत, गजा नेमि भारत, गज की तरह भारत का नाम विशाल है, गजा नेमि भारत। और यहाँ की प्रभा और गिरजा, यहाँ की प्रभा यानी इसका प्रभाव और गिरजा, गिरजा मतलब पर्वत, इसके महत्व को बढ़ाते हैं। तो यानी अब आप ऐसे लिख सकते हैं कि सबसे पहले अज्ञेय हो गए, अज्ञेय, अज्ञेय का समय 1911 हो, अज्ञेय का समय क्या है? 1911। फिर अज्ञेय के बाद दूसरे नंबर पे रामविलास शर्मा है। क्या है? रामविलास शर्मा। पहले हम लोग क्रम याद करते हैं, रामविलास शर्मा। तो रामविलास शर्मा का जो समय है वो है 1912। अब आप इस पे आइए, गजा नेम भारत, गजा नेम भारत मतलब गजानन माधव मुक्तिबोध, गजानन माधव, गजानन माधव मुक्तिबोध, गजानन माधव मुक्तिबोध। तो ये जो गजानन माधव मुक्तिबोध हैं, नेमी, नेमी चंद्र जैन, नेमी चंद्र जैन, नेमी चंद्र जैन, नेमी चंद्र जैन। एक बात और बता देता हूं, मैंने जो है आज ऑफर निकाला है रामनवमी के दिन, RAHI Adhyayan Dhaam आपके लिए ही है। मैं थोड़ी बहुत गुरुदक्षिणा लेता हूं, उसके बदले आपके साथ संघर्ष करता हूं, मेहनत करता हूं। जो फ्री में होता है फ्री में भी करता हूं, लेकिन फ्री में सब कुछ नहीं हो सकता है, इसलिए बैच वगैरह निकालना पड़ता है। आप भी कमाएंगे, आप भी पैसा पाएंगे। तो जो भी लेना चाहें कल रात तक ऑफर है, आप ले लेना, आगे मैं बता दूंगा, अभी हम इसे पढ़ते हैं ना। तो नेमीचंद्र जैन, उसके बाद भारत भूषण अग्रवाल, फिर कौन है? भारत भूषण अग्रवाल, भारत भूषण अग्रवाल, भारत भूषण अग्रवाल। तो भारत भूषण अग्रवाल के बाद आप देखोगे प्रभाकर माचवे, क्या हो जाएंगे? प्रभाकर माचवे। और प्रभाकर माचवे के बाद अगर आप आगे बढ़ोगे गिरिजा कुमार माथुर, क्या हो जाएगा भैया? गिरिजा कुमार माथुर, गिरिजा कुमार माथुर। ये इनका क्रम है। क्या है भैया? इनका क्रम है। यानी अज्ञेय रामविलास शर्मा, गजा नेमि भारत, गजानन माधव मुक्तिबोध, नेमी चंद्र जैन, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे और रामविलास शर्मा, तो ये गिरिजा कुमार माथुर। तो ठीक है, गजानन माधव मुक्तिबोध का अगर समय होगा तो 1917 होगा। गजानन माधव मुक्तिबोध का अगर हम लोग समय देखेंगे तो 1917 होगा। क्या होगा? 1917 होगा। नेमीचंद्र जैन का अगर हम लोग समय देखेंगे तो क्या होगा? 1919 होगा। गिरिजा कुमार माथुर का भी 1919। गिरजा कुमार माथुर का भी 1919 है। और भारत भूषण अग्रवाल और प्रभाकर माचवे, भारत भूषण अग्रवाल और प्रभाकर माचवे, प्रभाकर माचवे 1917, भारत भूषण अग्रवाल 1919 है ना। हाँ, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे 1900, गलत लिख दिया मैंने, गलत लिख दिया ना। प्रभाकर माचवे 17, भारत भूषण अग्रवाल का 1919, 1919, ये 1917। अब आप एक बार इसे नोट कर लीजिए। अज्ञेय का 1911, रामविलास शर्मा 12, मुक्तिबोध 17, नेमीचंद जैन 19, गिरजा कुमार माथुर 19, भारत भूषण अग्रवाल 19, प्रभाकर माचवे का 17 है। इसको आप अपने क्रम में लिख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 1919 है तीनों का। राहगीर जी, तो NETJRF TGT PGT सबका बैच आ चुका है और ऑफर के साथ। अब हम लोग आते हैं दूसरे नंबर पे। दूसरा नंबर है दूसरा सप्तक। इसकी ट्रिक है, नवरात्रि चल रहा है और एक देवी गीत गाता, मुझे आता तो नहीं है देवी गीत, बचपन में गाता था, बचपन बहुत छोटा था। मैया के गले का गजरा मन बसे हमारे, कहवा तो पाऊ मैया बेला चमेला, कहवा तो पाऊ रस, मुझे मुझे तर्ज ही नहीं याद आ रही। कहवा तो पाऊ मैया बेला चमेला, कहवा तो पाऊ रस केवड़ा मन बसे हमारे, ऐसे कुछ करके था, बहुत बचपन का है, मतलब मुझे बीसों साल हो गया इसे सुने, बहुत पहले, तो याद नहीं आ रहा है, ऐसे था कुछ। तो इस समय नवरात्रि चल रहा है और नौ दुर्गा माता का भी नाम ले लेते हैं। प्रथम नाम शैलपुत्री, द्वितीय ब्रह्मचारी, तृतीय चंद्रघंटा, कुष्मांडा चतुर्थकम, पंचम स्कंद माता, छठम कात्यायनी, सप्तम कालरात्रि, अष्टम महागौरी, नवम सिद्धदात्री, नौ दुर्गा को मैं प्रणाम करता हूं। तो दूसरा सप्तक में अगर आप देखोगे तो शेर पर सवार होकर, मैंने ऐसे याद किया था कि शेर पर सवार होकर, है ना, माई शेर पे सवार ओढ़े चुनरी, ऐसा कुछ है। शेर पर सवार होकर माता भवानी, है ना, शेर पर सवार होकर माता भवानी, शेर पर सवार होकर माता भवानी, हम्म, शकुंतला, यानी शेर पर सवार होकर माता भवानी यानी शकुंतला हरि से मिलने आती हैं। हरि मतलब भगवान से, राम से, रामनवमी है ना, तो राम कौन है? नरेश हैं। कैसे नरेश हैं? धर्मवीर हैं, बहुत अच्छे हैं। और कौन है? रघुवीर हैं, उन्हीं का नाम रघुवीर है। तो शेर पर सवार होकर भवानी शकुंतला, ऐसे याद किया था कि शेर पर सवार होकर भवानी शकुंतला, शेर पर सवार होकर भवानी शकुंतला, शेर पर सवार होकर भवानी शकुंतला किससे मिलने आती हैं? हरि से मिलने आती हैं। और हरि कौन है? हरि नरेश हैं। कौन है? नरेश। नरेश का मतलब राजा। अरे कैसे नरेश हैं? धर्मवीर। अरे नाम क्या है भैया? रघुवीर। नाम क्या है? रघुवीर। तो आप ऐसे देख लीजिए कि शमशेर बहादुर सिंह, भवानी प्रसाद मिश्र, शकुंतला माथुर, हरिनारायण व्यास, राम नरेश त्रिपाठी, नहीं नरेश मेहता, नरेश मेहता, धर्मवीर भारती और रघुवीर सहाय। क्लियर? हाँ है ना? कहवा तो पाओ मैया बेला चमेला, कहवा तो पाओ रस केवड़ा, मन बसे हमार। खा लिया? हाँ, तो शेर पर सवार होकर भवानी शकुंतला आती हैं हरि से मिलने। हरि नरेश हैं, धर्मवीर भारती हैं, रघुवीर सहाय। और आगे बढ़ू मैं, क्लियर? अब आप आइए तीसरा सप्तक। तीसरा सप्तक बहुत बढ़िया है। तीसरा सप्तक मैंने कैसे याद किया था मैं आपको बताता हूं। मैंने ऐसे याद किया था, कुंवर मतलब राजा होता है। कुंवर का मतलब कौन होता है? राजा का बेटा, यानी कुंवर नारायण है इसमें। कौन है? कुंवर नारायण। तो जो राजकुमार होता है वो क्या चाहता है? विजय चाहता है, कीर्ति चाहता है। तो कुंवर नारायण राजा के बेटे हैं। ये विजय पाने के लिए और कीर्ति पाने के लिए, विजय पाने के लिए, कीर्ति पाने के लिए प्रयाग जाते हैं, है ना। प्रयाग हनुमान जी के दर्शन करने प्रयाग जाते हैं और केदार जाते हैं, है ना। और वहां इनको सब कुछ मिल जाता है, यानी सर्व सब कुछ। तो देखो, कुंवर नारायण सिंह, विजय देव नारायण शाही, कीर्ति चौधरी, प्रयाग शुक्ल, केदारनाथ सिंह और सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। अब देखो कुंवर नारायण, यहाँ पे अगले पाओ आप, मैंने यही बता दिया, यही टिक लिख लीजिए। ये जो कुंवर नारायण है, पहले नंबर पे कुंवर, कुंवर क्या क्या पाना चाहते हैं? कीर्ति पाना चाहते हैं। कुंवर नारायण कीर्ति पाना चाहते हैं और क्या पाना चाहते हैं बताओ? विजय दे पाना चाहते हैं। तो कुंवर नारायण विजय और कीर्ति पाने के लिए अपने दोस्त मदन के साथ एक महीने छोड़ दिया, तीन तीन छह ही तो है। कुंवर नारायण विजय पाने के लिए, कीर्ति पाने के लिए अपने दोस्त मदन के साथ, फिर से लिख देता हूं, लिखने में कौन सा आलस है। मैं यहाँ पे वापस लिख देता हूं कि कुंवर नारायण है, आप लोग ट्रिक लिखिए, कुंवर नारायण विजय पाने के लिए और कीर्ति पाने के लिए, क्या पाने के लिए? कीर्ति पाने के लिए अपने दोस्त मदन के साथ कहाँ जाते हैं? प्रयाग जाते हैं केदार जाते हैं, प्रयाग जाते हैं, केदार जाते हैं, यहाँ इनको सब कुछ मिल जाता है। तो यानी कुंवर नारायण, विजय देव नारायण शाही, कीर्ति चौधरी, मदन वात्स्यायन, प्रयाग शुक्ल, केदारनाथ सिंह और सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। इसी ट्रिक के माध्यम से आप तीसरे सप्तक को याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कल शादी में जाना है शिष और उसको इसलिए खूब खुश हैं अभी। अच्छा शादी में जाना है। हम्म मुझको जाने दे जाने दे मुझको जाने दे शादी में जा। चौथा सप्तक देखो, चौथा सप्तक थोड़ा सा खतरनाक है, अरासन ससुरा। क्या है? चौथा सप्तक है अरासन ससुरा। अरासन ससुरा थोड़ा मोटिवेट कर देता हूं। देखो अभी आईएएस का रिजल्ट आया, लोग सफल हुए, आपने सफलता को देखा, लेकिन न जाने लोग कितने लोग असफल हुए, जिन्होंने कम पढ़ाई की, जिन्होंने पढ़ाई की लेकिन एक दो नंबर से चूक गए, ऐसे लोग सिलेक्ट नहीं हुए। तो ये जो सिलेक्ट हुए हैं, पहले से ये ट्रेनिंग कर रहे थे आईपीएस की, आदित्य, उसके बाद पहली रैंक आई, घर पे फोन किया, अरे पापा ये तो कुछ ज्यादा ही हो गया, यानी वो बंदा टॉप कर गया। तो आप सभी लोग जानते हैं, जब आप परेशान हो, जब आप निराश हो, आप एकदम सब कुछ बंद कर दीजिए, लोगों से दूर होके साइलेंट जगह पढ़ लीजिए, या किसी दिन एकाक रात पढ़ लीजिए, जम कर पढ़ लीजिए, तुम्हारे अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। आज मैं ये क्लास क्यों कर रहा हूँ? हम्म? मैं जब ये मैराथन क्लास लेता था बोलता था शादीशुदा हो चले जाएं, है ना, कहता था ना, अभी भी कह रहा हूं शादीशुदा वाले चले जाना, <laughs> देख लेना, मतलब पढ़ना ज्यादा जरूरी है, पता चले गाली मैं खाऊं। समस्या ये बात होती है ना, एक बार मेरे एक स्टूडेंट थे, वो कह रहे हैं सर जी मेरी वो मुझे गाली देती है, कहती है सर तुम्हारे रात में क्लास क्यों लेते हैं। मैंने कहा ठीक है, अब क्या ही बताऊं मैं। तो कहने का मतलब ये टाइम ऐसा है ना हम्म कि जितनी मेहनत आप करना कर लीजिए, और मेहनत आपको लगातार करनी पड़ेगी। तो जब आपका मन न लगे, जब आप परेशान हो, तो आप एक बार जम के पढ़िए। पता है जब आप अच्छे से पढ़ते हो, जम के पढ़ते हो ना, तो अंदर से बड़ा अच्छा आता है, अच्छी फीलिंग आती है। इसलिए खूब, और कट जाइए लोगों से जितना हो सके उतना। सिंगल वाले मरे मेरे साथ अकेले और क्या करेंगे। तो अरासन ससुरा में अवधेश कुमार, रा का मतलब राजकुमार, सा का मतलब स्वदेश भारती, ना का मतलब नंद किशोर। अरासन ससुरा में देखिए सुमन राजेश, श्री राम और राजेंद्र यादव। ये अभी तो नहीं समझ आ रहा है, लेकिन जब आप लिखोगे तो उसे याद आएगा। मतलब जब आपका एग्जाम में आएगा ना तो फिर हम्म ठीक है, तो वो फिर सही होने लगेगा।
कहो। चलिए अच्छा, इसके इसे एक बार देख लो, ये कोई नहीं देगा, फर्स्ट पेपर भी सेकंड पेपर भी, और दर्पण टेस्ट सीरीज जो 800 की है ये भी फ्री, और रिवीजन कोर्स आएगा वो भी फ्री। इतना सब कुछ मात्र 2600 में, वो भी एग्जाम तक, कोई देगा ही नहीं। First paper, second paper, Darpan test series और रिवीजन कोर्स आने वाला है वो भी मात्र 2600 में, जिसको लेना होगा ले लेना। और NETJRF का छत्तीस सौ तिरपन सौ है, ये आप लोग देख लीजिए, ऑफर आया हुआ है, कल रात तक है। इसमें आपको छह महीने कोर्स, बहुत सारी चीज मिलेगी, सब लिखा हुआ है, आप देख लीजिए, है ना। तो जिनको भी लेना होगा आप सभी लोग फोन करके ले लेना, आज ही ले सकते हो, कल भी ले सकते हो, कल रात तक जरूर ले लेना। मेरे द्वारा पढ़ाई गई चीजों को तैयार करिए, पढ़िए। थोड़ा सा स्टार्टिंग में समझ कम आएगा कि क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, लेकिन फिर आसान हो जाएगा। अब देखिए प्रमुख साहित्यकारों के उपनाम और उपाधियां। अब क्या होता है, यहां से भी प्रश्न आता है, मैंने फोकस किया यहां से प्रश्न आता है, तो हम लोग एक बार यहाँ पे भी चलते हैं, इनका क्या नाम है। अब देखिए स्वयंभू, स्वयंभू को क्या क्या कहा जाता है जरा बताइए। गायत्री क्या हालचाल है? अगर हम बात करें स्वयंभू, तो स्वयंभू को क्या क्या कहा जाता है? स्वयंभू का नाम क्या है? अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको? अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है। अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है। अपभ्रंश का क्या कहा जाता है? अपभ्रंश का वाल्मीकि। वाल्मीकि कैसे लिखेंगे वो? वाल्मीकि ऐसे लिखेंगे ना। अपभ्रंश का क्या कहा जाता है? हम्म, सही लिख दिया भैया, गलत नहीं लिखा। अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है और अपभ्रंश का कालिदास भी कहा जाता है। इनको अपभ्रंश का कालिदास भी कहा जाता है। अपभ्रंश का क्या कहा जाता है? कालिदास भी कहा जाता है। कहा जाता है कि नहीं? ये सब प्रश्न आपसे पूछा जाता है। अगर हम लोग बात करें पुष्पदंत की, तो पुष्पदंत को क्या कहा जाता है? अभिमान मेरू कहा जाता है। ये PDF में RAHI Adhyayan Dhaam app पर दे दूंगा फ्री में, वहां पे बहुत सारी PDF रहती हैं अभिमान मेरू। तो जिन्होंने नहीं अभी तक इंस्टॉल किया है RAHI Adhyayan Dhaam प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कर लेना। तो अभिमान मेरू कहा जाता है इनको, भाखा की जड़ कहा जाता है, है ना, हिंदी का भवभूत कहा जाता है। अभिमान मेरू भाखा की जड़ भी कहा जाता है, भवभूत भी कहा जाता है। भाखा की क्या कहा जाता है? जड़, नोट करते जाइए। और हिंदी का भवभूत भी इनको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भवभूत भी कहा जाता है। लिखते जाइए आप लोग। रितु क्या हाल चाल है? हाँ या ना? क्लियर भैया? अब आप अजय धनपाल, धनपाल की रचना है भविष्यत कहा। धनपाल का क्या नाम है? हम्म, धनपाल का नाम पूछा नहीं जाता, वैसे सरस्वती है। सरस्वती, धनपाल को क्या कहा जाता है? सरस्वती। अच्छा बताइए हेमचंद को क्या कहा जाता है? हेमचंद का नाम क्या है?
हेमचंद को क्या कहा जाता है? प्राकृत का पाणिनि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्राकृत का पाणिनि। प्राकृत का क्या कहा जाता है? पाणिनि कहा जाता है, है ना। प्राकृत का क्या कहा जाता है? पाणिनि कहा जाता है। गोरखनाथ को क्या कहा जाता है? गोरखनाथ वाला नहीं पूछा जाएगा, है ना। प्राकृत का पाणिनि कहा जाता है हेमचंद को। कहा जाता है कि नहीं? लिखिए, है ना। कहा जाता है कि नहीं कहा जाता है? कहा जाता है ना। हम्म। उसके बाद हम लोग और आगे बढ़ते हैं। चंदबरदाई को क्या कहा जाता है जी? चंदबरदाई को चंद कहा जाता है। चंदबरदाई का जो उपनाम है वो चंद है। अब आप आइए अबुल हसन यमुद्दीन खुसरो, ये खुसरो का फुल नाम है, है ना। खुसरो का पूरा नाम है ये, लेकिन इनको क्या कहा जाता है? तोताए हिंद भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है मीर खुसरो को? तोताए हिंद, तोताए हिंद और अमीर खुसरो। तोता ए हिंद, तोताए हिंद, तोता ए हिंद और अमीर खुसरो भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अमीर खुसरो भी कहा जाता है। एक बार जो है एक टीचर गए थे, एक बार एक टीचर गए थे इंटरव्यू देने, तो जो इंटरव्यू लेने वाले थे वो बहुत बुढ़े थे और उनकी कहानी बताते तो बहुत मजेदार कहानी है। और यहाँ दिल्ली में एक कोचिंग है, नाम नहीं लूंगा, एसएससी बहुत बड़ी कोचिंग हुआ करती थी। तो कोई बच्चा चाकू लेकर आया था, क्लास में चाकू लेकर आया था, बाउंसर उसे पकड़ के लेके गया। वो बहुत बुढ़े थे, वो यूनिवर्सिटी में डीन उन रहे थे। हम्म, चाकू लेके आता है क्लास में। उसने कहा सर जी सेब काटने के लिए लाए थे। हम्म, सेब खाने आता है क्लास में, इसे क्लास से निकालो, रेस्टिकेट करो इसे। तो कह रहा था सर जी सेब, हम्म, डराता है तो, तो बहुत मजा आया था। तो अमीर खुसरो तोताए हिंद, तो तोताए हिंद अमीर खुसरो। विद्यापति का क्या नाम है? विद्यापति का क्या नाम है भैया? अगर हम लोग विद्यापति की बात करें, अभिनय जयदेव मैथिल कोकिल भी कहा जाता है। अभिनय जयदेव, अभिनव जयदेव ना, अभिनव जयदेव और मैथिल कोकिल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हाँ, जो मेन बात थी वो तो बताई नहीं, मैथिल कोकिल भी कहा जाता है। तो मेन बात जो बताने वाला था वो तो बताई नहीं। हाँ, लिखी हुई PDF मिलेगी। मेन बात ये थी कि टीचर से बोले इंटरव्यू दो, टीचर जो थे, नहीं श्रद्धा वो नहीं, टीचर जो थे वो ऐसे लिख रहे थे आगे आके, जैसे मैं लिख रहा हूं ना आगे, तो आप कभी भी लिखना जब टीचर बनना तो याद करना ऐसे लिखना आप लोग, है ना। जैसे आप यहाँ पे हो ना, आप सामने आके मत लिखना, जैसे अभिनय जयदेव, आपको ये दिखना चाहिए, मतलब आगे वाले को अभिनय जयदेव, है ना। मैथिल, कई लोग ऐसे आके लिखते हैं मैथिल कोकिल। अब वो देख रहे हैं बैठ के, उनको दिख ही नहीं रहा है, जब लिख रहे हैं मैथिल कोकिल, कह रहे हैं ए जी पत्नी से झगड़ा करके आया है क्या? <laughs> उन्होंने ये नहीं पूछा क्यों नहीं दिख रहा है, कह रहे ए जी पत्नी से झगड़ा करके आया है क्या? तो याद रखना, ये प्रसंग मैंने इसीलिए उठाया कि आप लोग भी टीचर बनेंगे, तो जब टीचर बनेंगे, जब कभी आप पढ़ाएंगे ना, तो आप इस तरीके से मत आना सामने, ऐसे आना जैसे अभिनय जयदेव मैथिल कोकिल, यानी आपका हाथ दिखना चाहिए आगे वाले को, ऐसा नहीं होगा आगे आगे आ जाइए। तो उसके बाद सूरदास को क्या कहा जाता है? सूरदास का खंजन नयन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? खंजन नयन। खंजन नयन नाम से अमृतलाल नागर ने उपन्यास भी लिखा था, इनको खंजन नयन भी कहा जाता है, है ना। और पुष्टि मार्ग का जहाज भी कहा जाता है, वात्सल्य सम्राट भी, वात्सल्य, ये लिखी हुई PDF मिलेगी फ्री सबको। वात्सल्य सम्राट, वात्सल्य सम्राट भी कहा जाता है और पुष्टि मार्ग का जहाज भी कहा जाता है। पुष्टि मार्ग का जहाज, पुष्टि मार्ग का जहाज, है ना, इसीलिए लिख रहा हूं, लिखा हुआ दे दूंगा। पुष्टि मार्ग का जहाज भी कहा जाता है। क्लियर भैया? हाँ देखो, मैं हंसते मुस्कुराते पढ़ाऊंगा और सिलेक्शन में अपना डंका बजता है। नेट का हो, tgt pgt का हो, विगत कुछ दिनों में हो सकता है कुछ मेरे छात्र मुझसे नाराज हों, तो मेरा फंक्शन था भैया, अब बड़ा फंक्शन था, इस वजह से मुझे थोड़ी सी दिक्कत हुई, लेकिन अब एक बार दिल खोल के मेहनत करेंगे। आप सबको साढ़े बारह बजे यहाँ पे फ्री क्लास मिलेगी, रात नौ बजे। कल से अट्ठारह तारीख से रात नौ बजे फ्री पीवाईक्यू सीरीज सबको करना है, सबको, जितने लोग आए हो कल भी आप रहना नौ बजे, तो बहुत इंपॉर्टेंट है वो। उसके बाद हम लोग और आगे बढ़ते हैं, तो बात करेंगे तुलसीदास। तुलसीदास को एक तो क्या कहा जाता है भैया? मानस का हंस भी कहा जाता है। इस नाम से उपन्यास लिखा अमृतलाल नागर ने, मानस का हंस। क्या कहा जाता है? मानस का हंस। और क्या कहा जाता है तुलसीदास को? हम्म बताइए। हम्म कवि शिरोमणि भी कहा जाता है, जाति कभी भी। हाँ, नंददास को क्या कहा जाता है? और कभी गढ़िया नंददास जड़िया। तो नंददास को क्या गढ़िया एवं जड़िया भी कहा जाता है, गढ़िया एवं जड़िया, गढ़िया एवं जड़िया, गढ़िया एवं जड़िया। अब अब्दुल रहीम खान खाना, अब्दुल रहीम खान खाना का नाम आप सुने हो, रहीम कहा जाता है इनको, इनका नाम ही रहीम है, है ना। और इनको छोड़ दीजिए, मतिराम का नाम आपसे पूछा गया है, मतिराम का नाम है ना, उसे भी छोड़ दीजिए आप। भूषण का नाम अगर आपसे पूछा जाए तो हिंदू जाति का प्रतिनिधि कवि या मनीराम। भूषण का नाम एक मनीराम या पतिराम भी मिलता है, मनीराम। और हिंदू जाति का प्रतिनिधि कवि, हिंदी का नहीं, हिंदू जाति का प्रतिनिधि कवि, हिंदू जाति का प्रतिनिधि कवि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हिंदू जाति का प्रतिनिधि कवि कहा जाता है। क्लियर? ओके भैया, इतनी बातें आप समझ पा रहे हैं। उसके बाद हम लोग और आगे बढ़ते हैं। बुद्धिसेन का नाम बोधा है। बुद्धिसेन का नाम क्या है? बोधा। बोधा का ही नाम बुद्धिसेन है। ये रीत मुक्त हैं, रीत मुक्त हैं कि रीत सिद्ध हैं? सैयद गुलाम नबी, गुलाम नबी का नाम ही रसलीन है। सैयद गुलाम नबी का नाम है रसलीन। इनकी एक पंक्तियां बहुत प्रसिद्ध हैं, अमी हलाहल मद भरे श्वेत श्याम रतनार, जियत मरत झुक झुक परत जही चितवतिक बार। बहुत पूछा जाता है। सर जी पैसे की वजह से आपका कोर्स नहीं, कोई बात नहीं, फ्री तैयारी करो, है ना, पढ़ो, मेहनत करो। उसके बाद अगर आप पृथ्वी सिंह का नाम देखेंगे तो जो पृथ्वी सिंह है ना, पृथ्वी सिंह का नाम ही रसनिधि है। पृथ्वी सिंह का नाम ही रसनिधि है। क्या नाम है? रसनिधि नाम है। ये भी पूछा जाता है कौन रीत मुक्त है, कौन रीत सिद्ध है। मुंशी सदा सुखलाल, सदा सुखलाल का ही नाम नियाज है। इनका उपनाम क्या है भैया? नियाज। इनका उपनाम क्या है? नियाज है। और शिव प्रसाद सिंह का क्या नाम है बताइए? शिव प्रसाद रीटी मुक्त नहीं भैया, रोटी मुक्त मत बोल देना कोई। बताओ, बताइए। हम्म, नियाज। शिव प्रसाद, शिव प्रसाद का क्या नाम है? सितारे हिंद। सितारे हिंद, शिव प्रसाद का नाम है सितारे हिंद। शिव प्रसाद का नाम क्या है? सितारे हिंद। तो आज रात तक मेरे साथ रहना, सोना मत। अगर तुम लोग सो जाओगे तो फिर हम्म मैं भी सो जाऊंगा, और क्या करूंगा मैं, और आप लोग सो जाओगे। हम्म उसके बाद आप देखिए हरिश्चंद्र, बताओ हरिश्चंद्र का नाम रसा भी है, हरिश्चंद्र का ही नाम क्या है? रसा। हरिश्चंद्र का उपनाम भारतेंदु भी है, भारत का चांद भारतेंदु है, रसा है। और क्या कहा जाता है? हम्म और क्या कहा जाता है? बस इतना ही याद कर लो। बद्रीनारायण चौधरी, चौधरी का नाम क्या है? एक तो प्रेमघन है, एक नाम क्या है? प्रेमघन, और एक और नाम क्या है? सोने नहीं देंगे तुझे, बताइए। प्रेमघन और अब्र नाम भी नहीं कहे, क्या है? अब्र। प्रेमघन नाम भी है और अब्र नाम भी है। नाथूराम शर्मा, इनका क्या नाम है जी? नाथूराम शर्मा, गर्भरंडा रहस्य बहुत इंपॉर्टेंट। मुझे बुखार आ रहा है इसी क्लास में, सबको बुखार उल्टी कर दो, उल्टी कर मेरे ऊपर कर दो। अरे बुखार फुखार सब भूल जाओगे, पढ़ो, सोचो मत बुखार हुआ है। नाथूराम शर्मा, नाथूराम शर्मा का क्या करो भैया? शंकर नाम इनका, साहित्य सुधाकर भी नाम है। नाथूराम शर्मा का नाम शंकर, नाथूराम शर्मा शंकर, साहित्य सुधाकर। क्या नाम है? साहित्य सुधाकर। और क्या नाम है बताओ? भारतेंदु प्रज्ञेंदु, कविता कामनी कांत, भारतेंदु प्रज्ञेंदु, कविता कामनी कांत, कविता कामनी कांत। देखो आप अगर बीमारी में पड़ रहे हैं, बुखार हुआ है, तो आप बहुत अच्छे हैं, क्योंकि आराम से सब पढ़ते हैं। जो मेहनत करे विपरीत परिस्थितियों में वही असली योद्धा होता है। असली योद्धा वही है जो बीमार है। दिल्ली आना पड़ेगा। अब बताइए महावीर प्रसाद द्विवेदी, महावीर का नाम भुजंग भूषण भट्टाचार्य, इनका उपनाम है भुजंग भूषण भट्टाचार्य, बहुत कठिन नाम है, भुजंग भूषण भट्टाचार्य उपनाम, भुजंग भूषण भट्टाचार्य, भुजंग भूषण भट्टाचार्य। और क्या नाम है? आत्माराम नाम से भी लिखा है इन्होंने, आत्माराम की टेटें, आत्माराम, भुजंग भूषण भट्टाचार्य, आत्माराम। ठीक। बाल मुकुंद गुप्त का उपनाम शिव शंभू है, तभी तो शिव शंभू के चिट्ठे लिखे हैं, शिव शंभू के चिट्ठे बाल मुकुंद गुप्त। सिलेबस में बालकृष्ण भट्ट लिखा है।
हम्म, है कि नहीं बताइए। मेरे फोन चार्ज है, नेट है, हम भी सोने वाले नहीं हैं, कोई हमें नहीं फ्री है। अच्छा, मेरी आंखों में क्या हो गई? चलो भाई, अयोध्या सिंह उपाध्याय का नाम क्या है? हरियोध। अयोध्या सिंह उपाध्याय का क्या नाम है? हरियोध। राही ऐप डाउनलोड कर लेना, उस पर ये PDF लिखी हुई सब मिल जाएगी आंसर के साथ। ठीक है जी। हम्म, अब अगर हम लोग और आगे बढ़ें तो हम लोग बढ़ते हैं लाला भगवान दीन। कहाँ बढ़ेंगे भैया? लाला भगवान दीन। लाला भगवान दीन का क्या नाम है? अगर हम बात करें लाला भगवान दीन, वैसे लाला भगवान दीन पूछे नहीं जाते हैं, लेकिन इनका नाम दीन है। इनका नाम क्या है? दीन। अगर कोई अयोध्या का होगा और जो उस समय पढ़ाई कर रहा होगा जिस समय 2009 से 14 तक, तो एक सेंटेंस लिखा होता था, गंगा दर्शन ही गंगा स्नान है, डॉक्टर दीनानाथ दीन, ऐसे करके लिखा होता था इलाहाबाद में। जगन्नाथ दास, इनका क्या नाम है? रत्नाकर और जकी। इनका जकी भी उपनाम है और रत्नाकर भी उपनाम है। और क्या है? रत्नाकर भी उपनाम है। राय देवी प्रसाद क्या नाम है? राय देवी प्रसाद का नाम पूर्ण है ना, राय देवी प्रसाद पूर्ण, इनका नाम है पूर्ण। सत्यनारायण का क्या है? कविरत्न। नहीं, कविरत्न इनकी रचना है ना, अच्छा कविरत्न भी कहा जाता है। हाँ, सत्यनारायण क्या है? कविरत्न। और क्या कहा जाता है? ब्रज कोकिल कहा जाता है। सत्यनारायण कविरत्न। और क्या कहा जाता है? ब्रज कोकिल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ब्रज कोकिल कहा जाता है। नींद आ रही है क्या? नींद आएगी तो बताना, गाना सुनाऊंगा। और गाना भी सामान्य नहीं, तू तल सैया के जगावे हो रामा, कोयल बड़ी पापिन, ऐसा गाना गाऊंगा उठ बैठ जाओगे, घर वाले भी उठ के बैठ जाएंगे अगर सोओगे तो। तू तल सैया के ज... मुझे पता नहीं कौन सा है क्या है, मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन मैं ऐसा गाना गाऊंगा मार खाओगे तुम लोग। धनपत राय, धनपत राय का ही नाम प्रेमचंद जी था, जो दया नारायण निगम ने दिया था। क्या था? प्रेमचंद। धनपत राय का नाम आप देखोगे प्रेमचंद है, नवाब राय है, है ना, कथा सम्राट नवाब राय भी इन्हीं का नाम है। हम्म, कथा सम्राट भी इन्हीं को कहा जाता है।
है ना। प्रेमचंद, नवाब राय, कथा सम्राट, कहानी सम्राट, है ना। हाँ, कलम का सिपाही, कलम का मजदूर, कलम का सिपाही भी इन्हीं को कहा जाता है। कलम का सिपाही नाम से लिखा गया ना जीवनी, कलम का सिपाही भी इन्हीं को कहा जाता है। कलम का मजदूर भी इन्हीं को कहा जाता है, कलम का मजदूर भी, है ना। कलम का सिपाही, कलम का मजदूर, और क्या कहा जाता है? सो गए ना? अब नहीं सो गए? हाँ, रात में क्लास क्यों लेते हैं ना, ना सोएंगे ना सोने देंगे, इसीलिए लेते हैं। उसके बाद एक नाम और कहा जाता है, भारत का मैक्सिमम गोरकी। हम्म, क्या गोरकी भी कहा जाता है इनको? हाँ, अयोध्या नहीं, मेरा मूल जो है सुल्तानपुर डिस्ट्रिक्ट है, अयोध्या ही है, अयोध्या ही है, है ना। अब आप आइए और आगे। गिरधर शर्मा का नाम है नवरत्न। गिरधर शर्मा का क्या नाम है? नवरत्न नाम है। क्या नाम है? नवरत्न। रेड से लिखूं या ब्लू से लिखूं? गया प्रसाद शुक्ल का नाम है सनेही। गया प्रसाद शुक्ल का क्या नाम है? सनेही। चंद्रधर शर्मा का क्या नाम है? गुलेरी। चंद्रधर शर्मा क्या नाम है? गुलेरी। हम, हम लोगों के समय में होते हैं, हम लोग खूब चिढ़ाते, का वो गुलेरी, गुली डंडा है कि नहीं? सॉन्ग ना सुनाओ। हम्म, मैं ऐसे ही सॉन्ग सुनाऊंगा। सूतल सैया को उठावे हो रामा। रामचंद्र शुक्ल, अगर हम रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का सेंटा क्लॉज भी कहा जाता है, है ना। हिंदी साहित्य का सेंटा क्लॉज, हिंदी साहित्य का सेंटा क्लॉज, हिंदी साहित्य का सेंटा क्लॉज, हिंदी साहित्य का सेंटा क्लॉज। <clears throat> ये सब बहुत, आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। Sir MP assistant professor Hindi test series मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी, सब कुछ मिलेगा, पढ़ाई करिए। दत्तात्रेय बालकृष्ण शर्मा, बालकृष्ण कालेलकर, इनका नाम है काका कालेलकर। इनका उपनाम क्या है? काका कालेलकर। क्या है? काका कालेलकर। क्या नाम है? काका कालेलकर। मैथिली शरण गुप्त का क्या नाम है? इनको राष्ट्रकवि कहा जाता है, रसिकेंद्र कहा जाता है। क्लास अच्छी है कि नहीं? अगर क्लास अच्छी तो hindi by ram sir type करो जल्दी से। रसिकेंद्र कहा जाता है, राष्ट्र कवि कहा जाता है, है ना, राष्ट्र कवि कहा जाता है, रसिकेंद्र कहा जाता है। एक बार अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो RAHI Adhyayan Dhaam app और hindi by ram sir फटाफट टाइप करिए, hindi by ram sir और RAHI Adhyayan Dhaam app. दद्दा भी कहा जाता है, मधुप भी कहा जाता है, इनको दद्दा कहा जाता है। और दद्दा, दद्दा भी कहा जाता है, मधुप भी कहा जाता है। ओ दद्दा, अरे हम तो तुमको दद्दा दद्दा कहते थक गए, क्या कर लोगे, हमारी जमीन जोत लोगे अब? अरे नहीं भैया पान हमारी भी जमीन ले ले, मौका छोड़ दे पान। अरे नहीं दद्दा, हम तो तुमको दद्दा दद्दा कहते थे, हैं? अरे पान मौका छोड़ दे भैया, एक गोली में मैं ना मरोगो पान। <laughs> गजब बढ़िया मूवी है ये, जो आप देखो कि पान सिंह तोमर अच्छी मूवी है। पान सिंह तोमर जो है बहुत अच्छी मूवी है। इतना लिख लिया आपने? लिखा या नहीं लिखा जल्दी बताओ। इतना लिख लिया कि नहीं लिख लिया? इतना लिख लिया पक्का? लिख लिया कि नहीं? चलिए अच्छा करी गाना सुनाओ, मैं पहली बार क्लास ले रही हूँ। डांस भी कर दो, हैं? डांस भी कर दो, हैं? मेरी पहली बार क्लास, डांस भी कर दो, गाना सुनाओ। पहले ये कौन सा लॉजिक है, गाना सुनाओ। लोचन प्रसाद पांडे, लोचन प्रसाद पांडे, लोचन प्रसाद पांडे का क्या भैया? साहित्य वाचस्पति काव्य विनोद, साहित्य वाचस्पति इनको कहा जाता है, साहित्य वाचस्पति, साहित्य वाचस्पति और काव्य विनोद क्या कहा जाता है? साहित्य वाचस्पति और काव्य विनोद। जयशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद का उपनाम क्या भैया? हम्म, जयशंकर प्रसाद, उत्तम सिंह। अगर हम लोग बात करेंगे जयशंकर प्रसाद, कलाधर उपनाम से लिखते थे। किस नाम से लिखते थे? कलाधर उपनाम से लिखते थे। किस नाम से? कलाधर उपनाम से। माखनलाल चतुर्वेदी की अगर मैं बात करूं तो अच्छी लग रही क्लास ना, झारखंडी, हाँ झारखंडी भी इनका नाम था, झारखंडी है ना, झारखंडी बचपन का नाम था इनका, झारखंडी उपनाम नहीं था, झारखंडी इनका बचपन का नाम था। माखनलाल चतुर्वेदी की अगर हम लोग बात करें तो एक भारतीय आत्मा, पहले स्टूडेंट टीचर से कितना डरते थे और ये स्टूडेंट बोल रहे हैं सॉन्ग नहीं, सॉन्ग सुनाओ, मजाक है, कोई बात नहीं। देखो सॉन्ग के लिए कोई बात बड़ी बात नहीं है, है ना। एक्चुअली मैं थोड़ा सा हूँ ही कभी आदमी, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। माखनलाल चतुर्वेदी की अगर हम बात करें, एक भारतीय आत्मा, एक भारतीय आत्मा, एक भारतीय आत्मा, एक भारतीय आत्मा। गया प्रसाद शुक्ल श्रीवास्तव। अगर हम बात करेंगे गया गंगा नहीं, गंगा प्रसाद श्रीवास्तव है ना, गंगा प्रसाद श्रीवास्तव। तो गंगा प्रसाद श्रीवास्तव का क्या नाम है? जीपी श्रीवास्तव। इन्हीं को जीपी श्रीवास्तव भी कहा जाता है, जी पी श्रीवास्तव, जीपी श्रीवास्तव भी इन्हीं को कहा जाता है। सच्चिदानंद धीरानंद वात्स्यायन, इनका उपनाम क्या है? अज्ञेय, है ना। इनका उपनाम क्या है? अज्ञेय। इनका उपनाम क्या भैया? हम्म, सच्चिदानंद वात्स्यायन अज्ञेय और कुट्टी चातन भी तीन एक नाम है। इनका एक नाम अज्ञेय है, एक नाम कुट्टी चातन है। एक नाम क्या है? कुट्टी चातन। एक नाम अज्ञेय है, एक नाम कुट्टी चातन है और एक नाम कुट्टी चातन है। कठिन गद्य के प्रेत भी कहे जाते हैं ये, इनको कठिन गद्य का प्रेत कहा जाता है। कठिन गद्य का प्रेत, कठिन काव्य का प्रेत केशव को कठिन गद्य का प्रेत भी कहा जाता है। ठीक, राही है, फ्री है, इसे जरूर इंस्टॉल कर लेना, इसी पर आपको मिलेगा, है ना। हम्म, ये PDF आपको मैं फ्री क्लास में दे दूंगा, ये लिखी हुई PDF. सच्चिदानंद धीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय कुट्टी चातन इनका नाम है, कठिन काव्य का प्रेत भी कहा जाता है।
दो सौ सत्रह एक घंटे में अगर तीस, तीन चौक अट्ठारह, ठीक है। वैद्यनाथ मिश्र, वैद्यनाथ मिश्र का उपनाम क्या भैया? नागार्जुन, यात्री बाबा। बहुत अच्छी क्लास है ये सब। वैद्यनाथ मित्र का मिश्र का ही नाम नागार्जुन है, इन्हीं का नाम यात्री भी है, इन्हीं का नाम बाबा भी है, है ना। इन्हीं का नाम नागार्जुन, इन्हीं का नाम यात्री, इन्हीं का नाम बाबा, है ना। इनका नाम ठक्कन मिसिर भी है। ठक्कन मिसिर, क्या नाम है? ठक्कन मिसिर, ठक्कन मिसिर। शमशेर बहादुर सिंह, ए सुनो जी, शमशेर बहादुर सिंह, अगर हम बात करें शमशेर, शमशेर बहादुर सिंह, तुलेश्वरी, सुरेखा, निधि, रागनी। चलो दो पंक्तियां गुनगुना देता हूं, बड़ी अच्छी पंक्तियां हैं। जो तुम भी करते मुझसे प्यार। जब हमारे ख्वाब छूट जाते हैं, टूट जाते हैं, तो लोग हमें छोड़कर चले जाते हैं, और जब ख्वाब पूरे हो जाते हैं तो डॉक्टर निर्मल की पंक्तियां हैं, जो तुम भी करते मुझसे प्यार, तुम माझी गीतों को गाते, मैं खेता पतवार, जो तुम भी करते मुझसे प्यार, जो तुम भी करते मुझसे प्यार। स्वप्न हमारे आज नहीं तो कल पूरे हो जाते, स्वप्न हमारे। एक विद्यार्थी से बेहतर इसको कौन समझ सकता है। स्वप्न हमारे आज नहीं तो कल पूरे हो जाते, आशाओं का महल कभी तो हम तामीर कराते, हम तामीर कराते। तुम होते तो स्वर्ग से सुंदर लगता ये संसार, जो तुम भी करते मुझसे प्यार। अब ये प्यार किताबों के लिए है। इनको मूड्स का कवि भी कहा जाता है, मूड्स का कवि भी कहा जाता है। हम्म, इनको क्या कहा जाता है? मूड्स का कवि कहा जाता है। और कवियों के कवि, बात के कवि, है ना, कवियों के कवि, कवियों के कवि, बात के कवि, ठीक, कवियों के कवि, बात के कवि, ये सब, ठीक है भैया। हम्म, उसके बाद आप देखोगे, इनको छोड़ो, अगिया बैताल, रामविलास शर्मा को अगिया बैताल कहा जाता है। अगिया बैताल, अगिया बैताल, ऐसे इतने इंपॉर्टेंट ये नहीं है, लेकिन फिर भी अगिया, मैं मैंने सोचा एक बार काट देता हूं। भवानी प्रसाद मिश्र, भवानी प्रसाद मिश्र का, भवानी प्रसाद मिश्र अगर आपसे पूछा जाएगा, एक बार सभी लोग लाइक कर देना क्लास अगर अच्छी लग रही हो तो, वरना मत लाइक करना। अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो लाइक कर देना, वरना कोई जरूरी नहीं है लाइक करना। तो हम लोग बात करेंगे भवानी प्रसाद, कविता का गांधी। एक प्रश्न मैंने पूछा, सहजता का कवि और कविता का गांधी, है ना, कविता का गांधी, कविता का गांधी और सहज पुरुष भी इन्हीं को कहा जाता है। सहजता का कवि, क्या भैया? सहजता का कवि। कैसा कवि? सहजता का कवि भी कहा जाता है। रामेश्वर शुक्ल को अंचल, रामेश्वर शुक्ल अंचल, रामेश्वर शुक्ल अंचल। शिवमंगल सिंह सुमन, शिवमंगल सिंह का क्या है? सुमन। मोटिवेशन करूं? हम्म, देखो, कोई भी छात्र अगर वो tgt pgt में सफल होना चाहता है, NETJRF में सफल होना चाहता है, तो आपको NETJRF के लिए एक साल लगातार समय चाहिए, एग्जाम दो, लगे रहो, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। tgt pgt जैसे एग्जाम में आपको एक डेढ़ साल लग सकता है। टीजीटी का एग्जाम थोड़ा सा एक अलग पैटर्न पे हो जाता है, उसकी कट ऑफ ज़्यादा जाती है। NETJRF पास करना आसान होता है, tgt pgt में मेरिट लाना थोड़ा सा कठिन। तो आप तब तक तैयारी करते रहिए, आपके गैप नहीं होना चाहिए, लगातार पढ़ते रहिए। कैसे गोपी? तो इसलिए, और दूसरा सुन लो, अगर आप एक बार तैयारी करते हो और आप पढ़ते हो, आपका सिलेक्शन हो जाता है तब तो ठीक है। अगर आपकी तैयारी शुरू हुई, फिर नीचे गई, फिर शुरू हुई, फिर नीचे आई, तो फिर समझ लेना आत्मविश्वास कम होगा, फिर आपका तैयारी करने का मन नहीं करेगा। अगर एक बार करो, एक बार अगर आप शुरू करो तो फिर आप फिर उसको ढंग से आर पार कर लो। जो विद्यार्थी शुरू करता है, एग्जाम आता है, फिर पढ़ लेता, फिर उतार चढ़ाव, फिर वो छोड़ देता पढ़ाई। इस बात को याद रखना, शुरू करो तो लास्ट तक फाइनल करो, बीच में छोड़ो मत, ठीक ना, बीच में छोड़ना नहीं है फिर, या तो शुरू ही मत करो, अगर शुरू करो तो उसे खत्म भी करो। गजानन माधव का नाम है मुक्तिबोध। गजानन माधव का क्या नाम है? मुक्तिबोध।
और क्या नाम है? भयानक खबरों का कवि, भयानक खबरों का कवि भी नाम है, भयानक खबरों का कवि, भयानक खबरों का कवि। वासुदेव सिंह का क्या नाम भैया? वासुदेव सिंह नेपाली नहीं है, हैं? वासुदेव सिंह का नाम ही त्रिलोचन है, अवध का किसान कवि, इन्हीं का नाम ही त्रिलोचन है, इन्हीं का नाम क्या है? त्रिलोचन, है ना। और अवध का किसान कवि भी कहा जाता है। अवध का क्या कहा जाता है? किसान कवि। अवध का किसान कवि भी कहा जाता है, अवध का किसान कवि भी कहा जाता है। हाँ बिल्कुल, गजानन माधव मुक्तिबोध। हम्म, गायत्री क्या हाल चाल है? प्रमीला बहुत अच्छी स्टूडेंट है। सुनील, अर्जुन विश्वकर्मा, दुलेश्वरी, सुभांशी, गिरजा कुमार माथुर की बात मैं करता हूँ। किसकी बात करता हूँ? गिरजा कुमार माथुर। गिरजा कुमार माथुर की अगर मैं बात करता हूँ, इंद्रिता के कवि कहे जाते हैं। किसके? इंद्रिता के कवि, इंद्रिता के कवि कहे जाते हैं। फणीश्वरनाथ, इनका नाम रेणु भी है, फणीश्वरनाथ रेणु। रेणु हमारे एक छात्र हैं, आई है कि नहीं? आती जरूर, आई जरूर होंगी। धरती का धन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? धरती का धन, धरती का धन। क्षमा शुक्ला, हम्म, धरती धन अपना वो तो अलग हो गई। तिरुमल्ले निम, निम्बारकम वीर, ये तो गलत लिखा है। तिरुमल्ले नंबकम वीर यानी राघवाचार्य, टी एन वी राघवाचार्य, रांगे राघव का नाम है, टी एन वी राघवाचार्य, रांगे राघव, इन्हीं को हम क्या कहते हैं? रांगे राघव। साउथ के थे ये, रांगे राघव, ये साउथ के थे। तो कितने लोग इस बार सिलेक्शन लेना चाहते हैं? हाँ, संपूर्ण सिलेबस पर करा दूंगा, एप्लीकेशन पर कराऊंगा। अगली मैराथन फ्री एप्लीकेशन पर, ठीक ना? ठीक है, अभी डेट मैं डिसाइड नहीं कर रहा हूं, और ये रात में कराऊंगा, इसी महीने कराऊंगा राही ऐप पर, है ना, राही ऐप पर, राही ऐप पर फ्री मैराथन। एक तो ये फ्री PDF आपको मिल जाएगी, और भी जितनी क्लासें हैं फ्री PDF आपको राही ऐप, राही ऐप सभी लोग इंस्टॉल कर लीजिए, इसका कोई चार्ज नहीं है, है ना। दूसरी अगली मैराथन मैं जल्द ही रात नौ बजे वाली क्लास में कर दूंगा। एक बात, एक सूचना देख लो आप लोग, एक तो आपकी साढ़े बारह बजे फ्री क्लास होती है, ये क्लास फ्री है, और रात नौ बजे कल से हम लोग पीवाईक्यू करने वाले हैं। क्या पीवाईक्यू? सभी लोग यहाँ से एक नोट्स बना लेना, ये फ्री क्लास है, इसका कोई चार्ज नहीं है। और जितनी फ्री क्लास होगी उसका जो PDF है वो राही ऐप पर मिलेगा, तो आप लोग राही ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना, है ना, जरूर कर लेना, इसका कोई चार्ज। और राही ऐप पर कोई कोर्स लेना है तो seven nine eight two eight triple six four zero पर फोन कर लेना, या तिरानबे दस पच्चीस चौरासी बत्तीस, है ना। अभी आपका आया हुआ है ऑफर रामनवमी वाला, बता दूंगा लास्ट में। तो ये आपका इनका हो गया रांगे राघव। फिर आप आगे बढ़िए, चंडी प्रसाद, चंडी प्रसाद प्रसाद का ही नाम हृदयेश है, चंडी प्रसाद का ही उपनाम हृदयेश है, चंडी प्रसाद का ही नाम है हृदयेश है, है ना, हृदयेश बहुत अच्छा है। <clears throat> कुछ मंगाऊं? अरे कुछ चाय पानी कोई पिलाओ भाई। हाँ कोई पूछने ही नहीं आ रहा है, सब मोबाइल में बिजी है। चलो भाई, तो चंडी प्रसाद का क्या नाम है? हृदयेश। महेंद्र कुमारी किसका नाम है जी? अगर हम बात करें महेंद्र कुमारी, महेंद्र कुमारी किसका नाम है? <clears throat> महेंद्र कुमारी, पीने में क्या लिक्विड में? महेंद्र कुमारी, अगर हम बात करें महेंद्र कुमारी, मन्नू भंडारी का नाम है, मन्नू भंडारी का नाम है। किसका नाम है? मन्नू भंडारी, मन्नू भंडारी। विश्वंभरनाथ शर्मा, इनका उपनाम है कौशिक। इनका क्या उपनाम है? कौशिक उपनाम है। क्या नाम है? कौशिक। पहले पानी पिलाओ, कुछ पानी या कुछ और है बताओ, जल्दी बताओ। विश्वंभरनाथ शर्मा कौशिक, विश्वंभरनाथ शर्मा कौशिक। शिवपूजन सहाय को क्या कहा जाता है? भाषा का जादूगर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भाषा का जादूगर कहा जाता है, भाषा का जादूगर कहा जाता है। और क्या कहा जाता है इनको? भाषा का जादूगर कहा जाता है। और क्या कहा जाता है? नमस्ते मनीषा। भाषा का जादूगर। हम्म हरिप्रसाद द्विवेदी को ही वियोगी हरि कहा जाता है। हरिप्रसाद द्विवेदी को ही वियोगी हरि।
ठीक है। उसके बाद बालकृष्ण शर्मा की अगर मैं बात करूं तो बालकृष्ण शर्मा का नाम है नवीन। क्या नाम है? बालकृष्ण शर्मा का नाम है नवीन। आपसे पूछूं मैं तो लिख देता हूं तुरंत, आपको मौका दूं क्या बोलने का। बालकृष्ण शर्मा हरिहर है, अच्छा हरिहर प्रसाद, हाँ हरिहर प्रसाद, हरिहर प्रसाद, हाँ वियोगी हरि। बालकृष्ण शर्मा का नाम है नवीन। आ निराला का क्या क्या नाम है बताइए? निराला का क्या नाम है? एक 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 बार मैं देख रहा था रील, विकास दीप कीर्ति सर बोल रहे थे कि इसके साथ कुछ लाओ, बोल रहे थे कि जो छात्र, मतलब उन्होंने कहा कि हमने हमारे करियर में जो छात्र कम पढ़ते थे वो पास हो गए, जो ज्यादा पढ़ते तो फेल हो गए। तो कितना पढ़ना है, बहुत ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो पढ़ रहे हैं उसे अच्छे तरीके से पढ़िए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सूर्यकांत त्रिपाठी एक नाम तो इनका निराला है, मतवाला भी नाम है, पत्रिका है वो तो, इनका एक नाम आपका निराला है। हम्म महाप्राण है, गरगज सिंह भी है, महाप्राण है, गरगज सिंह भी इन्हीं का नाम है। हम्म गरगज सिंह किसका नाम है? श्रीमान गरगज सिंह वर्मा। साहित्य शार्दूल भी है, साहित्य शार्दूल, साहित्य शार्दूल, ठीक। तो अभी जब मैं चला रहा हूं तो इसमें दो चीज, टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज भी चला रहा था, वो टेस्ट सीरीज एक दो दिन से नहीं हुई, उसमें क्या था ये क्लास आपकी। तो आप अगर मेरे साथ जुड़ेंगे तो आप हमारे साथ लाइव क्लास करेंगे एप्लीकेशन पर, है ना, और एप्लीकेशन पर ही टॉपिक वाइज टेस्ट भी देंगे, टॉपिक वाइज टेस्ट भी देंगे, आप अपना रिवीजन करते जाएंगे ऐप पर, है ना, तो जिससे आप बहुत अच्छे तरीके से इसको कर लेंगे। और आप सिर्फ इसी को पढ़ना है, बाकी कुछ भी नहीं पढ़ना है, आप सिर्फ इतना ही तैयार करिए, चाहे NETJRF हो या tgt pgt हो। मोहनलाल महतो, इनका क्या नाम है? अगर मैं बात करूं मोहनलाल महतो, मोहनलाल महतो वियोगी और अष्टावक्र, वैसे वियोगी इनका नाम, मोहनलाल महतो वियोगी, है ना। हाँ एक मिनट मैं किनारे होके चुपके से पानी पी लेता हूं बस, तब तक आप लोग नीचे वाला बताओ।
चलिए बताइए, अगर आपसे पूछा जाए सुमित्रा नंदन पंत, तो सुमित्रा नंदन पंत को हम लोग क्या बोलते हैं बताओ? गोसाई दत्त। इनका नाम गोसाई दत्त। क्या नाम है? एक तो इनका नाम गोसाई दत्त है और पंत है, प्रकृत का सुकुमार, प्रकृत का सुकुमार। भगवती चरण वर्मा का देखो, भगवती चरण वर्मा स्वरति के कभी नहीं पूछा जाता वैसे, छोड़ दीजिए, ये लिख लो। आज मैं खाना नहीं खाया, खाना इसलिए नहीं खाया, खाना खाने के बाद पढ़ाना बहुत मुश्किल होता है, है ना। अगर आप खाना खा लोगे तो पढ़ाना मुश्किल, लंबी क्लास लेने पर खाना नहीं खाया जाता, इसलिए मैं खाना नहीं खाया हूं आज। अब अगर मैं बात करता हूं जनार्दन प्रसाद झा, इनका नाम है द्विज। द्विज का मतलब होता है ब्राह्मण, है ना। हम्म, द्विज का मतलब क्या होता है?
बिल्कुल हो जाओ जुबेर मोहम्मद, हंड्रेड परसेंट, कोई रोक नहीं सकता। हम्म विद्यानिवास मिश्र का भ्रमरानंद परंपरा जीवी, इनका नाम भ्रमरानंद भी है, भ्रमरानंद परंपरा जीवी, परंपरा जीवी नाम भी है। हरिवंश राय बच्चन का क्या नाम है? अगर आपसे हरिवंश राय बच्चन का पूछा जाएगा, हरिवंश राय बच्चन, एक तो बच्चन नाम है हरिवंश राय का, बच्चन जनता के बीच का कई छई रोमांस का कवि, छई रोमांस का कवि, छई रोमांस का कवि, छई रोमांस का कवि है ना, बच्चन, ये दो नाम इनके उपनाम बड़े फेमस हैं। हम्म हलावाद के प्रवर्तक केदारनाथ मिश्र का प्रभात। केदारनाथ सिंह अलग हैं, केदारनाथ अग्रवाल अलग हैं, केदारनाथ मिश्र अलग हैं। महादेवी वर्मा का क्या नाम भैया उपनाम? महादेवी वर्मा का, हम्म महादेवी वर्मा का क्या उपनाम है? अग्नि के कवि कौन? छई रोमांस का कवि। हम्म महादेवी वर्मा का अगर आपसे पूछा जाए महादेवी वर्मा, इनका नाम है आधुनिक युग की मीरा। क्या नाम है? आधुनिक युग की मीरा। हजारी प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी क्या नाम है? ब्योमकेश बैद्यनाथ द्विवेदी, ब्योमकेश। बैद्यनाथ मिश्र किसका नाम है? नागार्जुन का ना, इनका बैद्यनाथ द्विवेदी, वैद्यनाथ द्विवेदी, दुबे महाराज थे ये। हजारी प्रसाद द्विवेदी, ब्योमकेश, बैद्यनाथ द्विवेदी। एक कोई नाम और बता दो, एक कोई नाम और बता दो। बीसवीं सदी का बाणभट्ट, बीसवीं सदी का बाणभट्ट, बीसवीं सदी का बाणभट्ट। फरवरी में मेरी शादी थी, मार्च में गांव में रिसेप्शन था, तो इस वजह से आपकी कुछ क्लासेस कम चली थी, लेकिन अब क्लास ज़्यादा चलेगी, आप लोग परेशान मत होना देवव्रत, है ना। और संडे को शादी का ट्रीजर भी आएगा, आप लोग देख लेना, बहुत लोग डिमांड कर रहे थे, अच्छा लगता है, है ना। आप लोग हमारे परिवार हैं, हमसे जुड़े रहते हैं। टीचर और अध्यापक में बहुत गहरा रिश्ता होता है। मैं आप सबको बुला नहीं पाया क्योंकि आप सबकी संख्या इतनी ज़्यादा है, मैं कैसे बुलाता, लेकिन आप लोग मेरे दिल में हैं। आप सिलेक्शन लेकर आइए, आप मुझे सिलेक्शन की मिठाई खिलाना, मैं भी आपको मैं आपको दो मिठाई खिलाऊंगा। आप मुझे एक मिठाई खिलाओगे, मैं आपको दो मिठाई खिलाऊंगा। आप खिलाओगे सिलेक्शन की मिठाई, मैं खिलाऊंगा शादी वाली भी और इसकी, ठीक ना। हम्म तो रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह नाम है दिनकर, समय सूर्य, इनका नाम है दिनकर, एक नाम है समय सूर्य, दिनकर और समय सूर्य, दिनकर समय सूर्य, अधैर्य का कवि, अनल कवि, अधैर्य का कवि, इन्हीं को कहा जाता है अधैर्य का कवि, अधैर्य का कवि, अनल का कवि, क्या कहा जाता है? अनल का कवि, अधैर्य का कवि, अनल का कवि। मैं कहता था पहले बीबी होती चाय बना के लाती, समझ रहे हो ना। हम्म हरिकृष्ण का क्या है? प्रेमी। हरिकृष्ण का क्या है? प्रेमी। हरिकृष्ण का क्या है? प्रेमी। क्या है आपके नाम? हम्म अभी एक गाना सुनाऊंगा आप लोगों को, जब ग्यारह बज जाएगा ना तब सुनाऊंगी एक बढ़िया गाना। गाना नहीं है वो कविता है बचपन वाली। तो अच्छा, अगर बीबी आपकी चाय बनाए, अगर अच्छी चाय नहीं बनाए तो भी आपको अच्छी कहनी चाहिए। वैसे बीबी अच्छी चाय बनाती है, बीबी हमेशा बहुत अच्छी चाय बनाती है। बीबी की चाय साक्षात अमृत होती है, सागर मंथन से निकला हुआ। ये बात आप लोग जानते कि नहीं? अच्छा, उपेंद्र नाथ, इनका क्या नाम है? अश्क। उपेंद्र नाथ का क्या नाम है? अश्क। ये बात आप लोग समझ जाइए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल डलवा दूंगा। सा, शादी के बाद की लाइफ ऐसी है। अरे अरे पहले हम्म हम्म समझो आप। उपेंद्र नाथ क्या है? अस्क। शिवप्रसाद मिश्र का क्या नाम है? शिवप्रसाद मिश्र बताइए। ये नहीं पूछा जाएगा, ये नहीं पूछा जाएगा। कैलाश सक्सेना का ही नाम कमलेश्वर है। इनका उपनाम क्या है? कमलेश्वर। जो आपको कमोरा मिलते हैं, कहाँ मिलते हैं? कमोरा। हम्म कमोरा, हाँ कमोरा। देखो अगर आपको अच्छी अच्छी बातें सुननी होगी तभी एक आध दो घंटे रुको। अभी माहौल यहाँ का थोड़ा टेम्परेचर ठीक कम है। गुलेसर खां, गुलेसर खां की अगर मैं बात करूं, इन्हीं का नाम है शानी।
जब मैम पढ़ाती थी आप बना के।
हाँ बताइए भैया, गुलेसर खां का क्या नाम है? शानी नाम है। सेवाराम यात्री किसका उपनाम है? बताइए। कुछ चार्ज लगा दो। तुम्हारा नाम है, बहुत बढ़िया। लो जल्दी बताओ भैया, सेवाराम यात्री। कट ही नहीं रहा ये तो। बताओ भाई, ठीक है जल्दी बताइए आप, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी बताइए। हम्म तो अगर हम बात करें, अगर हम बात करें किसकी, गुलेसर खां सानी हो गए। और चलिए प्रताप नारायण मिश्र को क्या कहा जाता है? अब मैनू अनंत, कैलाश सक्सेना कमलेश्वर हो गए। सेवाराम यात्री को क्या कहा जाता है? इनका कोई छोड़ दीजिए। भरत श्रीवास्तव को देख लीजिए, भरत श्रीवास्तव को देख लीजिए, मलयज, इन्हीं का नाम है मलयज। मलयज का नाम आपने सुना कि नहीं? मनोहर श्याम जोशी, मनोहर श्याम जोशी है ना, कल के वैज्ञानिक नहीं पूछा जाएगा। अभिमन्यु अनंत को क्या कहा जाता है? शबनम कहा जाता है। अभिमन्यु अनंत को क्या कहा जाता है? शबनम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शबनम कहा जाता है। जो मैं छोड़ दे रहा हूं वो नहीं पूछे जाते हैं। और आगे बढ़िए। हाँ मैडम पढ़ाती थी, मैं चाय बना के देता था।
चाय पानी मैडम के बाल भी बना देता, चुटिया भी बना देता था, चिमटी भी लगा देता था मैं मैडम को सजा बजा तब भेजता था क्लास लेने। <laughs> अन्य साहित्यकारों के उपनाम और उपाधियां प्रताप नारायण मिश्र को भैया <laughs> चुटिया पुटिया सब बना देता था। <laughs> प्रताप नारायण मिश्र को क्या कहा जाता है? हिंदी का एडिशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हिंदी का एडिशन, हिंदी का एडिशन कहा जाता है। हिंदी का क्या कहा जाता है? हिंदी का एडिशन कहा जाता है। प्रताप नारायण मिश्र को क्या कहा जाता है? हिंदी का एडिशन कहा जाता है। आदिल चाचू प्रणाम, कैसे हो भैया? पुरुषोत्तम दास टंडन, हिंदी का प्रहरी, राजर्षि और हिंदी का प्रहरी। इनका एक नाम राजर्षि है और एक उपनाम हिंदी का प्रहरी। अगर आपसे पूछा जाएगा ना तो हिंदी का प्रहरी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हिंदी का प्रहरी, पुरुषोत्तम दास टंडन, राजर्षि और हिंदी का प्रहरी। क्लियर? पक्का जी? हम्म। स्टील भट्ट को बोला था, भट्ट को, स्टील भट्ट को बोला था, एडिसन प्रताप नारायण मिश्र को बोला था। किशोरी दास वाजपेयी, किशोरी दास वाजपेयी की अगर मैं बात करूं तो हिंदी का पाणिनि कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट, हिंदी का पाणिनि, हिंदी का पाणिनि, हिंदी का पाणिनि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हिंदी का हम्म Panini. Aarti only I S dream artist. अगर हम लोग और आगे बढ़े, बालकृष्ण भट्ट, तो बालकृष्ण भट्ट हिंदी का स्टील कहा जाता है। हिंदी का स्टील, हिंदी का क्या कहा जाता है? स्टील कहा जाता है। जैसे आपको स्टील ले लो, उसमें भट्ट भट्ट की आवाज आती है। जैसे स्टील है ना, टन टन भट्ट भट्ट की आवाज आ रही, तो भट्ट स्टील को कहा जाता है, एडिसन प्रताप नारायण मिश्र को कहा जाता है। इसको याद रखना, ये सब सब पूछा जाएगा। आज की क्लास बहुत लल्लन टॉप है, एकदम मस्त क्लास है ना। और एक बार देख लेना, कल से रात नौ बजे आप लोग आना मत भूलना, है ना। कल से रात नौ बजे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। एक तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लो भाई, तुम्हारा चैनल है अपना, है ना, ये आपका चैनल है अपना, इससे आपको मिलेगा सिलेक्शन। आप लाइव क्लास में जाएंगे ना तो देखो आपको ये दिखेगा कल से, इसे सभी लोग अभी से लाइक कर देना। कल इतनी संख्या होनी चाहिए नौ, पी, रात नौ बजे फ्री क्लास है पीवाईक्यू। ये बहुत अच्छी क्लास है, बहुत अच्छी क्लास है, है ना। तो इसे आप लोग, और जिनको भी बैच वगैरह लेना होगा ऑफर वाली वीडियो देख लेना, मैंने इसमें बताया हुआ है, ठीक है ना। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है भैया। चलिए अगर हम लोग और बात करें और आगे, तो कहते हैं दुष्यंत कुमार, इनको गजल सम्राट कहा जाता है ना, इन्हीं की पंक्तियां हैं, हो गई गजल सम्राट। कुछ सुना दूं, नवरात्रि है तो मैं उसी से कुछ सुनाता हूं, नवरात्रि से रिलेटेड ही सुनाता हूं। एक महिला का जीवन, एक बहुत बड़ी कवित्री थी, सरिता नाम था उनका, और उन्होंने महिला के जीवन के ऊपर एक कविता लिखी थी, मुझे बड़ी पसंद आई थी। मैं आपको बताता हूं, देखो बहुत अजीब है, लेकिन लड़की को लोग क्या समझते हैं, पटाखा। लड़की को लोग क्या समझते हैं, माल। लेकिन ये चीज नहीं है। वही लड़की हमारी बहन है, वही लड़की हमारी बेटी है, वही लड़की बाद में माँ बनती है। हाँ या ना? जिस लड़की को हम पटाखा, माल, दुनिया भर की चीजें गलत वो सोचते हैं, यानी हम सम्मान नहीं करते हैं, वही लड़की हम लोगों की माँ, हम लोगों की बहन, हम लोगों की बेटी बनकर, जननी बनकर आगे बढ़ती है। तो इस नवरात्रि है, नवरात्रि के नौ दिन तो पूजा करते हैं, उसके बाद भूल जाते हैं। केवल नौ दिन की बात नहीं है, हमेशा पूजनीय है, है ना। आप, आप देखो, वासनाग्रत रिश्ता होगा, कोई बड़ी बात नहीं, वो होगा, सबके साथ तो हो नहीं सकता, पत्नी के साथ, प्रेमिका के साथ, लेकिन बाकी आप रूप जो है उसमें आप वो छवि देखिए कि इसी समाज में तो नारियों के एक अलग सम्मान होता है और उनका सम्मान हमेशा होना चाहिए, हद से ज्यादा होना चाहिए। और नारियों को भी क्या करना चाहिए कि अपने अपने कर्तव्य का निर्वाह करना चाहिए, आनंदी बनना चाहिए। किसी भी घर में पहुंचिए तो आप उस घर को तोड़ मत दीजिए स्वार्थ बस। आप ये समझिए कि जो मेरा पति है वह किसी का बेटा है, वह किसी का भाई है, वह किसी का पुत्र है, है ना, वह किसी का पोता है, तो उसके वहां पे भी जिम्मेदारियां होती हैं। आप एक विशाल हृदय दिखाइए और आप परिवार को बचाइए। आज अकेला होता जा रहा है परिवार, है ना, तो उसी क्रम में इनकी मेहनत। अब आप आइए, मैं माता जी को देखता हूं। एक बात बताऊं, बहुत अच्छी बात है, पत्नी बीमार रहेगी ना तो शायद बोल देगी कि देखो मेरी तबीयत खराब, मैं खाना नहीं बनाऊंगी। लेकिन एक माँ बीमार रहेगी ना, वो बिना खाना बनाए नहीं सोएगी। उसके पैर दुखते रहेंगे लेकिन वो बेटे के लिए खाना जरूर बनाएगी। पत्नी बोल देगी सर में दर्द हो रहा है, आज मैं नहीं बना पाऊंगी, या आज मैं ये काम नहीं कर पाऊंगी, लेकिन माँ ये नहीं बोलती, माँ कभी ये नहीं बोलती। तो माँ हो या पत्नी हो, मतलब अब पत्नी काम करने के लिए नहीं होती है, पत्नी को भी सम्मान दीजिए, लेकिन माँ एक अलग ही चीज होती है। तो वह रूप स्त्री का ही तो होता है। वही स्त्री जो बालिका है, वही जो किशोरी है, वही तो माँ भी बनती है ना जाके आगे। तो आज मैं एक बहुत अच्छी वो सुनाता हूँ। निरंतर चल रही हूं मैं, निरंतर चल रही हूं मैं, जहां जैसी मिली राहें उसी में ढल रही हूं मैं, निरंतर चल रही हूं मैं, निरंतर। मतलब माँ का जीवन देखो आप, नारी का जीवन देखो। ये नारी पत्नी भी तो होती है, घर पे सब लोग आराम कर रहे हैं, थके आए हैं, वो काम करेगी, खाना बनाएगी। किसी पर्वत के अंतर में छिपी बननीर का सोता, मिली जो संधि पत्थर में वही उद्गम मेरा होता। उछलती चल पड़ी नीचे, बढ़ाया बेग बन झरना, मेरी गति है मेरा शोधन, तभी निर्मल रही हूं मैं, निरंतर चल रही हूं मैं, निरंतर चल रही हूं मैं। कहीं ऊंचा कहीं नीचा, मेरा पथ है बड़ा दुर्गम, कहीं पाषाण खंडों ने लिए अवरोध के परचम। अब अगली पंक्ति देखना, कहीं बंजर मिली धरती, कहीं फैले हुए जंगल, कभी मैं गांव से गुजरी, कहीं मीलों मिले जंगल, धरा की गोद में गिरती संभलती चल रही हूं मैं, निरंतर चल। ये बड़ी अच्छी है, आप लोग सोचा करिए, लिखा करिए, हिंदी वाले हो, है ना, आप लोग खूब लिखिए और खूब पढ़िए, जितना हो सके उतना पढ़िए, जितना हो सके उतना लिखिए, आपका काम यही है। तो चलिए, दुष्यंत कुमार को गजल सम्राट कहा जाता है ना। चाय मेरी ठंडी हो गई। शरद चंद्र को अवारा मसीहा, शरद चंद्र को अवारा मसीहा, अवारा थे ये, अवारा मसीहा। देवेंद्र शर्मा, बताइए देवेंद्र शर्मा। रामवृक्ष बेनीपुरी क्या कहा? देवेंद्र शर्मा का छोड़ दीजिए, राजा राम शुक्ल का भी छोड़ दीजिए, लोग नहीं पूछे जाते हैं। हम लोग और आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं इस पे, राम वृक्ष बेनीपुरी, राम वृक्ष बेनीपुरी, राम वृक्ष बेनीपुरी। चलिए, राम वृक्ष बेनीपुरी, <clears throat> राम वृक्ष बेनीपुरी कलम का जादूगर, कलम का जादूगर कहा जाता है इनको, कलम का जादूगर, है ना। और उदयनाथ यानी कालिदास त्रिवेदी, अगर उदयनाथ की हम बात करें, हम्म, उदयनाथ का नाम आप जानते हो कि नहीं? कविराय कहे जाते हैं ये, कविराय। केदारनाथ अग्रवाल का हो, इनको कविराय कहा जाता है। इनको क्या कहा जाता है? कविराय कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कविराय। अगर मैं केदारनाथ अग्रवाल की बात करूं, हम्म, इनको केन का कवि कहा जाता है। इनको क्या कहा जाता है? केन का कवि कहा जाता है, केन का कवि कहा जाता है, केन का कवि कहा जाता है। अब एक बार आपको एक बचपन वाली कविता सुना के फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। केन का कवि कहा जाता है। आगे बढ़े, अब हम लोग नया टॉपिक शुरू करते हैं, ये टॉपिक खत्म हो गया। हम्म, अब हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे 1950 के बाद हिंदी की प्रमुख आत्मकथाएं। अब हम लोग आत्मकथा वाले टॉपिक पे चलते हैं, बहुत अच्छी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, कलम का जादूगर, कलम का सिपाही, उनको कलम का सिपाही, कलम का मजदूर कहा जाता है। हम्म, हिंदी की प्रमुख आत्मकथा यशपाल की तीन है, सिंहावलोकन के तीन पार्ट हैं। यशपाल की सिंहावलोकन भाग एक, यशपाल की सिंहावलोकन भाग एक, भाग दो, सिंहावलोकन भाग एक, सिंहावलोकन भाग एक, है ना। तो इनकी क्या है? सिंहावलोकन, सिंहावलोकन इक्यावन, बावन और पचपन, यानी भाग एक उन्नीस सौ इक्यावन और सिंहावलोकन भाग दो उन्नीस सौ इक्यावन के बाद क्या भैया? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ पचपन, ये तीन पार्ट में है, है ना, सिंहावलोकन। तो यशपाल की सिंहावलोकन तीन पार्ट में, भाग एक, भाग दो, भाग तीन। तो भाग एक इक्यावन, भाग दो बावन और भाग तीन पचपन, ठीक है। हम्म, ठग्गन में से कहा जाता है।
आज वाली क्लास में भर भर के कमेंट करना। सत्यदेव परिव्राजक, सत्यदेव परिव्राजक स्वतंत्रता की खोज में, स्वतंत्रता की खोज में, स्वतंत्रता की खोज में, स्वतंत्रता की खोज में। सत्यदेव परिव्राजक क्या है? स्वतंत्रता की खोज में। रश्मि क्या हाल चाल है? सत्यदेव परिव्राजक, आप देखो सत्य, सत्य स्वतंत्रता की खोज में, सत्य स्वतंत्र होकर ही खोजा जा सकता है। अगर, अगर मान लीजिए किसी अधिकारी को दबाओगे, सत्य कहाँ खोज पाएगा? स्वतंत्रता की खोज में। सत्य स्वतंत्रता में खोजा जाता है। और अगर मैं बात करूं अजीत प्रसाद अलगू राय शास्त्री, इनका तो पूछे नहीं जाता, हम्म, ये तो फालतू का आ गए। चलिए, सोना मना है। जब मैं ये PDF बनवा रहा था तो मैंने कहा ये जरूर लगवा देना, सोना मना है, है ना। ये बिस्तर पे कितना बढ़िया सोया हुआ है, देख लो, सोना मना। एक बार ढंग से देखो, ऐसे आंख फाड़ फाड़ के फिर जग जाओगे। हम्म, अब एक बचपन वाली कविता सुना देता हूं, फिर आगे बढ़ता हूं, बहुत दिन हुआ सुना रहे। याद बहुत आते हैं गुड्डे गुड़ियों वाले दिन, आठाने में दो चूरन की पुड़ियों वाले दिन। मुझे याद है मैं गौरा बीबीपुर में बचपन पढ़ता था, तो भिल्लू दुकान पे एक सेठ थे, उनका नाम भिल्लू था, तो वहां पे खाता था, चूरन लिया जाता था, लाल वाला और काला वाला मिक्स करके, कि याद बहुत आते हैं गुड्डे गुड़ियों वाले दिन, अरे आठाने में दो चूरन की पुड़ियों वाले दिन, कि पनवाड़ी की चढ़ी उधारी घूमे मस्त निठल्ले, कोई मेला हाट न छूटे टका नहीं है पल्ले। अरे पनवाड़ी की चढ़ी उधारी घूमे मस्त निठल्ले, कोई मेला हाट न छूटे टका नहीं है पल्ले। अरे कॉलर, अरे कॉलर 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 खड़े किए हाथों में घड़ियों वाले दिन, ट्रांजिस्टर पर हवा महल की कड़ियों वाले दिन, याद बहुत आते हैं गुड्डे गुड़ियों वाले दिन। ये सक्सेना की नहीं है, डॉक्टर प्रमोद तिवारी की है। आठाने में दो चूरन की पुड़ियों वाले दिन।
अरे लिख लिख पढ़ पढ़ चूमे फाड़े बिना नाम की चिट्ठी, सुबह दोपहरी शाम उसी की बतियां खट्टी मीठी। अरे लिख लिख पढ़ पढ़ चूमे फाड़े बिना नाम की चिट्ठी, सुबह दोपहरी शाम उसी की बतियां खट्टी मीठी। अरे रूमालों में फूलों की पंखुड़ियों वाले दिन, रूमालों पे फूलों की पंखुड़ियों वाले दिन, अरे बार बार हड़बड़ियों में गड़बड़ियों वाले दिन, की याद बहुत आते हैं गुड्डे गुड़ियों वाले दिन, आठाने में दो चूरन की पुड़ियों वाले दिन। बहुत अच्छी है। प्रमोद तिवारी कार एक्सीडेंट में मारे गए, नहीं रहे एक्सीडेंट से बेचारे, है ना। सोना नहीं है आपको, मैं जग रहा हूं तो मोगैम्बो भी जगेगा। अब देखिए ये बैच आप लोग देख लेना, ये 2600 में है NETJRF, जिसमें फर्स्ट पेपर भी, रिवीजन कोर्स आएगा मई में, वो भी आपको फ्री मिल जाएगा, क्लास नोट्स लाइव और टेस्ट सीरीज भी फ्री मिलेगी दर्पण वाली, मात्र 2600 में। इतना सस्ता कोई दे ही नहीं सकता इतनी चीजें। और छह महीने का अगर लोगे वो केवल एग्जाम तक है, ये छत्तीस सौ में छह महीने, तिरपन सौ में एक साल। ये ऑफर चल रहा है रामनवमी तक, कल तक, है ना। अगर आप NETJRF tgt pgt दोनों लेते हैं तो छत्तीस में चार और जोड़ लो, केवल आठ सौ जोड़ लो तो tgt pgt का मिल जाए। और तिरपन सौ में देखो नौ सौ जोड़ लो, tgt pgt का पूरा एक साल का, है ना। और अगर आप बीपीएससी का 3.0 तो 1700। ओल्ड के लिए और ऑफर है, जिन्होंने पहले बैच ले रखा है फोन कर लेना, कोड ले लेना, है ना। और dsssb का बाईस सौ बाईस से सत्रह सौ में आपका हो जाएगा, ठीक है ना। और आप देखो tgt pgt सभी रात सत्रह सौ छब्बीस सौ देख लेना, एडमिशन ले लेना जिनको भी लेना होगा। शांतप्रिय द्विवेदी, शांतप्रिय द्विवेदी का अगर आप आओगे, हम लोग किस पर चल रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, आत्मकथा पर, है ना। देवेंद्र सत्यार्थी पाइए, शांतप्रिय द्विवेदी को बताएंगे क्या? शांतप्रिय द्विवेदी को वैसे कम पूछा जाता है, है ना। परिव्राजक की प्रजा, शांतप्रिय द्विवेदी का परिव्राजक की प्रजा, परिव्राजक की प्रजा। तो ये जो प्रजा है ना, प्रजा शांति चाहती है। परिव्राजक की प्रजा, आप आप खुद बताओ, जो प्रजा होती है वो क्या चाहती है, शांति चाहती है। तो देवेंद्र सत्यार्थी, अगर आपका देवेंद्र सत्यार्थी को पूछा जाए, मैं एप्लीकेशन पे पढ़ाता रहा हूं, अगर आपसे पूछा जाए कि देवेंद्र सत्यार्थी का, तो चांद सूरज के बीरन क्या हो जाएगा? चांद सूरज के बीरन, चांद सूरज के बीरन, चांद सूरज के बीरन। गंगा प्रसाद उपाध्याय, गंगा प्रसाद उपाध्याय का जीवन चक्र क्या है? जीवन चक्र।
गंगा प्रसाद उपाध्याय क्या है? जीवन चक्र। चतुरसेन शास्त्री क्या है भैया? वैसे चांद सूरज के बीरन और भी है। नील यक्षिणी नाच मेरी बुलबुल, नील यक्षिणी भी है पूछा जाता है, नील यक्षिणी, नील यक्षिणी और नाच मेरी बुलबुल, और क्या है? नाच मेरी बुलबुल, नाच मेरी बुलबुल तुझे पैसा मिलेगा, नाच मेरी बुलबुल। अब आप लोग लगातार पढ़ना, और मैं पुराना वाला राम मिश्रा लौट के आ गया, अब मैं पुराना वाला। अच्छा बीच में ना पता नहीं क्या हुआ कि मतलब एकदम कमजोरी सी आ गई थी, जैसे होता नहीं था। मुझे लगता है कि कोविड के बाद ना बहुत चेंजेस आई। पहले मैं इतनी बारह बारह घंटे मैराथन ले लेता था, मेरी हिम्मत नहीं होती थी। आज मैंने खाना पीना नहीं खाया। ये आत्मकथा है भैया, ये हम लोग आत्मकथा वाला टॉपिक पढ़ रहे हैं। किसका टॉपिक पढ़ रहे हैं बताओ? ये हम लोग आत्मकथा वाला टॉपिक पढ़ रहे हैं, है ना। उसके बाद आप देखिए चतुरसेन शास्त्री का यादों की परछाइयां मेरी आत्म कहानी। चतुरसेन शास्त्री का यादों की परछाइयां, यादों की परछाइयां, यादों की परछाइयां, है ना, यादों की परछाइयां और मेरी आत्म कहानी। ये एक और किसकी? श्याम सुंदर दास की मेरी आत्म कहानी, मेरी आत्म कहानी। शहर में आप लोग देख रहे होंगे, सबके साथ हुआ होगा, डॉक्टर भी बता रहे थे कि मतलब जैसे होता नहीं, थकान लगती थी कम, मतलब पढ़ाने की कैपेसिटी जैसे घटी जा रही थी। तो चतुरसेन यादों की परछाइयां, यादों की परछाइयां, चांदों की परछाइयां लिख दिया, यादों की परछाइयां, यादों की परछाइयां मेरी आत्म कहानी। सोना मत आप लोग, सोना नहीं है भैया आज। अगर हम लोग और आगे बढ़ें तो बताइए सेठ गोविंद दास, सेठ गोविंद दास का मैंने आपको बताया था। सेठ मैंने बताया था जो बनिया लोग होते हैं वो सेठ होते हैं। हमारे एक कहावत है, बैठे बानी का करे यहीं कोठी धन वहीं कोठी करे। तो <clears throat> होता है कि नहीं होता है? अभी जब रात हो जाएगी तब देखना कितने लोग बचते हैं। तो हम लोग बात करेंगे किसका? सेठ गोविंद। आत्मनिरीक्षण तीन भाग हैं। सेठ गोविंद दास का आत्मनिरीक्षण है।
आत्मनिरीक्षण, ठीक, यानी वो जब खाली होते हैं तो निरीक्षण करते रहते हैं, क्या ठीक है क्या नहीं ठीक है, कहाँ सामान रखा जाए, पार्ले वाला बिस्किट यहाँ लगा दूं, फॉर्म का डेट नहीं आया आ जाएगा। <clears throat> उसके बाद देवराज उपाध्याय, <clears throat> Devraj Upadhyay, अगर हम देवराज उपाध्याय की बात करें, बचपन के दो दिन यौवन के द्वार पर, बचपन के दो दिन, बचपन के दो दिन, बचपन के दो दिन यौवन के द्वार पर, बचपन के दो दिन। नमस्ते सुमली, नमस्ते, क्या हाल चाल है, बड़ी रात तक जग रही हो, है ना। यौवन के द्वार पर, <clears throat> यौवन के द्वार पर, ठीक। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, अगर आपसे पूछा जाए पदुमलाल, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, मेरी अपनी कथा, मेरी अपनी कथा, मेरी अपनी कथा। एक्चुअली मैं इसलिए लिख रहा हूँ ना, बहुत दिन से मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी लंबी क्लास लेने की, आलस आ रहा था, तो लिखता रहता हूँ ना तो मन लगा रहेगा, नींद नहीं लगेगी, इसीलिए मैं लिखने का नहीं, ऐसा तो अभी कुछ नहीं है। <clears throat> अब उपेंद्र नाथ अश्क, अगर आपसे उपेंद्र नाथ अश्क का पूछा जाए तो ज्यादा अपनी कम पराई, इनका जो पूछा जाता है ज्यादा अपनी कम पराई, आत्मकथा है ज्यादा अपनी कम पराई, ज्यादा अपनी कम पराई, ज्यादा अपनी, ज्यादा अपनी कम पराई, उपेंद्र नाथ अश्क। ये सब पीछे। हाँ सुमली खुश रहो, सरकारी प्रोफेसर बनो जल्दी, पैसा तो हमको दोगी नहीं। हाँ पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी अपनी। अगर मैं और आगे बढ़ूं तो मैं बात करूंगा पांडे बेचन शर्मा उग्र। अगर मैं उग्र की बात करूंगा तो अपनी खबर, उग्र क्या लिखते हैं भैया, अपनी खबर। उग्र की आत्मकथा का नाम है अपनी खबर। सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा नंदन ज्यादा अपनी कम पराई। हम्म, दस रुपए के तुरतुरे। साठ वर्ष एक रेखांकन बहुत पूछा जाता है। साठ वर्ष, साठ वर्ष कोलन एक रेखांकन, साठ वर्ष एक रेखांकन। संत राम बीए है ना, मेरे जीवन के अनुभव, मेरे जीवन के अनुभव, मेरे जीवन के, मेरे जीवन के अनुभव, मेरे जीवन के अनुभव। हम्म कैसे लोग हैं? हम्म एक बार सभी लोग लाइक कर देना क्लास को भाई, एक बार सभी लोग लाइक कर देना, अगर अच्छी लग रही हो तब, अगर अच्छी ना लग रही हो तो मत लाइक करना, लेकिन अगर अच्छी लग रही हो तो जरूर लाइक कर देना। हम्म तो संत राम बीए, बीए जीवन के अनुभव। उसके बाद आप देखोगे जीवन के चार अध्याय, भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र का सांस्कृतिक चार अध्याय नहीं, जीवन के चार अध्याय, जीवन के चार अध्याय, सांस्कृतिक नहीं, जीवन के चार अध्याय, जीवन के चार अध्याय, सांस्कृतिक चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। तो भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र माधव का जीवन के चार अध्याय। हरिवंश राय बच्चन, बच्चन की बहुत पूछी जाती, क्या नीड थी बसेरे से दूर जाने की, इनकी रचना ठीक है, क्या नीड थी बसेरे से दूर जाने की। आप लोग शेयर भी कर देना, और कम पैसे में कोर्स देता हूँ, मेहनत भी करता हूँ, और ज़्यादा पढ़ाऊंगा, आपके सिलेक्शन की गारंटी मेरे ऊपर है। मुझे ही राय कर दिया, क्या नीड थी बसेरे से दूर जाने की, ठीक है, क्या नीड थी बसेरे से द्वार तक जाने की। हम्म तो क्या भूलूं क्या याद करूं, क्या हो जाएगा आत्मकथा, क्या भूलूं क्या याद करूं। देखिए, क्या भूलूं, क्या भूलूं क्या याद करूं, क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण फिर फिर, नीड़ का निर्माण फिर फिर, नीड़ का निर्माण फिर फिर, क्या भूलूं क्या याद करूं उन्नीस सौ उनहत्तर की है। नीड़ का निर्माण फिर फिर उन्नीस सौ सत्तर की है। और नीड़ का बसेरे से दूर दस द्वार से सोपान तक, बसेरे से दूर, बसेरे से दूर, बसेरे से दूर उन्नीस सौ अठहत्तर की है। दस द्वार से सोपान तक, दस द्वार से सोपान तक, दस द्वार से सोपान तक उन्नीस सौ पचासी।
ठीक। उसके बाद हम बात करेंगे वृंदावन लाल वर्मा, अपनी कहानी। वृंदावन लाल वर्मा अपनी कहानी है, इसको कैसे याद करोगे? अपनी कहानी। वृंदावन में जाके लोग अपनी कहानी भूल जाते हैं, फिर वहां गाते हैं, सखी वृंदावन जाऊंगी कभी ना लौट के आऊंगी, सखी वृंदावन जाऊंगी कभी ना लौट के आऊंगी। हम्म? तो अपनी कहानी, अपनी कहानी वृंदावन लाल वर्मा। कमलेश्वर का अगर मैं आपसे पूछूं, कमलेश्वर यानी कमल के ईश्वर, गर्दिश के दिन, हम्म बताओ, गर्दिश के दिन बहुत पूछा जाता है, गर्दिश के दिन, गर्दिश के दिन आपसे बहुत पूछा जाता है। गर्दिश के दिन जो मैंने जिया यादों का चिराग, गर्दिश के दिन जो मैंने जिया, गर्दिश के दिन जो मैंने जिया, है ना, यादों का चिराग, गर्दिश के दिन जो मैंने जिया यादों का चिराग, जलती हुई नदी, जलती हुई नदी, जलती हुई नदी। हाँ, रामविलास शर्मा का क्या क्या भैया? घर की बात, अपनी धरती अपने लोग, मुंडेरे पर सूरज। रामविलास शर्मा घर की बात, एक तो आपकी है घर की बात, क्या भैया? घर की बात, अपनी धरती अपने लोग, अपनी धरती अपने लोग, अपनी धरती अपने लोग, है ना। घर की बात, अपनी धरती अपने लोग, मुंडेरे पर सूरज, देर सबेर आपस की बातें। मुंडेरे पर सूरज, मुंडेरे पर सूरज, मुंडेरे पर क्या है? मुंडेरे पर सूरज, देर सबेर आपस की बातें, देर सबेर आपस की बातें। ठीक है जी, हम्म, ठीक है।
देखो, एक बार फिर मोटिवेशन करने का मन कर रहा है। मैं अपने घर से निकला था, एक सामान लेके, थोड़ा बहुत किताब लेके प्रयागराज गया। प्रयागराज में मैं पाँच साल रहा। उस पाँच साल में जब मैं दिल्ली आया तो उस समय मेरे पास पांच बोरी किताबें थी और छोटा सिलेंडर था, बर्तन था, चटाई थी, यही लेके आया था। तो बहुत किताबें कोई पढ़ता नहीं है, है ना, किताबें बहुत नहीं पढ़ी जाती, बहुत किताबें आप पढ़ नहीं सकते। तो बाद में यहाँ जब आया तो किताबें खरीदता जाते, किताबें खरीदता जाता, लेकिन थोड़ी दिन बाद किताबें, मालिक मुझे पढ़िए, मालिक मुझे पढ़िए, वो हो नहीं पाती हैं। कई बार हमने लगता है किताब ले लेते, तो कोई भी किताब, मेरे पास पांच बोरी किताब थी, लेकिन कोई भी किताब मैं पूर्णतः पढ़ा नहीं था। तो जब दिल्ली आया, जब तैयारी करना चालू किया, सीरियस तैयारी चाल, करना चालू किया, तो मैं सब कुछ भूल गया, फिर पढ़ना ही चालू किया, बाकी चीज़ों से हट गया। लेकिन ये तब हुआ जब मैं बहुत टूटा, बहुत बहुत ज़्यादा परेशान हुआ, तो मेरा सिलेक्शन हो गया। उसके बाद मैंने बनाना चालू किया, तो फिर बनता ही चला गया, अब उसको बताने की जरूरत है नहीं। तो कहने की कहने का मतलब ये है कि कल मेरे पास एक स्टूडेंट आया, स्टूडेंट नहीं था वो टीचर ही थे, वो भी पढ़ाते हैं। कल मुझसे मिलने आए, बोले सर एक दो बार क्लास देखा हूँ, बड़ा अच्छा लगता है। बोले मुझे बड़ा अच्छा लगा, आप मेरे क्षेत्र को इतना आगे बढ़ गए हो, आपके पास सर ये वाली गाड़ी है, तो रील वगैरह डालता हूँ। तो बोला, तो मुझे ये लगा कि जब कभी आप सोचो, लोग ये देख लेते हैं, लेकिन आपकी मेहनत जो वहां तक लाई, आज मैं यहां तक आने के लिए कितनी मेहनत किया, कितने साल मेहनत किया पता है? सोलह साल हो गए मुझे घर से बाहर निकले, सत्रह साल, समझिए कि नहीं? दो हजार नौ दस यानी ग्यारह साल उधर हो गए, और क्या चल रहा है ये दो हजार तेईस, ग्यारह तीन कितना होता है, चौदह, पंद्रहवां साल चल रहा है। यानी दो हजार नौ में मैं निकला था, नौ और दस, दस दस बीस, दस एक ग्यारह साल, बीस के बाद तेईस, ग्यारह तीन चौदह, पंद्रह साल हो गए। तो एक लंबा सफर, पांच साल से मैं कर, काम कर रहा हूँ, लेकिन दस साल मैंने मेहनत की। तो ये बड़ा अच्छा लगता है, है ना, कि चलो मेहनत करो, मेहनत करो, मिलता है, बहुत सुकून मिलता है, लेकिन बिना मेहनत के नहीं मिलता है। शिवपूजन सहाय, शिवपूजन सहाय, शिवपूजन सहाय मेरा जीवन, मेरा जीवन, शिवपूजन सहाय मेरा जीवन।
शिवपूजन सहाय मेरा, हम्म बताओ, शिवपूजन सहाय की अगर मैं बात करूं, मेरा जीवन, अमृतलाल नागर टुकड़े टुकड़े दास्तान। अमृतलाल नागर का क्या है? टुकड़े टुकड़े दास्तान, टुकड़े टुकड़े दास्तान। लेकिन एक बात और बताऊं, उन दिनों पांच रुपए का बंद आता था, पांच रुपए के दो बंद आता था, पांच रुपए का दूध आता था। हम्म हाँ, उसे क्या बोलते हैं? डबल रोटी बोलते हैं, पाव रोटी भी बोलते हैं अपने साइड में। तो वही खा के अपना काम चल जाता था, खाना बनाने का नहीं मन करता था। आलू उबाल के, आलू आलू समझ रहे हो ना, आलू उबाल दिया और गिलास में जो है दो मिर्च ले लिया, नमक ले लिया, उसको कर दिया, नमक मिर्च और आलू खा लेता था। तो ये सब अच्छे दिन है, ये कोई बुरे दिन नहीं थे। तो विद्यार्थी जीवन में ये सब मेहनत करना पड़ता है, यही तो संघर्ष है, है ना। हंसराज रहबर, हंसराज रहबर की अगर मैं बात करूं तो हंसराज रहबर मेरे सात जन्म तीन खंड में है। मेरे सात जन्म, मेरे सात जन्म। और अगर मैं यशपाल जैन की बात करूं, यशपाल जैन बताइए, यशपाल जैन मेरी जीवन धारा, मेरी जीवन धारा, मेरी जीवन धारा, ये आप रिपीट करते जाइए, बहुत अच्छा है। मेरी जीवन धारा यशपाल जैन, ठीक है। हम्म, मेरी जीवन धारा। आगे बढ़ू मैं, चलिए। फणीश्वरनाथ रेणु, <laughs> फणीश्वरनाथ रेणु, अगर आपसे पूछा जाए फणीश्वर आत्म परिचय, रेणु अपना आत्म परिचय देते हैं। रेणु क्या देते हैं? आत्म परिचय। फणीश्वरनाथ रेणु क्या देते हैं? आत्म परिचय। डॉक्टर नगेंद्र, डॉक्टर नगेंद्र क्या देते हैं भाई? अर्धकथा। डॉक्टर नगेंद्र की है अर्धकथा। डॉक्टर नगेंद्र की क्या है? अर्धकथा। आईडी बदल लिए हो, क्या नाम है? डॉक्टर नगेंद्र की अर्धकथा। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, तपती पगडंडियों पर पदयात्रा। अब आप देखो, जब कृष्ण मुरली बजाते थे तपती पगडंडियों पर, तो जो गोपियां थी वो नंगे पांव चलती धूप में दौड़ती, तपती पगडंडियों पर पदयात्रा, जब मुरली बजाते थे श्याम। चलिए, जब श्याम की बात आ गई तो एक भजन सुना देता हूं, दो ही लाइन। दूर नगरी बड़ी दूर नगरी, कैसे आऊं मैं कन्हाई, कैसे आऊं मैं कन्हाई, तोरी गोकुल नगरी, दूर नगरी बड़ी दूर नगरी, रात को आऊं कान्हा डर मोही लागे, दिन को आऊं तो कान्हा डर मोही लागे, रात को आऊं तो भूल जाऊं डगरी, दूर नगरी बड़ी दूर नगरी, कैसे आऊं मैं कन्हाई के। मुझे आगे नहीं याद है, इतना ही याद है बस। <laughs> ठीक है, तो तपती पगडंडियों का यात्रा, कन्हैया के लिए तपती पगडंडियों पर लोग पदयात्रा करते थे उनके पास जाने के लिए। उसके बाद आप बढ़िए, भगवती चरण वर्मा क्या है ना, भगवान के सामने जब आप जाते हो तो कहीं न जाई का कहिए। भगवान के सामने जब आप जाते हो भगवती चरण वर्मा का, कहीं न जाई का कहिए, कहीं न जाई का कहिए, कहीं न जाई का कहिए, कहीं न जाए का कहिए एक। और संघर्ष और दिशाहीनता, संघर्ष और दिशाहीनता, संघर्ष और दिशाहीनता, संघर्ष और दिशाहीनता, संघर्ष और दिशाहीनता दो। और तीसरा ददुआ हम पे विपदा चार, एक बहुत इंपॉर्टेंट है, ददुआ हम पे विपदा तीन, तीन, ददुआ हम पे विपदा तीन, ददुआ हम पे विपदा तीन, ददुआ हम पे विपदा तीन, लिखिए इसे। हाँ ठीक है भैया। और राजेंद्र यादव को मुड़ मुड़ कर देखता हूँ, राजेंद्र यादव का क्या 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 है, मुड़ मुड़ कर देखता हूँ, मुड़ मुड़ कर देखता हूँ, मुड़ मुड़ कर देखता हूँ, अखिलेश का क्या है हो, अभी पत्र पत्रिका में भी आएंगे, वह जो यथार्थ था। ठीक है सुन ली, वह जो यथार्थ था। अखिलेश का आप देखो, अखिलेश मतलब अखिल की भगवान ही यथार्थ हैं। अखिलेश का वह जो यथार्थ था, वह जो यथार्थ था, वह जो यथार्थ था। चंद्रशेखर है ना, चंद्रशेखर, ठीक है, इनका वैसे नहीं पूछा जाता, लेकिन जीवन जैसे जिया, जीवन जैसे जिया, जीवन जैसे जिया, जीवन जैसे जिया। भीष्म साहनी की अगर मैं बात करूं, किसकी बात करूं? भीष्म साहनी। आज के अतीत, भीष्म जो है अतीत हैं, आज के अतीत। आज भी लोग कहते हैं भीष्म प्रतिज्ञा कर रहा हूं आज के अतीत, यानी आज के अतीत और मेरी साहित्यिक यात्रा। अभी पत्र पत्रिका वाला भी है, मेरी साहित्यिक यात्रा, मेरी साहित्यिक यात्रा। ठीक है, सोने जा रहे हो सब, सोने जा रहे हो तो मैं अकेले पढ़ूंगा, मैं अकेले पढ़ाऊंगा, सब सोने जा रहे हैं। अरे क्या करोगे सो के, हमारी बीबी वैसे ही सो रही है सबका हिस्सा लेके, आप लोग सो के क्या करोगे। अगर हम लोग और बात करें आगे, अशोक वाजपेयी की कौन सी है? अशोक वाजपेयी, पाव भर जीरे में ब्रह्मभोज। अशोक वाजपेयी पाव, पाव भर जीरे में, थोड़ा सा, पाव भर जीरे में, पाव भर जीरे में ब्रह्मभोज, पाव भर जीरे में ब्रह्मभोज, पाव भर जीरे में ब्रह्मभोज। स्वदेश दीपक की अगर मैं बात करूं, किसकी बात करूं? स्वदेश दीपक, मैंने मांडू नहीं देखा। मैंने क्या नहीं देखा? मैंने मांडू नहीं देखा, मैंने मांडू नहीं देखा। आज मैं लगातार पढ़ा रहा हूं, बैठा भी नहीं हूं। मैंने मांडू नहीं देखा, बैठ जाता, लेकिन आफ्टर मैरिज यही सब देखना पड़ता है दिन, बैठ नहीं सकते, शर्ट पहनोगे तो यहाँ मुड़ी नहीं होनी चाहिए, है कि नहीं? खाना खाओगे तो फिर कैसे खा रहे हो, बहुत सब सलीका आदमी आ जाता है। और जब तक अविवाहित रहता लेटे लेटे टांग से भी खा लेता आदमी। शादी के बाद तो ऐसे खाना है, धीरे धीरे रोटी को उठाना है, मुंह तक ले जाना है।
उसके बाद आप देखो स्वदेश दीपक का क्या है, मैंने मांडू नहीं देखा। विष्णु प्रभाकर, विष्णु प्रभाकर का क्या है, पंखहीन मुक्त गगन में पंछी उड़ गया। जो मैं पढ़ा रहा हूं इंपॉर्टेंट ही तो है, और क्या है। पंखहीन, पंखहीन मुक्त गगन में, पंखहीन मुक्त गगन में, पंखहीन मुक्त गगन में पंछी उड़ गया। क्या हो गया? पंछी उड़ गया। पंछी क्या हो गया? उड़ गया। ठीक है। रंजन पांडे, क्या हाल चाल है रंजन? धीरे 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 <clears throat> बताइए। रविन्द्रनाथ त्यागी का कई बार पूछा गया, बताइए। रविन्द्रनाथ त्यागी बताइए। हम्म रविन्द्रनाथ त्यागी का बसंत से पतझड़ तक, बसंत से पतझड़ तक, बसंत से पतझड़ तक। अब एक बार थोड़ा सा आपको बता देता हूं, देखो अगर आप न्यू हैं या अगर आप कहीं से कोचिंग ले चुके हैं, है ना, या आपके पास कम पैसा है, ये क्या है, कम पैसा है, मतलब आप आपको सिलेक्शन चाहिए जल्दी, है ना, तो आपके पास एक तो ये है कि आप मेरे ऐप से जुड़िए, राही ऐप से जुड़िए। यहाँ पे आप दो कोर्स, एक तो फुल कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं और एक आप क्या आर्यावर्त बैच ज्वाइन कर सकते हैं। अगर कम पैसा है, कम समय के लिए आर्यावर्त, ये छब्बीस सौ में ही आपको मैं फुल कोर्स भी दे दे रहा हूं, लेकिन इसकी वैलिडिटी कम है, एग्जाम तक ही है बस। इसमें आपको क्रैश कोर्स, फुल कोर्स दोनों मिल जाएगा। tgt pgt सत्रह सौ छब्बीस सौ। तो आप मेरे द्वारा पढ़ाई गई चीजों को करिए, मतलब मेरे शेड्यूल से पढ़िए, जो मैं पढ़ाऊं पीडीएफ दो नोट्स उसे पढ़िए और मैं जो प्रैक्टिस कराऊं उसे करिए, बस। इससे ज्यादा आपको करने की जरूरत नहीं है। कम पढ़ के आप सिलेक्शन ले लेंगे, ज्यादा पढ़ के आप सिलेक्शन नहीं ले पाएंगे। और हिंदी में दलित आत्मकथाएं <clears throat> है ना, ठीक, अब आप आ जाइए हिंदी में दलित आत्मकथाएं। एक बार मैं ऑफर वगैरह भी दिखा दूंगा, आगे आएगा। मोहनदास नैमिष राय, अगर हम बात करें मोहनदास नैमिष राय का, है हाँ, जिसको सिलेक्शन चाहिए लिखो, लिख दो जल्दी से, थोड़ी देर बाद बताओ भाई। मोहनदास नैमिष राय, बताओ मोहनदास नैमिष राय, अपने अपने पिंजरे, अपने अपने पिंजरे। मोहनदास नैमिष राय का क्या है? अपने अपने पिंजरे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है। अपने अपने पिंजरे, अपने अपने पिंजरे, है ना, ये बहुत पूछा जाता है। अपने अपने पिंजरे दो भाग में है, उन्नीस सौ पंचानवे और दो हज़ार। एक उन्नीस सौ पंचानवे में है और एक दो हज़ार में है, दो भाग, ठीक है। अपने अपने पिंजरे। हम्म, ओम प्रकाश वाल्मीकि का जूठन है। ओम प्रकाश वाल्मीकि का क्या है? जूठन। ये उन्नीस सौ सत्तानवे है, उन्नीस सौ सत्तानवे की रचना है जूठन। हम्म, ठीक है। सोना नहीं आपको, काहे को ब्याहे परदेस सुन बाबुल मेरो, ठीक है। और आगे बढ़ू मैं, चलिए। किशोर शांताबाई काले, छोरा कोल्हाटी, छोरा कोल्हाटी, छोरा कोल्हाटी, लिखते जाओ आप लोग। ये मैं PDF फ्री में दे भी दूंगा, मतलब ऐप पर। कौशल्या बैसंत्री बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका भी पूछा जाता है, नहीं करूंगा। कौशल्या बैसंत्री, देखो मैंने ऐसे याद किया था, कौशल्या को दो अभिशाप लगा था, एक तो भगवान राम यानी उनके पुत्र चले गए वनवास, दूसरे उनके पति चले गए ऊपर, तो दोहरा अभिशाप कौशल्या वैसंत्री। कौशल्या वैसंत्री का क्या है? दोहरा अभिशाप उन्नीस सौ निन्यानवे, दोहरा अभिशाप, दोहरा अभिशाप। सोना मना है। <laughs> देखो आ गया। <laughs> मैंने ऐड कराया था PDF में। <laughs> सोना मना है। <laughs> ठीक है, हम्म, सोना मना है। ये सोना चाह रही है लेकिन सोना नहीं है। उठ जाओ, सुनो ए मैडम, मैडम करे नहीं, अब हम नहीं उठेंगे। उठो, सुनो, ए ए नहीं उठोगी, ऐसे नहीं, सोने नहीं, देख रहे हो ना, सोना मना है। सो गई हो, हे उठो, हे उठो। <laughs> चलो सोना नहीं, आओ भाई आओ। <laughs> सोना नहीं है, आपको क्या लगता है सोना है? <laughs> सो गई है। हाँ चले भैया, सो रही थी, मैंने रो रही कर दिया इसे। <laughs> चलिए डी आर जाटव, हम्म, मेरा सफर मेरी मंजिल, मेरा सफर वैसे नहीं पूछा था तो छोड़ दो। माता प्रसाद पे चले आओ। अगर हम लोग बढ़ते हैं माता प्रसाद पे, झोपड़ी से राजभवन। मैंने ऐसे किया था कि हमारे यहाँ एक माता प्रसाद थे, उनके बेटे लम्बरदार हैं, तो राजभवन से झोपड़ी पा गए, मतलब पहले अमीर थे, खेत बेच बेच के खा गए। हम्म, तो माता प्रसाद <laughs> झोपड़ी से राजभवन, झोपड़ी से राजभवन। सूरजपाल सिंह चौहान, सूरजपाल सिंह चौहान तिरस्कृत और संतप्त। <laughs> तिरस्कृत और संतप्त, एक तो आपकी है तिरस्कृत और एक एक है संतृप्त। संतृप्त होना चाहिए ना, हाँ संतप्त है भैया, संतप्त, संतप्त, ठीक। रमा शंकर आर्य, हाँ ये सब दलित आत्मकथाएं हैं, ये सब दलित, ये सब दलित आत्मकथाएं हैं, बताइए। अच्छा, माता का प्रसाद झोपड़ी से राजभवन ले गए, ये भी ठीक है। रमाशंकर आर्य बहुत कम पूछा जाता है, घुटन बहुत कम पूछा जाता है, शायद ही कहीं पूछा गया हो, वरना पूछा नहीं जाता है। शिवराज सिंह बेचैन, अगर हम बात करें शिवराज सिंह बेचैन, बेवक्त गुजर गया माली मेरा बचपन मेरे कंधों पर, बेवक्त गुजर गया माली, बेवक्त गुजर गया माली, बेवक्त गुजर गया माली एक, मेरा बचपन मेरे कंधे पर। बेवक्त गुजर गया माली, मेरा बचपन मेरे कंधों पर। हाँ, ये सब दलित आत्मकथा है। मेरा अभी यहां से ना, मेरा बचपन मेरे कंधों पर, यहां पे लिखा है मेरा बचपन मेरे कंधों पर। अच्छा, एक चीज और होती है, जो गरीबी होती ना, जैसे जो दलित हैं, जो पिछड़े हुए हैं, उनको बहुत झेलना पड़ता है, समाज में तिरस्कार झेलना पड़ता है, लोग जो है उनको उतना इज्जत नहीं देते हैं, परेशान करते हैं, शोषण करते हैं। और या तो गरीब जो होता है वो चाहे कोई भी हो, दलित ना भी हो। अब देखो, आप देखोगे हामिद है ना, ईदगाह वाला, कम उम्र में ही मेच्योर हो जाता है। जो गरीब घर के बच्चे हैं ना, बड़े कम उम्र में समझदार हो जाते हैं। क्या करें, परिस्थिति ऐसी आ जाती है। तो मेरा बचपन मेरे कंधों पर, उनका बचपन कब चला जाता है पता नहीं चलता। जिसमें बचपन में लोगों के बच्चे खिलौने खेलते हैं, मौज करते हैं, खाते पीते हैं। अब द्रोणाचार्य का बेटा देखो, अश्वत्थामा, दूध के लिए तरस रहा था। उस समय वो बेचारे क्या करते हैं, मजदूरी कर रहे होते हैं। बहुत देखकर दया आती है, छोटे छोटे बच्चे मजदूरी कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, होटलों में काम कर रहे हैं ना, उनका भी तो बचपन है, लेकिन उनका बचपन क्या है वो पता नहीं चलेगा। पापा दरवाजा बंद कर दिए तुमको, ठीक है। अब आप देखोगे शिवराज सिंह बेचैन हो गया। अब शिवराज सिंह बेचैन के बाद आप देखो बराक ओबामा, पिता से मिले सपने। बराक ओबामा देखो, पिता से मिले सपने, पिता से मिले सपने, पिता से मिले सपने। तुलसीराम का देखो मुर्दहिया बहुत पूछी जाती है, सन भी पूछा जाता है। मुर्दहिया, इसका समय क्या है अगर आपसे पूछा जाए? मुर्दहिया 2010, मणिकर्णिका, मुर्दहिया 2010 और मणिकर्णिका, मणिकर्णिका का समय क्या है? 2014। ठीक है। हम्म, नहीं स्वाति सोना नहीं है, सोना नहीं है।
ठीक है, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ था, ये ये यहाँ पे लिखा हुआ था हिंदी में दलित आत्मकथा, यहीं से तो मैं शुरू किया था। अच्छा, बचपन में ऐसे सुलाते थे, दोर्रे कुकुरा दोर्रे बिलरिया, बिट्टी मेरी सोई जाए भैया मेरा सोई जाए, दोर्रे कुकुरा, ऐसे करके ना। चलिए अब हम लोग आते हैं यात्रा वृत्तांत पे। किस पे आते हैं? यात्रा वृत्तांत पे। दो मिनट का ब्रेक, यात्रा वृत्तांत चालू। हम्म हम्म आ देखो, बस आप जो है जिनका tgt pgt है, आप लोग क्लास को रोकना मत और क्लास वगैरह ज्वाइन किए रहना। ये 2024 लास्ट इतना समय दे दो आप। और जो NETJRF वाले हैं छः महीने से एक साल इतना समय चाहिए। आप मुझे उतना समय दे दो, मैं सिलेक्शन कराऊंगा, है ना, मैं आपका सिलेक्शन कराऊंगा, आप मुझे इतना समय दे दीजिए बस, बाकी कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, हम्म ठीक है। नहीं इतनी देर सोना नहीं है, सोना है ही नहीं आज। अब हम लोग यात्रा वृत्तांत पर चलेंगे। दो पंक्तियां गुनगुना देता हूं। यही सब वेद गाते हैं, यही सब ग्रंथ गाते हैं, न जाने कौन से गुण पर दया निधि रिझ जाते हैं। यही सब वेद गाते हैं, यही सब ग्रंथ कहते हैं, न जाने कौन से गुण पर दया निधि रिझ जाते हैं। न रोए बन गमन में वे पिता की वेदनाओं में, वहीं पक्षी को लेकर के गोद में आंसू बहाते हैं। न जाने कौन से गुण पर दया निधि रिझ जाते हैं। नहीं स्वीकार करते हैं निमंत्रण नृप दुर्योधन का, विदुर के घर पे जा कर के भोग छिलके का लगाते हैं, न जाने कौन से। रिंकी यादव मुझे मैसेज कर लेना ऑफलाइन, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ता हूँ, आप लोग इसे बताइए, मैं पानी लेके आता हूँ, है ना, बस पानी लेके पी के आता हूँ। आप लोग तब तक इसका बताइए, भारतेंदु वाला बताइए आप, है ना, गला सूख गया है। चलिए <clears throat> Saryu पार की यात्रा, सरयू पार की यात्रा, जो पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। सरयू पार की यात्रा, मेहदावल की यात्रा, यात्रा वृत्तांत है ये, बताइए। सरयू पार की यात्रा, मेहदावल की यात्रा, लखनऊ की यात्रा, हरिद्वार की यात्रा, लखनऊ की यात्रा, हरिद्वार की यात्रा। देवी प्रसाद खत्री, देवी प्रसाद खत्री, रामेश्वर यात्रा, बद्रिकाश्रम यात्रा, रामेश्वर यात्रा, बद्रिकाश्रम यात्रा। इसे कैसे याद करोगे? देखो देवी हैं, देवी रामेश्वर और बद्रिकाश्रम, यानी रामेश्वरम यात्रा और बद्रिकाश्रम, देवी दोनों जगह जाती है, रामेश्वरम और बद्रिकाश्रम, ठीक। हम्म तो भारतेंदु की सरयू पार, मेहदावल, लखनऊ की यात्रा, हरिद्वार की यात्रा, बताओ। हम्म क्या कहते हैं आप लोग? थोड़ी देर नींद को रोको ना, थोड़ी देर नींद को रोको, अभी नींद चली जाएगी। बालकृष्ण भट्ट का आप देखो, गया यात्रा, बालकृष्ण भट्ट की कौन सी यात्रा है? गया यात्रा। क्या है?
गया यात्रा। और आगे बढ़िए, गोपाल राम गहमरी, गोपाल राम गहमरी। तो गोपाल राम गहमरी की अगर मैं बात करूं तो क्या होगा? गोपाल राम गहमरी, अरे तुम तो जा रहे थे संदीप, अभी हो। गोपाल राम गहमरी, लंका यात्रा का विवरण, लंका यात्रा का विवरण, लंका यात्रा का विवरण, लंका यात्रा का विवरण। अब आप पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू। रूस की सैर और आंखों देखा रूस, रूस की सैर, रूस की सैर, रूस की सैर और आंखों देखा रूस, रूस की सैर और आंखों देखा रूस, है ना। इसको अभी याद कर लोगे आप। तो जवाहरलाल नेहरू अपने यहाँ थे, पढ़ने विदेश गए थे। अब ये सही है कि नहीं सही है ये मुझे नहीं पता, लेकिन इनके पिताजी कौन थे? मोतीलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू के पिताजी का नाम क्या था? तो ये बहुत बड़े घर के थे, मोतीलाल नेहरू बहुत बड़े लॉयर थे। तो ये विदेश गए थे पढ़ने, एक लड़की के गाल पर किस कर लिए थे भैया, तो पता चला जुर्माना लगा था इनके ऊपर। तो इनके पिताजी ने कहा था कि दूसरे गाल में भी ले लेना, उसका भी जुर्माना दे दो, जब एक गाल में लिया ही है दूसरे में भी ले लेना, समझ गए कि नहीं? हाँ, तो जिस गेट से निकलते थे सारे गेट पे गाड़ी खड़ी होती थी, किसी भी गेट से निकले, समझिए कि नहीं? हम्म, मोतीलाल नेहरू ना। हाँ, अब आप ये मत सोचना कि आप ऐसा मत कर देना कहीं जाके, पता चले आपके पापा के पास फोन आए, पापा के मार साले मार जूता और जूता मारो, है ना, पता चले तुम इसके चक्कर में मार भी खाओ और जो है छुड़ाए भी ना जाओ। तो नेहरू नेहरू जी मत बनना, क्योंकि हमारे यहाँ हुआ था, एक लड़का है फैजाबाद गया था वो, उसकी प्रेमिका जो है उसको छोड़ के भाग के चली गई थी दूसरी जगह पढ़ने, उसे परेशान कर रहा था। वहां वो अपने दूसरे मित्र के साथ जा रही थी, इसने देख लिया, वो गया था वहीं देखने, इसने लड़के को बड़ी मार मारा, लड़के की खोपड़ी फाट गई, पुलिस वाले इसे पकड़ के ले गए। थाने से फोन आया कि भाई साहब आपका बेटा बहुत नाम रोशन कर रहा है, आपका जिला छोड़ के दूसरे जिले में भी आ गया है। तो उन्होंने उन्होंने कहा कि बंद कर दो साले को, जैसा किया वैसा भोगेगा। तो लड़का छूट जाता, लेकिन उनके बाप छुड़ाने नहीं गए, इसलिए वो जेल चला गया और जेल काट गया छह महीने बाद या एक साल बाद। तो इस बात याद रखना।
हम्म तो पंडित जवाहरलाल, रूस की सैर और आंखों देखा रूस, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। तो कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर अगर आप देखोगे हमारी जापान यात्रा, तो ये कहाँ गए थे? हमारी जापान यात्रा, ये चले गए थे ना गोकुल से कहाँ गए थे? मथुरा से कहाँ? वृंदावन। हमारी जापान यात्रा, हमारी जापान यात्रा कहाँ से कहाँ गए थे मुझे भूल जाता हूं मैं, ठीक है। यूट्यूब पे है ये तो यूट्यूब पे रहेगी ही क्लास, मैं कहाँ लेके जाऊंगा। हम्म और और हम लोग आगे बढ़ते हैं। राहुल सांकृत्यायन, मैंने ट्रिक के साथ याद कराई हुई है। राहुल सांकृत्यायन को मैंने ट्रिक के साथ याद कराया हुआ, याद है? बारह घंटे क्लास, हाँ उसी गाड़ी में बैठ के चले जाते थे जिस। तो ये सबसे पहले तिब्बत गए, मेरी तिब्बत यात्रा, मेरी तिब्बत यात्रा क्या है भैया? मेरी तिब्बत यात्रा, मेरी कौन सी यात्रा? मेरी तिब्बत यात्रा। और जब ये तिब्बत गए, तिब्बत के बाद कहाँ गए? मेरी तिब्बत यात्रा, मेरी लद्दाख यात्रा, मेरी लद्दाख यात्रा, लद्दाख गए। मेरी तिब्बत यात्रा, मेरी लद्दाख यात्रा। उसके बाद लद्दाख के बाद किन्नर देश में, है ना, मैंने ऐसे याद किया था किन्नर पाकिस्तान, यानी पहले तिब्बत गए, फिर लद्दाख गए, फिर बगल में किन्नर देश में, वहां बैठ के राहुल यात्रावली, घुमक्कड़ शास्त्र लिखते हैं। वहां बैठ के लिखते हैं घुमक्कड़ शास्त्र। क्या लिखते हैं? घुमक्कड़ शास्त्र। क्या लिखते हैं? घुमक्कड़ शास्त्र लिखते हैं। क्या लिखते हैं? घुमक्कड़ शास्त्र। फिर राहुल यात्रावली, उसका नाम क्या देते हैं? राहुल यात्रावली। क्या नाम देते हैं? राहुल यात्रावली। तो जो इसका नाम राहुल यात्रावली देते हैं उसको यात्रा के पन्ने में लिखते हैं। कहाँ लिखते हैं? यात्रा के पन्ने। कहाँ लिखते हैं? यात्रा के पन्ने। यानी मेरी तिब्बत यात्रा, मेरी लद्दाख यात्रा, किन्नर देश में घुमक्कड़ शास्त्र, राहुल यात्रावली, यात्रा के पन्ने, और एशिया के दुर्गम भूखंड, एशिया के दुर्गम भूखंड। हाँ सचिन, चाय बनाओ, जाओ कुछ चाय पानी बना के लाओ, हल्की चाय बना के लाओ, नानिक मत जगाना नहीं बेटा। एशिया के दुर्गम भूखंड, एशिया के दुर्गम भूखंड है ना, एशिया के दुर्गम भूखंड। चीन में कम्यून, चीन में क्या देखा? चीन में कम्यून, चीन में क्या देखा? चीन में कम्यून, हल्की मीठी, चीन में क्या देखा?
ठीक है, समझ पा रहे कि नहीं? अच्छा संदीप, देखो ये तिब्बत जाते हैं, तिब्बत के बगल में लद्दाख जाते हैं, फिर किन्नर पाकिस्तान को समझ लो, पाकिस्तान में वहां जाके राहुल घुमक्कड़ सास लिखते हैं, उसका नाम राहुल यात्रावली देते हैं, यात्रा के पन्ने लिखते हैं, एशिया के दुर्गम भूखंड और चीन में कम्यून, चीन में क्या देखा। तिब्बत में सवा वर्ष मेरी यूरोप यात्रा, तिब्बत में सवा वर्ष, तिब्बत में सवा वर्ष, तिब्बत में सवा वर्ष मेरी यूरोप यात्रा। ठीक है, मेरी यूरोप यात्रा। बताओ, हाँ है ना? अरे हाँ भाई, सरिता चौहान यूट्यूब पर ही रहेगी ये क्लास, तो आप, आप ऐसे ही से मनन कर लेना। आ, मेरी तिब्बत यात्रा, मेरी लद्दाख यात्रा, किन्नर देश में घुमक्कड़ साथ, राहुल यात्रावली, यात्रा के पन्ने और आ, एशिया के दुर्गम भूखंड, चीन में कम्यून, चीन में क्या देखा, हम्म, और तिब्बत में सवा वर्ष मेरी यूरोप यात्रा। अब बढ़िए राम वृक्ष बेनीपुरी पर। राम वृक्ष बेनीपुरी पर हम लोग बात करते हैं, राम वृक्ष बेनीपुरी पर। अगर हम राम वृक्ष बेनीपुरी की बात करें, पैरों में पंख बांधकर उड़ते चलो उड़ते चलो, पैरों में पंख बांधकर उड़ते चलो उड़ते चलो, पैरों में पंख बांधकर उड़ते चलो उड़ते चलो, है ना। पैरों में पंख बांधकर उड़ते चलो उड़ते चलो। धीरे धीरे जनसंख्या घटती चली जा रही है।
उसके बाद हम लोग बात करेंगे यशपाल। हम्म, लोहे की दीवार के दोनों ओर राह बीती। यशपाल जेल में बंद थे ना, लोहे की दीवार के दोनों ओर, लोहे की दीवार के, लोहे की दीवार के दोनों ओर, लोहे की दीवार के दोनों ओर, है ना, लोहे की दीवार के दोनों ओर राह बीती, राह बीती, लोहे की दीवार के दोनों ओर राह बीती। लिख रहे हैं ना? हम्म, लिख रहे हैं नहीं लिख रहे हैं? लोहे की दीवार के दोनों ओर और राह बीती। उसके बाद आप और आगे बढ़िए। अज्ञेय का अगर आप देखोगे, अज्ञेय का यात्रा वृत्तांत क्या भैया? अज्ञेय का अरे यायावर रहेगा याद उन्नीस सौ तिरपन, अरे यायावर रहेगा याद, अरे यायावर रहेगा याद, अरे यायावर रहेगा याद उन्नीस सौ तिरपन, अरे यायावर रहेगा याद उन्नीस सौ तिरपन। एक बूंद सहसा उछली साठ, एक बूंद सहसा उछली, एक बूंद सहसा उछली, एक बूंद सहसा उछली उन्नीस सौ साठ, एक बूंद सहसा उछली। हम्म, ठीक है। उसके बाद मोहन राकेश का आखिरी चट्टान तक, आखिरी चट्टान तक। एक बार फिर बता रहा हूं, कल से आप लोग ये क्लास छोड़ना मत, है ना। अगर आप लोग ऐप पर क्लास ज्वाइन करते हैं तो वहां के क्लास का समय क्या है, नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे सुबह, है ना। उसके बाद हम लोग फिर पढ़ेंगे साढ़े पाँच बजे से सात बजे तक, साढ़े पाँच से सात पीएम, है ना। और ग्यारह से बारह, और क्या है, ग्यारह से बारह, ग्यारह से बारह आपकी व्याकरण की क्लास है, है ना। और ये साहित्य की क्लास है।
और ये साहित्य की क्लास है, ठीक है, ये तीन क्लास। और जो टेस्ट सीरीज है वो रात के दस बजे। टेस्ट सीरीज कितना रात के दस बजे, अब पहले कर देता हूँ, पहले कर दूंगा दोपहर में, उसका टाइम को लेके थोड़ा इशू है, उसमें थोड़ा वो था इसलिए रुकी हुई है। डेली आपको टेस्ट सीरीज मिला करेगी ये। और जो फ्री क्लास का टाइम है वो दोपहर के साढ़े बारह बजे आपको फ्री क्लास मिलेगी और रात के नौ बजे। तो कल से पी वाई क्यू सीरीज चलेगी फ्री वाली क्लास में, आप लोग जरूर करना उसे, उसे छोड़ना नहीं है आपको, ठीक है। कल से फ्री क्लास में रात नौ बजे। रामधारी सिंह दिनकर, अगर हम बात करें रामधारी सिंह दिनकर की, अगर हम बात करें रामधारी सिंह दिनकर की, तो क्या होगा? देश विदेश। मेरे मैसेज तो दिख ना रहे रखे, कौन और ओल्ड स्टूडेंट आ गए बताओ? हम्म बताओ, देश विदेश, दिनकर कहाँ घूमते हैं? देश विदेश, देश विदेश, रामधारी सिंह दिनकर क्या है? देश विदेश और मेरी यात्राएं, देश विदेश और मेरी यात्राएं, मेरी यात्राएं, देश विदेश और मेरी यात्राएं। धर्मवीर भारती पापा, ये आप किस पे आएंगे? धर्मवीर भारती पर, धर्मवीर भारती पर। यही तो मेहनत है। जब भीड़ चलती है ना सीमा, जब भीड़ चलती है, देखो मैं यहाँ मुखर्जी नगर पढ़ाए भी हूँ, जब कोई बैच स्टार्ट होता है, मान लीजिए ये क्लासरूम है, आपको बताता हूँ, ये क्लासरूम है, जब शुरुआत होता है तो इतने बच्चे चालू होते हैं, देखो ये सब बच्चे हैं, यहाँ पे टीचर है। एक डेढ़ महीने बाद इतने बच्चे बचते हैं, इतने बच्चे, ये कम हो जाते हैं। फिर जब दो तीन महीने होता है इतने बच्चे, लास्ट तक सिर्फ इतने बच्चे बचते हैं और यही अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं, समझ लेना। तो तो ऐसे हम लोग शुरू किए थे, शुरू किए थे, देखो घटते चले जा रहे हैं। तो जैसे जैसे आप सिलेक्शन की तरफ बढ़ोगे वैसे वैसे घटते चले जाएंगे। जो भीड़ होती है ना, ये केवल भीड़ होती है, दिखता थोड़ी है ये, क्योंकि संघर्ष करना सबके बस की बात नहीं होती।
तो जब आप कभी भी चलेंगे है ना सिलेक्शन के लिए, तो आप ये समझ लेना कि पहले ऐसे चलते हैं, पहले सब उठेंगे, सब उठेंगे, सब उठेंगे, सब उठेंगे, सब उठेंगे, ऐसे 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 उठते उठते फिर यहाँ तक ना ऐसे रेशियो गिरता है। देखो ऐसे उठेंगे ना, ऐसे ऐसे उठता है एक लेवल तक, फिर ये नीचे आता है, फिर ये डाउन जाता है, फिर यहाँ आके ऐसे पहुंच जाता है। तो यहाँ तक सब डाउन हो जाते हैं, फिर डाउन चला जाता है, यहाँ तक एक समय तक सब जाते हैं, फिर नीचे आना चालू होता है, वहां तक कुछ ही लोग पहुंच पाते हैं। ये रेशियो है। तो देश विदेश मेरी, ये तो मुझे पता है। हम्म उसके बाद आप देखेंगे धर्मवीर भारती का हो गया क्या? ठेले पर हिमालय यात्रा चक्र यादें यूरोप की। ठेले पर हिमालय, ठेले पर हिमालय, ठेले पर क्या है? ठेले पर हिमालय यात्रा चक्र यादें यूरोप की, यात्रा चक्र। अब जरूरी नहीं इसमें से जो चले गए वो ना पढ़े, वो उसे कल पढ़ लेंगे, बात वो नहीं है, मैं जेन्युइन बात कर रहा हूं। इससे मतलब ये आज वाली थोड़ी है, बहुत लोग सो गए होंगे, ग्रामीण अंचल के हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। यात्रा चक्र यादें यूरोप की, प्रभाकर द्विवेदी, छोड़ दीजिए इनको। प्रभाकर माचवे, हम्म प्रभाकर माचवे, गोरी नजरों में हम, गोरी तेरा गांव बड़ा प्यारा, गोरी नजरों में हम। निर्मल वर्मा, अगर हम बात करें निर्मल वर्मा, निर्मल वर्मा, चीड़ों पर चांदनी, क्या हो जाएगा भैया? चीड़ों पर चांदनी। निर्मल वर्मा, चीड़ों पर चांदनी, चीड़ों पर चांदनी, निर्मल वर्मा के है चीड़ों पर चांदनी। प्लीज देख लेना आप लोग इसमें, चीड़ों पर चांदनी। विष्णु प्रभाकर, विष्णु प्रभाकर का क्या है भैया? विष्णु प्रभाकर, हंसते निर्झर दहकती भट्ठी, हंसते निर्झर दहकती भट्ठी, हंसते निर्झर दहकती भट्ठी। ज्योतिपुंज हिमालय हम सफर मिलते रहें, ज्योतिपुंज हिमालय, ज्योतिपुंज हिमालय, हम सफर मिलते रहें, हम सफर मिलते रहें। हम्म अब हम लोग आते हैं दूसरे टॉपिक पे। इतनी बातें आपको समझ आई? हाँ है ना? एक बार फिर देख लीजिए ये ऑफर, इतना सस्ता कहीं मिलेगा नहीं। दो महीने है आपके पास, आपका एग्जाम लगभग होगा पंद्रह जून के आसपास, तो अभी आपका अप्रैल चल रहा है, मई और जून। आपको रिवीजन कोर्स भी फ्री मिलेगा, फर्स्ट पेपर भी मिलेगा, दर्पण टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, केवल छब्बीस सौ में, है ना। इतनी चीजें मिलेंगी। फीस है केवल, ये दो महीने का कोर्स है। अगर कोई हमारे साथ लंबे समय के लिए जुड़ना चाहता है तो आप देख सकते हैं हमने दो दिन के लिए फीस कम रखी, छत्तीस सौ में छह महीने, तिरपन सौ में एक साल। फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर दोनों, जिसमें टेस्ट सीरीज और क्रैश कोर्स फ्री है। NETJRF कॉम्बो छत्तीस सौ में केवल आठ सौ जोड़ दो, आपको tgt pgt का मिल जाएगा। तिरपन सौ में नौ सौ जोड़ दो, एक साल का tgt pgt मिल जाएगा। सबसे सस्ती फीस हमने रखी है जिससे हमारे साथ गरीब से गरीब बच्चे भी जुड़ सकें। बीपीएससी का सत्रह सौ में है, ओल्ड स्टूडेंट है तो और ऑफर मिल जाएगा, फोन कर लेना आप। D double S B T G T P G T आप देखिए, हिंदी साहित्य प्लस व्याकरण बाईस सौ है और कम है सत्रह सौ है ये, ठीक है। tgt pgt सभी राज्य सत्रह सौ छब्बीस सौ। और अब हिंदी में प्रथम, अब हम पढ़ने जा रहे हैं हिंदी में प्रथम, तो ये कल तक ऑफर है, जिसको ज्वाइन करना होगा कर लेना। अब हम लोग आते हैं हिंदी में प्रथम, अभी आपको जाना नहीं है, हम सफर मिलते रहे, कितना अच्छा लग रहा है। अब हिंदी में प्रथम पढ़ेंगे कौन कौन, प्रथम महिला कहानीकार, प्रथम उपन्यासकार, है ना। आज की रात हिंदी के नाम। तो चाय आ रही, चाय पी, तब तक आप लोग अपने डाउट पूछ लो, किसी कुछ पूछना हो डाउट पूछ लो, फिर चलते हैं। हाँ ये क्लास चलेगी अभी दो तीन घंटे चलेगी, अभी अभी तीन घंटे और चलनी चाहिए क्लास, है ना। तो बताइए, बताओ सीखा? हम्म बताओ, कोई और कुछ पूछना चाह रहा है? कोई कुछ डाउट पूछना हो पूछ लो, फिर हिंदी में प्रथम पे चलेंगे। खुश रहो, पास हो जाओ।
मधुशाला की दो पंक्ति। दे कन दे मुझको कंधा वो जिसके पगमग डगमग होते हो, और जलूं उस ठौर जहां पे कभी रही हो मधुशाला। अरे प्राण प्रिय तुम श्राद्ध करो तो मेरा तुम ऐसे करना, पीने वालों को बुलवा कर खुलवा देना मधुशाला। मुसलमान और हिंदू दो हैं एक मगर उनका प्याला, बैर बढ़ाते मंदिर मस्जिद मेल कराती मधुशाला। यही तो है ना, बताइए। हम्म हाँ, रोज साढ़े बारह बजे और रात नौ बजे फ्री क्लास। ठीक है जी। चाय आ गई, चाय पीते हैं फिर आगे बढ़ते हैं, तब तक मुझे बता दीजिए। साक्षी, आप उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश से हो ना? जाओ पानी भर के ले आओ। कोई कुछ पूछना चाह रहा तो बताओ, पांच मिनट ब्रेक है। हिंदी की प्रथम महिला कहानीकार, यही शुरू करेंगे। मेहदी बताइए। हम्म सुप्रिया क्या हाल चाल है? जल्दी से छह लोग कहाँ है, लाइक कर दो, जल्दी बताओ, जल्दी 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 जल्दी। अश्विनी कुमार, मनीषा, बरखा, अर्जुन विश्वकर्मा, पूजा, तवी हैप्पी सो, शिवम पांडे, के एम रजनी, दुलेश्वरी, चंद्रेश, साक्षी चौहान, है ना, दुर्गा प्रसाद गुप्ता, साहित्य प्रेमी, ललिता, नवीन चौबे, रितु क्या हाल चाल है?
ठीक है भाई, हम्म चलें अभी और मैटर है, बड़ा मैटर इसमें, बहुत बढ़िया बढ़िया मैटर है। जूही क्या हाल चाल है? नहीं आने वाले Seema. Full test, full test होगा इसी बार से, फुल टेस्ट इसी बार से होगा। हिंदी की प्रथम महिला कहानीकार, हिंदी की प्रथम महिला कहानीकार बताइए, हिंदी की प्रथम महिला कहानीकार अजीम। यही तो मेहनत है। रितु हमारी बहुत अच्छी स्टूडेंट हैं, रितु हमारी गोद ली हुई पुत्री हैं, दत्तक पुत्री। और जब रितु सिलेक्शन लेके आएंगी तो मैं उनको बहुत प्यारा गिफ्ट दूंगा। अभी आज ही बता देता हूं, मुझे खुद से ज्यादा विश्वास रितु के ऊपर है। अब आप ये मत बोल देना सर रितु ही क्यों, बाकी क्यों नहीं। इस समय मैं सिर्फ रितु की बात इसलिए कर रहा हूं कि tgt pgt में मेरे साथ बहुत सारे छात्र छात्रा आए, एग्जाम नहीं हो रहा है, कुछ लोग रिकॉर्डेड देखते हैं, कुछ इधर उधर हो जाते हैं, लेकिन रितु शुरू से लगी रही, वो बहुत सम्मान है ना। तो मेरे लिए समझ लो कि मेरी गोद ली हुई पुत्री के समान है। और मैं बहुत दिल से चाहता हूं जब इनका सिलेक्शन होगा तो मैं बेस्ट टी स्टूडेंट का अवार्ड इनको दूंगा। मतलब लाइफ में जो बेस्ट स्टूडेंट आते हैं ना, उसका मैं एक अवार्ड बनवाऊंगा लोगों को देने के लिए, तो उसमें जो अवार्ड है वो रितु को जाएगा, बाकी भी लोगों को मिलेगा, सबको थोड़ी मिलेगा वो, उसका क्राइटेरिया अलग है। मेरे जीवन के बहुत बेहतरीन छात्रों में से ऊषा भी है, पुरानी छात्र हैं, ऊषा है, साक्षी वगैरह हैं। हम्म तो अब आप आइए हिंदी की प्रथम महिला कहानीकार आप देखेंगे, बंग महिला जिनका नाम राजेंद्र बाला घोष है। बंग महिला जिनका नाम राजेंद्र बाला घोष है, बंग महिला, बंग महिला, इन्हीं का नाम राजेंद्र बाला घोष है। क्या है? राजेंद्र बाला घोष, राजेंद्र बाला घोष। प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम सभापति, प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम सभापति।
प्रेमचंद, प्रेमचंद 1936 लखनऊ हुआ था ना, प्रेमचंद। ये क्लास सभी लोग शेयर कर देना अगर अच्छी लग रही हो तो, पूरा करने के बाद अगर आप पूरी क्लास कर रहे हैं अच्छी लग रही हो तो हर जगह तक जरूर शेयर कर देना। हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास किसे कहा जाता है? हिंदी का, अंकिता त्रिपाठी। हिंदी का प्रथम परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास का, परीक्षा गुरु, परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास, है ना। हिंदी का प्रथम दलित उपन्यास, हिंदी का प्रथम दलित उपन्यास, हिंदी का प्रथम दलित उपन्यास छप्पर जयप्रकाश करदम, छप्पर जयप्रकाश करदम। हिंदी की प्रथम महिला उपन्यासकार, हिंदी की प्रथम महिला उपन्यासकार, हिंदी की प्रथम महिला उपन्यासकार साध्वी सती प्राण अबला, साध्वी सती प्राण अबला, क्या नाम है? साध्वी सती प्राण अबला। अब आप आगे बढ़िए। हिंदी की प्रथम आत्मकथा, हिंदी की प्रथम आत्मकथा, हिंदी की प्रथम आत्मकथा, हिंदी की प्रथम अर्ध कथानक बनारसी दास का, अर्ध कथानक बनारसी दास का, अर्ध कथानक बनारसी दास का, अर्ध कथानक बनारसी दास। हिंदी का प्रथम जीवनी ग्रंथ, हिंदी का प्रथम जीवनी ग्रंथ, नीतू वर्मा ठीक है नीतू, हिंदी का प्रथम जीवनी ग्रंथ भक्तमाल नाभादास की। क्या है? भक्तमाल है नाभादास की, सोलहवीं सत्रहवीं। भक्तमाल है नाभादास की सोलहवीं सत्रहवीं सदी में। नाभादास की भक्तमाल है सोलहवीं शताब्दी, सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में, एकदम स्टार्ट में, शुरुआत में, ठीक है। हम्म बताओ, देखता हूं मेरे साथ कौन कौन टिकता है सारी रात। हिंदी का प्रथम मानक जीवनी, हिंदी की प्रथम मानक जीवनी ग्रंथ कलम का सिपाही, मानक जीवनी हिंदी की प्रथम, ये जीवनी ग्रंथ है लेकिन मतलब एक आभास एकदम सिस्टमेटिक नहीं है। हिंदी की प्रथम मानक जीवनी ग्रंथ तो कलम का सिपाही किसका है? प्रेमचंद का ना। कलम का सिपाही प्रेमचंद के ऊपर है, लिखा किसने? अमृत राय ने। कलम का सिपाही किसने लिखा है? अमृत राय ने लिखा है। किसने लिखा है? अमृत राय ने लिखा है। किसने लिखा है? अमृत राय ने लिखा है। हिंदी की प्रथम यात्रा संस्मरण लंदन यात्रा श्रीमती हरदेवी। प्रथम यात्रा लंदन यात्रा, लंदन यात्रा किसने लिखा है? श्रीमती हरदेवी। क्या नाम है? श्रीमती हरदेवी, अठारह सौ तिरासी में। कब लिखा है? अठारह सौ तिरासी में। एप्लीकेशन पर एक मैराथन करूंगा फ्री। हिंदी का प्रथम यात्रा संस्मरण आपने लिख लिया। हिंदी का प्रथम रिपोर्ताज, हिंदी का प्रथम रिपोर्ताज, अगर आपसे पूछा जाएगा हिंदी का प्रथम रिपोर्ताज, रिपोर्ताज क्या होता है? रिपोर्ट की तरह होता है। जैसे रिपोर्ट लिखी जाती, रिपोर्ट दी जाती है ना, वैसे हिंदी में जो जानकारी दी जाती थी रोज युद्ध के समय में, विश्व युद्ध के समय में इसका इजाफ इजाफ हुआ था। मतलब लक्ष्मीपुरा शिवदान सिंह चौहान का, लक्ष्मीपुरा शिवदान सिंह चौहान, शिवदान सिंह चौहान।
हिंदी का प्रथम संस्मरण पद्म पराग, पद्म सिंह शर्मा का प्रथम संस्मरण है पद्म पराग। क्या है? पद्म पराग। पद्म पराग किसका है? पद्म सिंह शर्मा। पद्म सिंह शर्मा। हिंदी की प्रथम महिला, हिंदी की प्रथम महिला, हिंदी की प्रथम महिला आत्मकथा, हिंदी की प्रथम महिला नहीं, प्रथम महिला आत्मकथा, हिंदी की प्रथम महिला आत्मकथा है। हिंदी की प्रथम महिला आत्मकथा, हिंदी की प्रथम महिला आत्मकथा दोहरा अभिशाप, कौशल्या वाला दोहरा अभिशाप। आत्मकथाकार दोहरा अभिशाप, कौशल्या का ना, दोहरा अभिशाप कौशल्या वैसंत्री का। महिला आत्मकथा दोहरा अभिशाप कौशल्या वैसंत्री, ठीक है जी। उसके बाद हम लोग और आगे बढ़ेंगे तो हिंदी की प्रथम दलित महिला आत्मकथा, अगर आपसे पूछा जाए प्रथम दलित महिला आत्मकथा तो क्या बताओगे? हम्म, वो मैंने गलत लिख दिया क्या? हिंदी की प्रथम महिला आत्मकथा मेरी जीवन यात्रा, हाँ ये तो दलित आएगा। हिंदी की प्रथम महिला आत्मकथा मेरी जीवन यात्रा जानकी देवी बजाज की, जानकी देवी बजाज, मैं भूल गया, जानकी देवी बजाज की है। और वो कौन सी है? हाँ, हिंदी की प्रथम महिला, प्रथम महिला आत्मकथा जानकी देवी बजाज ना, मेरी जीवन यात्रा, मेरी जीवन यात्रा, मेरी जीवन यात्रा, मेरी जीवन यात्रा राहुल सांकृत्यायन का भी तो है। मेरी जीवन यात्रा जानकी देवी बजाज का है।
अगर और आगे बढ़ूं, हिंदी की प्रथम दलित महिला आत्मकथा, तो जहां दलित वहां दोहरा अभिशाप, कौशल्या वैसंतरी का दोहरा अभिशाप, वहां आएगा दोहरा अभिशाप, दोहरा अभिशाप, कौशल्या वैसंतरी। ठीक है। हिंदी की प्रथम लघु पत्रिका, हिंदी की प्रथम लघु पत्रिका, हिंदी की प्रथम लघु पत्रिका कवि वचन सुधा है, है ना, भारतेंदु की। हिंदी की प्रथम लघु पत्रिका कवि वचन सुधा, कवि वचन सुधा से प्रश्न आता है, कवि वचन सुधा, है ना, कवि वचन सुधा है किसकी? भारतेंदु की है। और इसका प्रकाशन वर्ष क्या? अठारह सौ अड़सठ। कवि वचन सुधा का प्रकाशन वर्ष कब है? हम्म साक्षी चौहान, रजनी, हम बात करते हैं हिंदी का प्रथम साप्ताहिक पत्र, उदंत मार्तंड, पंडित जुगल किशोर। उदंत मार्तंड, उदंत मार्तंड, पंडित जुगल किशोर, पंडित जुगल किशोर, पंडित जुगल किशोर। हिंदी का प्रथम दैनिक पत्र, हिंदी का प्रथम दैनिक पत्र समाचार सुधा, ये दैनिक है, समाचार सुधा वर्षण। क्या हो जाएगा? समाचार सुधा वर्षण, समाचार सुधा वर्षण, श्याम सुंदर सेन का। किसका है? श्याम सुंदर सेन या श्याम सुंदर दास? श्याम सुंदर क्या सेन या दास? जो श्याम सुंदर सेन का है। हम्म उसके बाद हिंदी की प्रथम महिला संपादक, हिंदी की प्रथम महिला हेमंत कुमारी चौधरी हैं। इसको नहीं भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ दो इसे। अब आप आइए हिंदी में सर्वप्रथम बाल पत्रिका। अगर आपसे पूछी जाए हिंदी में सर्वप्रथम बाल पत्रिका, ये भी नहीं पूछी जाती है। हम्म वैसे बाल दर्पण है लेकिन नहीं पूछी जाती है, इसे भी काट दीजिए। महिलाओं की प्रथम मासिक पत्रिका भारतेंदु ने लिखी थी बाला बोधनी, भारतेंदु ने लिखी थी बाला बोधनी।
बाला बोधनी भारतेंदु ने लिखी थी। हिंदी में बालिकाओं की सर्वप्रथम पत्रिका कौन थी? हिंदी में बालिकाओं की, इसे भी छोड़ दीजिए आप। बच्चों का प्रथम अखबार, इसे भी छोड़ दीजिए आप। हिंदी का प्रथम बाल साहित्य, हिंदी का प्रथम बाल साहित्यकार वैसे श्रीधर हैं, श्रीधर हैं। श्रीधर का नाम आपने सुना है कि नहीं? अच्छा ये बताइए, हिंदी का प्रथम हास्य व्यंग प्रधान पत्र, हिंदी का प्रथम हास्य व्यंग प्रधान परीक्षा गुरु उपन्यास है मतवाला, है ना, निराला है ना, हिंदी का प्रथम हास्य व्यंग। मतवाला का नाम सुने हो? मतवाला, जिसका संपादन कौन करते थे? निराला, है ना। जर्नलिस्ट के लिए सर्वप्रथम पत्रकार शब्द का प्रयोग माखनलाल चतुर्वेदी ने किया था। जर्नलिस्ट के लिए पत्रकार का सर्वप्रथम प्रयोग माखनलाल चतुर्वेदी ने किया था। किसने किया था? माखनलाल चतुर्वेदी ने। चार वेद पढ़े थे ये माखनलाल चतुर्वेदी। भारत में पत्रकारों का प्रथम संगठन, भारत में पत्रकारों का प्रथम संगठन, छोड़ दीजिए आप। वैसे हिंदी उद्धारणी सभा लिख लीजिए, हिंदी उद्धारणी सभा, हिंदी उद्धारणी सभा। आगे देखिए, सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक कौन थे? अब बताइए, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आपके लिए, देखो बच्चे घटते चले जा रहे हैं ना। हम्म, रागीर, उषा, कि मेरे नैना सावन भादो, फिर भी मेरा मन प्यासा। सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक बाबू श्याम सुंदर दास, बहुत बढ़िया, बाबू श्याम सुंदर दास। अच्छा, हिंदी आलोचना की प्रथम पुस्तक, हिंदी आलोचना की प्रथम पुस्तक, हिंदी आलोचना की प्रथम पुस्तक, हिंदी आलोचना की प्रथम पुस्तक समालोचना समुच्चय, समालोचना समुच्चय महावीर का, समालोचना समुच्चय महावीर प्रसाद की है ये। हिंदी में प्रथम तुलनात्मक आलोचना अगर आपसे पूछी जाए तो हिंदी में, सर मैं लास्ट तक रहूंगी, हिंदी वाणी, हिंदी वाणी नाम से कौन है, नाम बताइए अपना। हिंदी में बिहारी और सादी, पद्म सिंह शर्मा की, बिहारी और सादी, बिहारी और सादी। हिंदी नाटक का प्रथम सैद्धांतिक ग्रंथ, हिंदी नाटक का प्रथम सैद्धांतिक ग्रंथ नहीं पूछा जाता। रूपक रहस्य लिख लीजिए, पूछा नहीं जाता वैसे। रूपक रहस्य किसका है ये? हिंदी नाटक का प्रथम सैद्धांतिक ग्रंथ श्याम सुंदर दास का। किसका है? श्याम सुंदर दास। हिंदी के प्रथम मार्क्सवादी आलोचक, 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 हिंदी के प्रथम मार्क्सवादी आलोचक डॉक्टर शिवदान सिंह चौहान। ठीक है अंकुल, आप फोन कर लेना, है ना। चलिए आज की मैराथन मैं इतना कर देता हूं, लेकिन इसका वो मत उठाना। अगर कोई दिव्यांग है और उसे दिक्कत है, थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा छूट मैं अपने तरफ दे दूंगा, फोन कर लेना आप, है ना, ठीक है। तो जितना हो सकेगा मैक्सिमम ये फ़ोन कर लेना इस पर 79828 66640 या 9310 25 84 32। अगर आप दिव्यांग हैं या कोई विडो है या कोई अति गरीब है जिसका कोई सहारा नहीं है। प्लीज हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं, ये लालच मत करना, है ना। अभी बंद कहाँ हो रहा है, मतलब सब लोग मत करना, फिर वो नहीं मिल पाएगा। सब करोगे तो मिल ही नहीं पाएगा। अगर जरूरतमंद करोगे तभी तो वो जिसके लिए है उसी के लिए छोड़ दो। दिव्यांग, विधवा, बहुत गरीब आदमी है जिसका कोई आगे पीछे नहीं है या नहीं कर सकता, उसके लिए, है ना। तो प्लीज सब लोग मत करना, प्लीज ऐसा मत करना, फिर वो मुझे बहुत दिक्कत हो जाएगी। हिंदी के प्रथम मार्क्सवादी आलोचक अगर मैं बात करूं तो आप देखो कि डॉक्टर शिवदान सिंह चौहान, अभी बंद कहाँ है? Doctor Shivdan Singh Chauhan, doctor Shivdan Singh Chauhan, doctor Shivdan Singh Chauhan है, ठीक है। हिंदी के प्रथम व्याकरण, तो पढ़ाई तो हम्म बताओ, हिंदी के प्रथम व्याकरणकार कौन है? जे जे केटलर, हिंदुस्तानी ग्रामर डच भाषा में, J J Ketelaar, J J Ketelaar Dutch भाषा में, किसमें लिखा था? डच भाषा में, है ना। हिंदी भाषा में हिंदी का प्रथम व्याकरण अगर आपसे पूछा जाए, हाँ, हिंदी भाषा में हिंदी का, हिंदी भाषा में हिंदी का, हिंदी भाषा का व्याकरण, हम्म बताओ, हिंदी भाषा का व्याकरण, पादरी वाला ना, हिंदी भाषा का व्याकरण, हिंदी भाषा का व्याकरण, हिंदी का प्रथम भारतीय व्याकरण, हिंदी का प्रथम भारतीय व्याकरण बताओ, हिंदी का प्रथम भारतीय, पंडित श्रीलाल का भाषा चंद्रोदय, भाषा चंद्रोदय, भाषा चंद्रोदय, पंडित श्रीलाल का, पंडित श्रीलाल का भाषा चंद्रोदय। केटलर भी हैं, हिंदी भाषा का प्रथम वैज्ञानिक इतिहास ग्रंथ, हिंदी भाषा का प्रथम वैज्ञानिक इतिहास ग्रंथ, हिंदी भाषा का इतिहास डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा। हिंदी भाषा का इतिहास, हिंदी भाषा का इतिहास, हिंदी भाषा का इतिहास doctor Dhirendra Verma, doctor Dhirendra Verma, doctor Dhirendra Verma. यानी हिंदी भाषा का प्रथम वैज्ञानिक इतिहास, हिंदी भाषा के इतिहास डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा। बहुत बढ़िया, ठीक है। अब आप आगे बढ़िए। जिनको भी एडमिशन लेना है, रामनवमी तक ऑफर है, कल तक, तो आप लोग इस पे NETJRF tgt pgt का बैच ले सकते हो, है ना। केवल 2600 में NETJRF के एग्जाम तक है, जिसमें टेस्ट सीरीज फ्री है, रिवीजन कोर्स अलग से आएगा फ्री है, फुल कोर्स मिल जाएगा आपको। 3600 में छः महीने, तिरपन सौ में एक साल। अगर NETJRF tgt pgt दोनों तो चौवालीस सौ में छः महीने और बासठ सौ में एक साल। अगर tgt pgt सत्रह सौ में छः महीने, छब्बीस सौ में एक साल। ये सब ऑफर सत्रह सौ में आपको बीपीएससी मिल जाएगा। बात करते हैं राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष। राजभाषा आयोग के प्रथम बाबा साहब बाला साहेब गंगाधर खेर, बीजी खेर, है ना, बाला साहेब गंगाधर खेर, बाला साहेब गंगाधर खेर, बीजी खेर जिसको बोलते हैं, राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष। राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष जो थे, कल हो गया, हाँ आज तक। हिंदी साहित्य परिषद के पुरुषोत्तम दास टंडन, हिंदी साहित्य परिषद, अभी मैं याद कराता हूं, रुक जाओ। पुरुषोत्तम दास टंडन, पुरुषोत्तम दास टंडन। देखो राजभाषा आयोग के तो बाला साहब खेर और हिंदी साहित्य परिषद परिषद टंडन, हम्म परिषद टंडन और राजभाषा आयोग बाल बाला साहब गंगाधर खेर। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के प्रथम अध्यक्ष, राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के प्रथम इब्राहिम अलकाजी, इब्राहिम अलकाजी, इब्राहिम अलकाजी। ये कौन है? नाट्य विद्यालय के प्रथम अध्यक्ष हैं, नाट्य विद्यालय के प्रथम अध्यक्ष इब्राहिम अलकाजी, ठीक है।
हिंदी का अध्यापन आरंभ करने वाला प्रथम विश्वविद्यालय कलकत्ता विश्वविद्यालय, फोर्ट विलियम। हिंदी का अध्यापन फोर्ट विलियम, ये जो फोर्ट विलियम था ना अठारह सौ वाला, वही है कलकत्ता वाला Fort William, Fort William college. बताइए। हम्म, अच्छा लग रहा है ना, बढ़िया मैटर है, सिलेक्टेड मैटर है ना। तो अगर ये क्लास अच्छी लगी हो तो जरूर शेयर कर देना। हिंदी माध्यम से संपूर्ण शिक्षा देने वाली देश की प्रथम संस्था हिंदी माध्यम, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हरिद्वार, गुरुकुल कांगड़ी विद्यालय विश्वविद्यालय, गुरुकुल, गुरुकुल कांगड़ी हरिद्वार, ठीक है। गुरुकुल कांगड़ी आपका हो जाएगा हरिद्वार, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हरिद्वार। सुप्रिया क्या हालचाल है? काशी हिंदू विश्वविद्यालय के प्रथम हिंदी विभाग अध्यक्ष कौन थे? यानी जो बीएचयू है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, इसके प्रथम हिंदी श्याम सुंदर दास थे। कौन थे? श्याम सुंदर दास। कौन थे? श्याम सुंदर दास। श्याम, एक बात आपको और बता देता हूँ, देखिए मैं सिर्फ एक टीचर ही नहीं हूँ, मैं आपका एक बेहतर गाइड हूँ। मैंने वो झेला हुआ है, है ना। कम पैसे में कोर्स है, सभी लोग ज्वाइन कर लेना, जितने लोग आप देख रहे हैं जरूर ज्वाइन कर लेना। इससे मेरी कमाई नहीं बढ़ेगी, इससे आपका भला भी होगा। टीचर केवल आपको पढ़ाएगा, मैं आपको प्रैक्टिस भी कराऊंगा, ढंग से प्रैक्टिस कराऊंगा, रिवीजन भी कराऊंगा, क्योंकि मुझे पता है कि सिलेक्शन होगा कैसे। इसलिए आप लोग मेरे ऊपर विश्वास करना, जो मैं करा रहा हूँ उसे साथ के साथ याद करना, तैयारी करना, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, कोई डाउट कहीं से नहीं है। इस बात को आप लोग समझ लेना। मैं आज भी टीचर हूँ, लेकिन विद्यार्थी की तरह जीवन जीता हूँ, क्योंकि मैंने वो दर्द झेला हुआ है। मैं भी जानता हूँ पैसे नहीं होते सबके पास। जब बुक खरीदने जाता था तो सोचता था कम पैसे मिल जाए, फॉर्म भरने जाता था, है ना। वो मैं जानता हूँ, मैं कोई बहुत अमीर थोड़ी हूँ, मैं भी गरीब परिवार से ही रहा हूँ, तो मैं उस दर्द को जानता हूँ, इसलिए मैं कोई ऐसी वैसी चीज़ नहीं करता। मतलब अभी देखो, इसके पहले मैं जहाँ था वहां पे मैंने हिंदी में कितनी मेहनत की, फिर मैं अपने पाया मेहनत किया। बीच में कुछ दिन मैंने कम मेहनत की क्योंकि शादी थी, शादी थी। अब शादी इतना बड़ा कार्यक्रम होता था, सारी जिम्मेदारी मेरे ऊपर, पिताजी मेरे हैं नहीं, 2002 में एक्सपायर हो गए थे, माता जी हैं, तो वो सब सारी चीजें, हम्म, तो वो बहुत सारी चीजें साथ चल। लेकिन अब मैं दिन रात मेहनत करूंगा, कोशिश करूंगा हफ्ते में एक दिन, हम्म, कोशिश करूंगा हफ्ते में एक दिन जो है आपको सैटरडे वगैरह रात में क्लास कराऊं, पूरा रिवीजन करा दूं। अब यही करूंगा, सैटरडे को दिन में आपका ऐप पर टेस्ट होगा, रात में हम लोग कोशिश करेंगे कि शनिवार को रात को एक लंबी मैराथन ले पूरा रिवीजन करें, है ना। हम्म, ठीक है। तो बाकी अगर कोई क्लास में दिक्कत हो तो आप मुझसे बताइए। आपने ले लिया, बैच ले लिया, इससे हमारा आपका ताल्लुकात खत्म नहीं हो गया। आप मुझसे मांगिए, सर जी ये करना है, सर जी वो करना है, सर ये नहीं हुआ वो नहीं, मुझसे झगड़ा करिए, मुझसे कह के कराइए, मैं कभी किसी को मना नहीं करता हूं। तो जहां भी दिक्कत हो, वीक हो, आप मुझे फोन करिए, मुझसे संवाद करिए, मुझसे कम्युनिकेट करिए, मुझसे पूछिए, मैं आपको बताऊंगा, मैं आपको समझाऊंगा, है ना। क्योंकि जब आप सफल होंगे, जब आपके घर वाले खुश होंगे, आप खुश होंगे, तो वही सच्ची जो दिल का स्नेह, दिल की दुआ है ना, वो मुझे चाहिए, है ना। हम्म, हाँ, यूनिट वाइज बताकर बिल्कुल। अभी क्या है कि आप सभी लोग जानते हैं, तलवीर सर वगैरह से भी जुड़े हैं, हमसे भी जुड़े हैं, एप्लीकेशन पे जानते हैं। एप्लीकेशन नया है, उसमें कुछ टेक्निकल दिक्कत चल रही थी, तो उसको हम लोग समझ रहे हैं, धीरे धीरे सही हो रहा है, धीरे धीरे चीजें आगे बढ़ रही हैं। तो अब हम लोग बहुत अच्छे से करेंगे। टेस्ट सीरीज अभी मैं ट्रायल कर रहा था, है ना। अब देखो आपको कितना मजा आएगा, आप फटाफट टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लोगे, फटाफट टेस्ट सीरीज दे दोगे, उसका आंसर दे दिया, उसमें कुछ गलती हो रही है, वो गलती होगी नहीं। वो गलती पता क्यों हो रही है, एक तो कुछ टाइपिंग में है, कुछ लगवाने में दिक्कत हो जा रही है, तो उसके लिए मैं पूरा इंतजाम कर लिया हूं। आपसे मैं वादा करता हूं एक परसेंट एरर नहीं होगा। और मैं बुक लेके आ रहा हूं आपके लिए, प्रैक्टिस सेट की बुक आ रही है, मॉडल पेपर की बुक आ रही है, पीवाई की बुक आ रही है। आप चिंता थोड़ी चिंता मत करिए आप। हम्म। उसके बाद आप देखो, हिंदी में प्रथम डी लिट उपाधि प्राप्त करता, हम्म, हिंदी में प्रथम डी लिट उपाधि प्राप्त करता doctor Pitambar Dutt Barthwal, doctor Pitambar Dutt Barthwal, doctor Pitambar Dutt Barthwal, Pitambar Dutt है, डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल।
नागरी प्रचारी सभा के प्रथम सभापति कौन थे? सुप्रिया हो जाएगा सेट हंड्रेड परसेंट। अगर मैं बात करूं कि नागरी प्रचारी सभा, बाबू राधा कृष्ण दास। कौन है? बाबू राधा कृष्ण दास। नागरी लिपि सुधार समिति के प्रथम सभापति कौन है? नागरी लिपि सुधार समिति के प्रथम सभापति, नागरी लिपि सुधार समिति के प्रथम सभापति महात्मा गांधी। कौन है? महात्मा गांधी, है ना। नागरी प्रचारी सभा के बाबू राधा कृष्ण दास नागरी प्रचारी लिपि के प्रथम सभापति। ठीक है, ये जैसे मैं एक बार लिख रहा हूं, एक दो बार फिर रिवीजन करा दूंगा, आप इसका रिवीजन कर लेंगे, हो जाएगा, सही हो जाएगा। हाँ है ना। देवनागरी लिपि सुधार समिति के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देवनागरी लिपि सुधार समिति, देवनागरी लिपि सुधार समिति आचार्य नरेंद्र देव। देवनागरी लिपि सुधार समिति के आचार्य नरेंद्र देव, आचार्य नरेंद्र देव। ठीक, तो नागरी लिपि सुधार समिति के प्रथम अध्यक्ष कौन है? आचार्य नरेंद्र देव। अब देखो, आपको अगर दिक्कत हो रही हो तो ऐसे याद करिए कि नागरी प्रचारी सभा के प्रथम सभापति तो राधा कृष्ण दास, नागरी लिपि सुधार समिति महात्मा गांधी, और फिर देवनागरी लिपि सुधार समिति के प्रथम अध्यक्ष, और यहाँ क्या था? नागरी लिपि सुधार समिति के प्रथम सभापति महात्मा गांधी थे, और देवनागरी लिपि सुधार समिति के प्रथम अध्यक्ष आचार्य नरेंद्र देव थे। हिंदुस्तानी के स्थान पर हिंदी शब्द का प्रथम प्रयोक्ता गिलक्राइस्ट, जॉन गिलक्राइस्ट। अगला बताइए, चले भाई। हम्म, खड़ी बोली शब्द के प्रथम प्रयोक्ता कौन है? लल्लू लाल। कौन है भैया? लल्लू लाल। और प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन, प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन। अब आप आइए यहां से हम लोग आगे बढ़ते हैं। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन। अब विश्व हिंदी सम्मेलन सोना मना है, लेकिन सो गए लोग, सोना मना है इसे क्या, सो गए लोग। हम्म, सो गए ना। तो आप लोग मेहनत करने के लिए तैयार है ना? अभी मैं आपको क्षमा बताऊं, जब मैंने घर घर नोट्स लॉन्च किया था, आप सभी लोग जानते हैं, घर घर नोट्स लॉन्च किया था, उस समय मैं चार दिन लगातार काम किया था, सोया नहीं था। मतलब ऐसे काम किया, देखिए सुबह आठ बजे बैठ गया, कितना, सुबह आठ बजे, रात के चार बजे तक काम किया, तीन घंटे रेस्ट किया सात, फिर काम चालू किया सात बजे से। मतलब लगातार चार दिन में मुश्किल से नौ घंटे सोया था। चार दिन में नौ घंटे, नौ क्या बारह घंटे समझ लो, इतना सोया था बस। जब घर घर नोट्स फर्स्ट आया था, उसमें एरर हो गया था, फिर उसमें टाइम लगा था, बहुत लंबा, बहुत लंबे मेहनत हुई थी। तो मेहनत करने में मजा आता है, जब मेहनत का फल मिलने भी लगता है तो और अच्छा लगता है। ठीक है, हाँ, तो जा सोना मना है, पढ़ते रहो। ठीक है, चलिए। पहला सम्मेलन 10 से 14 जनवरी 1975 नागपुर में हुआ था। पहला कहाँ हुआ था? नागपुर में हुआ था। पहला कहाँ हुआ था? नागपुर में हुआ था। दूसरा सम्मेलन 1976 में हुआ था, वो कहाँ हुआ था? पोर्ट लुई मॉरिशस में, मॉरिशस में हुआ था। ये भी दे सकता है एनटीए, बहुत दुष्ट है। पोर्ट लुई मॉरिशस में।
हम्म पोर्ट लुई मॉरिशस। उसके बाद हम बात कर सकते हैं तीसरा, नई दिल्ली भारत में। तीसरा नई दिल्ली, नई दिल्ली कहाँ है? भारत। नई दिल्ली। नागपुर भी तो भारत ही है, नागपुर भी तो भारत ही है। हम्म चौथा अगर हम लोग देखेंगे, फोर्थ, चौथा, चौथा अगर हम लोग देखेंगे फोर्थ, तो पोर्ट लुई मॉरिशस, फिर Port Louis Mauritius, Port Louis Mauritius, ठीक है। तो पहला नागपुर, दूसरा पोर्ट लुई, तीसरा नई दिल्ली, फिर पोर्ट लुई। नापा नापा है ना, चार कर लो नापा नापा, क्या कर लो? नापा नापा, नापा नापा मतलब नागपुर पोर्ट लुई, नई दिल्ली पोर्ट लुई, नापा नापा, चार तो कर लो आप नापा नापा। फिर से देख लो, आर्यावर्त बैच एग्जाम तक है, यानी दो महीने, आपको 30 जून तक इसकी वैलिडिटी मिलेगी एग्जाम तक। इसमें क्या क्या है? फर्स्ट पेपर है, क्लास नोट्स है, फ्री टेस्ट सीरीज आपका दर्पण टेस्ट सीरीज मिलेगा, लाइव रिकॉर्डेड क्लासेस रिवीजन, मात्र 2600 में एग्जाम तक वैलिडिटी। और ये कल तक ऑफर है, आज तक। अगर आप पूरा लेना चाहते हो वैलिडिटी ज़्यादा तो 3600 में छः महीने, तिरपन सौ में एक साल, है ना। और अगर आप TGT pgt NETJRF दोनों लेना चाहते हो तो केवल आठ सौ रुपये ही पेमेंट लगेगा, नेट टीजीटी का भी मिल जाएगा, नौ सौ में एक साल नेट के साथ tgt pgt, कोई ज़्यादा पेमेंट नहीं है। अगर आप बीपीएससी ज्वाइन करना चाहते हो सत्रह सौ में छः महीने। अगर कोई और छात्र है, ओल्ड छात्र है तो फोन कर लेगा, उसका डिस्काउंट। ओल्ड का मतलब जिन्होंने राही पर बैच ले रखा है। डी ट्रिपल एस बी का सत्रह सौ में ही है, आपका छः महीने मिल जाएगा tgt pgt, ठीक है ना। और सभी राज्य का सत्रह सौ छब्बीस सौ, इससे सस्ता क्या मिलेगा। चौथा, पांचवा नापा नापा हो गया, पांचवा हो गया port of Spain, Trinidad, Trinidad, Trinidad. छठा कहाँ हुआ था? छठा, हम्म छठा कहाँ हुआ था? छठा लंदन में हुआ था ना। छठा कहाँ हुआ था? लंदन में। छठा कहाँ हुआ था भैया? लंदन में। सातवां कहाँ हुआ था?
सूरीनाम में। आठवां न्यूयॉर्क में, सातवां सूरीनाम में, आठवां न्यूयॉर्क में। इसको कैसे याद करोगे? नापा नापा इसका क्या था? हैं बताइए। टलसन, क्या इसका? टलसन। इसका क्या है? टलसन। इसका टलसन है ना। टलसन का मतलब त्रिनिदाद, ल का मतलब लंदन, सा मतलब सूरीनाम और न्यूयॉर्क। टलसन वो क्या है? नापा नापा है ना, नापा नापा यानी नागपुर पोर्ट लुई, नई दिल्ली पोर्ट लुई, नापा नापा टलसन। टलसन का मतलब त्रिनिदाद, लंदन, सूरीनाम, न्यूयॉर्क। आठवां, आठ हो गया। अब आप बढ़िए नौवां। नौवां कहाँ हुआ भैया? जोहान्सबर्ग में हुआ था। जोहान्सबर्ग नौवां हुआ था, जोहान्सबर्ग में हुआ था, जोहान्सबर्ग में हुआ था। जोहान्सबर्ग कहाँ पे है? दक्षिण अफ्रीका। जोहान्सबर्ग कहाँ है? दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका। ठीक है भैया। अगर हम दसवां की बात करें, टेंथ, दसवां, तो दसवां भोपाल। दसवां कहाँ है? दसवां है भोपाल। और ग्यारहवां अगर हम बात करें, क्या ग्यारहवां? ग्यारहवां पोर्ट लुई मॉरिशस। ग्यारहवां फिर पोर्ट लुई है ना, ग्यारहवां फिर पोर्ट लुई मॉरिशस। ग्यारहवां दो हजार अठारह, दो हजार तेईस में हुआ है बारहवां। बारहवां नाडी फिजी में हुआ है। बारहवां कहाँ हुआ है? नाडी। नाडी कहाँ है भैया? फिजी में। अब इसका देखो आप, है ना, जोभो पोना, जोभो पोना, जोभो पोना, जोभो पोना मतलब Johannesburg, Bhopal, Port Louis, Nadi. जोभो पोना पहला क्या है बताइए? हम्म, पहला मैंने क्या बताया? बताया मैंने यहां से बताया था, नापा नापा। क्या बताया था? नापा नापा। पहला नापा नापा बताया, चार नापा नापा, उसके बाद फिर चार नापा नापा हो गया ना, नापा नापा के बाद क्या हो गया? टलसन, नापा नापा टलसन, और लास्ट में फिर क्या है? जोमो, जोभोपोनो, जोभोपोना, लास्ट में जोभोपोना, लास्ट में क्या है? जोभोपोना। आप इसे याद कर लीजिए, जोभोपोना। तो नापा नापा नागपुर, Port Louis, New Delhi, Port Louis, Trinidad, London, Suriname और ना का क्या था? न्यूयॉर्क। जोभो, जोहान्सबर्ग, भोपाल, पो मतलब पोर्ट लुई, ना का मतलब बताइए, पोर्ट लुई, ना का मतलब नाडी। तो आप इसे याद कर लीजिए, नापा नापा टलसन जोभो पोना, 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 नापा नापा टलसन जोभो पोना। इतनी बार याद कर लो इसे, नापा नापा टलसन जोभो पोना, कि ये भूले ना। अब आ जाइए ज्ञानपीठ पुरस्कार, थोड़ी देर आपसे बातचीत कर लेता हूँ फिर। हम्म, बताइए, याद कर लोगे कि नहीं याद कर लोगे? नापा नापा टलसन जोभो पोना, नापा नापा टलसन जोभो पोना, बारह है बारह। नापा नापा टलसन जोभो पोना, नापा नापा टलसन जोभो पोना, लास्ट में ना मतलब नाड़ी। अच्छा लग रहा है ना, मैटर खूब बढ़िया है। नींद आ रही क्या करो अब भाई, जिसको नींद आ रही जाओ सो, मैं तो पढ़ाऊंगा ही। हाँ, नापा नापा टलसन जो भापोना, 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 जो भापोना, नापा नापा। याद कर लोगे ना? कल सुबह, आज भी डाल दूंगा रात में ही। हम्म? कुछ दो चार पंक्तियां गुनगुना दो, टुन्न पुन्न हो जाए क्या? हम्म। मेरे जिंदगी के भाग जब खुल जाएंगे, जब रिजल्ट आएंगे, रिजल्ट आएंगे मैं सबको बताऊंगा, गुरुजी के पास इंटरव्यू देने जाऊंगा, मेरे किस्मत के भाग तब खुल जाएंगे, रिजल्ट जब आएंगे।
पढ़ते रहने से रिजल्ट तब आएंगे, सोने सोने से कुछ नहीं याद, ना पटा पटल सन जो बापोना। चले भाई आगे बढ़े, और कोई कुछ कहना चाहता है, पूछना चाहता है तो बताओ। <clears throat> सर रिजल्ट आएगा शादी होगी। कुछ थोड़ी मोटी छोटी मोटी कहानी सुना देता हूँ। देखो <clears throat> हमारी एक स्टूडेंट थी, आप लोग इस पे इंटरव्यू जरूर देखना, जितने लोग नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इंटरव्यू जरूर देखना। इसमें हमारे ऐसे ऐसे छात्र हैं ना, मजा आ जाएगा, है ना। लेकिन सिलेक्शन के बाद लोग आलस कर जाते हैं। अभी कई स्टूडेंट हैं फिर पैसे बचाने लगते हैं, फिर जब सिलेक्शन वगैरह हो जाता है ना फिर वो आलस करने लगते हैं, पैसे बचा, सोचते चलूंगा वहां पे चलूंगी, पैसा लगेगा, आने जाने किराया लगेगा। हाँ तो अभी तो चलेगी, अभी दुलेश्वरी चलेगी। अच्छा नया मामला है। हाँ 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 हाँ। कुंदन कुमार यार थोड़ा विश्राम कर लेने दो भाई, चल रहा हूँ। हम्म। दिल द मामला है दिलवर, कुछ न जोर है इस दिल पर, है नया मामला। अब देखो ज्ञानपीठ पुरस्कार मैंने बताया था सुरामन, मैंने क्या बताया था? सुरामन। क्या बताया था? सुरामन। सुरामन का मतलब, और आठ दो आठ दो, आठ दो आठ दो दो, ये मैंने एक ट्रिक बताई थी। सु मतलब सुमित्रा नंदन पंत, रा मतलब रामधारी सिंह दिनकर, अ मतलब अज्ञेय, फिर महादेवी वर्मा और नरेश मेहता, महादेवी वर्मा और निर्मल वर्मा, है ना। सुरामन, नहीं नहीं नरेश मेहता ही है, नरेश मेहता, सुरामन, सुरा, सुरामन, आठ दो आठ दो दो, आठ दो आठ दो दो। अब सु मतलब सुमित्रा नंदन पंत उन्नीस सौ अड़सठ, रामधारी सिंह दिनकर उन्नीस सौ बहत्तर, अज्ञेय उन्नीस सौ अठहत्तर और सुरामन महादेवी वर्मा महादेवी वर्मा उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ बयासी और फिर नरेश मेहता उन्नीस सौ बानवे। और नक्सक, फिर क्या था? नक्सक। नक्सक का मतलब निर्मल वर्मा, कुंवर नारायण, श्रीलाल शुक्ल और केदारनाथ सिंह नक्सक। और कृष्णा सोबती 2017 में। सुरामन और नक्सक, ये ज्ञानपीठ पुरस्कार वाले हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार वाले कौन कौन है? सुरामन और नक्सक। एक बार लिखिए, सुरामन और नक्सक, सुरामन और नक्सक। क्या नक्सक ऐसे भी लिख सकते हो, नक्सक। सुरामन का मतलब सबसे पहले सुमित्रा नंदन पंत, क्या हो जाएगा? सुमित्रा नंदन पंत। फिर क्या हो जाएगा? रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर। फिर क्या हो जाएगा? अज्ञेय। फिर क्या हो जाएगा? महादेवी वर्मा। फिर क्या हो जाएगा? नरेश निर्मल वर्मा ना, क्या भैया, नरेश मेहता, ठीक तो है, नरेश मेहता। फिर नक्सक, नक्सक मतलब निर्मल वर्मा, निर्मल वर्मा। कक मतलब केदारनाथ सिंह, केदारनाथ सिंह। सक मतलब सम क्या हो, देखो न, नरेश मेहता, निर्मल वर्मा, कुंवर नारायण, श्रीलाल और केदारनाथ। निर्मल वर्मा, कुंवर नारायण, मैं भी भूलने लगा, निर्मल वर्मा, कुंवर नारायण है ना। देखो नक निर्मल वर्मा का मतलब कुंवर नारायण, सक मतलब श्रीलाल शुक्ल, श्रीलाल शुक्ल, और फिर का मतलब केदारनाथ सिंह। फिर क्या है? केदारनाथ सिंह। तो एक चीज और आप लोग ध्यान देना कि यहाँ पे क्या था, पहले रचना पर मिलता था। सुमित्रा नंदन पंत को किस पर मिला? चिदम्बरा पर मिला। सुमित्रा नंदन पंत को किस पर मिला? चिदम्बरा पर मिला उन्नीस सौ अड़सठ में। रामधारी सिंह दिनकर को किस पर मिला? रामधारी सिंह दिनकर को किस पर मिला बताइए? उर्वशी पर प्रबंध काव्य उन्नीस सौ इकसठ का है ना, उर्वशी उन्नीस सौ इकसठ की रचना है, इस पर मिला बहत्तर में, उर्वशी पर। अज्ञेय को किस पर मिला भैया? अज्ञेय को कितनी नाव में कितनी बार, कितनी नाव में कितनी बार, कितनी नाव में कितनी बार, कितनी नाव में कितनी बार। महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा की अगर मैं बात करूं तो यामा, महादेवी वर्मा क्या है? यामा। महादेवी वर्मा का क्या है भैया? यामा।
महादेवी वर्मा क्या है? यामा। उसके बाद फिर आप देखोगे ना, फिर बाद में क्या हुआ, संपूर्ण साहित्य पर मिलने लगा। किस पर मिलने लगा? संपूर्ण साहित्य पर। उसके बाद इन सबको संपूर्ण साहित्य पर मिला है। नरेश मेहता के बाद यहां तक इनको संपूर्ण साहित्य पर मिला है। किस पर मिला है? संपूर्ण साहित्य पर मिला है। अच्छा, श्रीलाल शुक्ल और अमरकांत दोनों को मिला था नक्शा को कृष्णा सोबती 2017 में, है ना। हाँ, इन उन्नीस सौ तिरासी से ये संपूर्ण साहित्य पर मिलने लगा। बताइए क्या कहते हैं आप? टाइपिंग मिस्टेक बहुत हो रहा है, देख लेना भैया कोई और मिस्टेक ना हो जाए। हम्म देख लेना, कहते हैं यही उम्र है, कर ले गलती से मिस्टेक, ऐसा मिस्टेक मत कर लेना घर वाले मार्ग भगा दें। अब देखो साहित्य अकादमी शुरू करें। साहित्य अकादमी, हम्म साहित्य अकादमी शुरू करें भैया। यही उम्र है कर ले अच्छे से पढ़ाई, यही उम्र है कर ले अच्छे से पढ़ाई। हाँ, रात में देर तक जगो तो भूख लगने लगती है। शर्मा नेहा, हम्म यही उम्र है कर ले। अच्छा वो भी हो गया, अरे बाप रे बाप। माखनलाल चतुर्वेदी को हिम तरंगड़ी पर मिला है। किस पर मिला है? हिम तरंगड़ी पर मिला है, हिम तरंगड़ी। वासुदेव शरण अग्रवाल, वासुदेव शरण अग्रवाल, पद्मावत संजीवनी व्याख्यान, इनको छोड़ दीजिए। आचार्य नरेंद्र देव, बुद्ध धर्म दर्शन, आचार्य नरेंद्र देव का बुद्ध धर्म दर्शन, ये डायरेक्ट भी पूछी जा सकती हैं। राहुल सांकृत्यायन को किस पर मिला है? राहुल, हाँ पीडीएफ आज ही रात में डाल दूंगा। राहुल सांकृत्यायन को मध्य एशिया का इतिहास, मध्य एशिया का इतिहास, मध्य एशिया का मध्य एशिया का इतिहास। रामधारी सिंह दिनकर को किस पर मिला भैया? रात में अगर मैं डाल लूंगा ना, मुझे आता तो नहीं है, अगर कोशिश करूंगा, अगर आ गया तो रात में ही डाल दूंगा। रामधारी सिंह दिनकर संस्कृति के चार अध्याय पर मिला है, सांस्कृतिक चार अध्याय। ये रचना वैसे भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, यहां से प्रश्न आना ही आना है। और अगर आपसे पूछा जाएगा पंत को कला और बूढ़ा चांद पर, पंत को चिदम्बरा पर ज्ञानपीठ, कला और बूढ़ा चांद पर साहित्य अकादमी, कला और बूढ़ा चांद पर, कला और बूढ़ा चांद पर, कला और बूढ़ा चांद पर। भगवती शरण वर्मा, भगवती शरण वर्मा भूले बिसरे चित्र उपन्यास है, भूले बिसरे चित्र उपन्यास है, भूले बिसरे चित्र क्या है? उपन्यास है, है ना। विधा भी पूछी जाएगी। सांस्कृतिक चार अध्याय निबंध है, कला और बूढ़ा चांद काव्य है। अमृत राय को कलम का सिपाही, अमृत राय को जो मिला है वो मिला है कलम का सिपाही, कलम का सिपाही। तो जो कलम का सिपाही है, हाँ वो क्या है? जीवनी है ना। कलम का सिपाही क्या है? जीवनी है। किसने लिखा है? अमृत राय ने लिखा है। किसने लिखा? अमृत राय, प्रेमचंद जी के बेटे हैं। अगर हम अज्ञेय की बात करें, कितनी नाव में कितनी बार पर इनको ज्ञानपीठ मिला है? आंगन के पार द्वार पर साहित्य अकादमी, आंगन के पार द्वार काव्य संग्रह है ना, क्या है? काव्य है ना। हम्म, आंगन के पार द्वार, ये रचनाएं भी पूछी जाएंगी, ठीक है। तो भगवती चरण वर्मा, भूले बिसरे चित्र, अमृत राय का कलम का सिपाही, अज्ञेय का आंगन के पार द्वार काव्य। सुन रहे हो नहीं सुन रहे हो?
इसके बाद आप और आगे बढ़िए। डॉक्टर नगेंद्र, अगर हम डॉक्टर नगेंद्र की बात करें, रस सिद्धांत है, समीक्षा है ये रस सिद्धांत, ये भी पूछा जाता है रस सिद्धांत है किसका, रस सिद्धांत ये समीक्षा है, है ना। और जैनेन्द्र कुमार का अगर आपसे पूछा जाए, सर थोड़ा फास्ट नहीं कुंदन यार, एक लिमिट होती है ना, मैं भी तो जग ही रहा हूँ ना, यहाँ से इस स्क्रीन के सामने बोर्ड पे तुरंत, है ना। हाँ वो सब बनाओ चाहे। अगर हम बात करें जैनेन्द्र कुमार, तो मुक्तिबोध इनका लघु उपन्यास है, मुक्तिबोध इनका लघु उपन्यास है। जैनेन्द्र कुमार का मुक्तिबोध कई बार पूछा गया है। मुक्तिबोध इनका लघु उपन्यास है, इनका क्या है, लघु उपन्यास है। अमृतलाल नागर, अमृतलाल नागर की बात करता हूं, किसकी बात, अमृतलाल नागर। नहीं फास्ट फिर दिक्कत, मैं लिख रहा हूं ना धीरे धीरे। तो अमृतलाल नागर की अगर मैं बात करूं तो अमृत और विष उपन्यास है, अमृत और विष, अमृत और विष, अमृत और विष ये क्या है, उपन्यास है। उसके बाद आप देखेंगे हरिवंश राय बच्चन, हरिवंश राय बच्चन को किस पर मिला है, दो चट्टाने इनका काव्य है, दो चट्टाने, दो चट्टाने इनका काव्य है। हरिवंश राय बच्चन का दो चट्टाने इनका क्या है, काव्य है, ठीक है। हम्म उसके बाद हम लोग काम करते हैं श्रीलाल शुक्ल। श्रीलाल शुक्ल तो राग दरबारी पर मिला है, राग दरबारी उपन्यास है। श्रीलाल शुक्ल को किस पर मिला है, राग दरबारी पर मिला है। राग दरबारी इनका क्या है, उपन्यास है, उन्नीस सौ अड़सठ का है ना, का उपन्यास है। रामविलास शर्मा की अगर मैं बात करूं, निराला की साहित्य साधना जीवनी है ये, निराला की साहित्य साधना, निराला की साहित्य साधना, निराला की साहित्य साधना ये जीवनी है।
है ना। निराला की साहित्य साधना इनकी जीवनी है। हाँ बिल्कुल आएगा सीमा, हंड्रेड परसेंट। नामवर सिंह अगर हम देखेंगे, कविता के नए प्रतिमान आलोचना। निराला की साहित्य साधना क्या है? जीवनी है ये, ये जीवनी है। निराला की साहित्य साधना जो है ये जीवनी है। नामवर सिंह की अगर मैं बात करूं, किसकी बात करूं? नामवर सिंह, कविता के नए प्रतिमान, कविता के नए प्रतिमान, कविता के नए प्रतिमान, ये क्या है? आलोचना है ना। कविता के नए प्रतिमान क्या है? आलोचना है ना, आलोचना ही तो है भैया। हम्म, कविता के नए प्रतिमान किसका? एक बार hindi by ram sir सब लोग टाइप कर दो, hindi by ram sir. चलिए जल्दी से, जिसको जिसको नींद आ रही हो, जिसको जिसको क्लास अच्छी लग रही, hindi by ram sir. हाँ हिंदी की क्लास रोज होती है। अच्छा, हम्म, उन्नीस सौ अड़सठ में प्रकाशन वर्ष है उसका, मतलब पुरस्कार मिलने की बात नहीं, उन्नीस सौ उनहत्तर में इनको पुरस्कार मिला, प्रकाशन वर्ष अड़सठ में ही है। तो भवानी प्रसाद मिश्र जो हैं, बुनी हुई रस्सी काव्य है इनका। हम्म, हजारी प्रसाद द्विवेदी का आलोक पर्व उन्नीस सौ बहत्तर का है ना, आलोक पर्व, ये इनका निबंध है। Hindi by Ram sir, Ram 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 sir, हैं, बुनी हुई रस्सी, टांगों में दर्द होने लगा है। हम्म, टाइपिंग मिस्टेक, अच्छा आगे बताओ अब इसमें। शिवमंगल सिंह सुमन, भीष्म साहनी, यशपाल, शमशेर। मैं एक बार सबके मैसेज देख लेता हूँ, फिर उठ के लिखूंगा। पुष्पा क्या हाल चाल है भाई? शिवमंगल सिंह सुमन को किस पर मिला है, और भीष्म साहनी को किस पर मिला है, यशपाल को किस पर मिला है? हाँ ललित निबंध है ना। शमशेर को, भारत भूषण अग्रवाल को किस पर मिला है? हम्म? जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। जहाँ सत्य अहिंसा और धर्म का पग पग लगता डेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। शिवमंगल सिंह सुमन को मिट्टी की बारात, शिवमंगल सिंह सुमन को जो मिला है वो मिट्टी की बारात पर मिला है। किस पर मिला है? मिट्टी की बारात। और भीष्म साहनी को किस पर मिला? मिट्टी की बारात है क्या? मिट्टी की बारात काव्य है, लिख लो यहाँ पे। विधा कौन सी है? तो मिट्टी की बारात जो है वो काव्य है। विधा अगर आपसे पूछी जाए तो काव्य। भीष्म साहनी, भीष्म साहनी तमस उपन्यास इनका। भीष्म साहनी का क्या है? तमस। और ये तमस इनका उपन्यास है। तमस क्या है? उपन्यास है। यशपाल पे अगर हम बात करें, यशपाल मेरी तेरी उसकी बात, यशपाल का क्या है? मेरी तेरी उसकी बात, मेरी तेरी उसकी बात, मेरी तेरी उसकी बात। ये विधा कौन सी है? मेरी तेरी उसकी बात उपन्यास है। अमृतसर आगे कहानी पठानों ने कौन से स्टेशन पर टिफिन बॉक्स खोला था? कौन से स्टेशन पर खोला था बताओ? खा ले बोती खा ले, अगर तू बोती नहीं था ता जनाना में चला जा, मैं किसी को नहीं बताएगा, खा ले बोती था ले मेरे साथ। मेरी तेरी उसकी बात, किसकी किसकी बात? उपन्यास है, यशपाल साहब का उपन्यास है ये। यशपाल साहब का क्या है? उपन्यास। शमशेर बहादुर सिंह की अगर मैं बात करूं, चुका भी नहीं हूं मैं काव्य, चुका भी नहीं हूं मैं, चुका भी नहीं हूं मैं। भारत भूषण अग्रवाल, ये भी काव्य है। चुका भी नहीं हूं काव्य है। चुका भी नहीं हूं क्या है? काव्य है। चुका भी नहीं हूं क्या है? काव्य है। उतना वह सूरज है, भारत भूषण अग्रवाल का उतना वह सूरज है। उतना वह क्या है? उतना वह सूरज है। भारत भूषण अग्रवाल अगर आप देखोगे उतना वह सूरज है। मेरी मिर्च मसाला बहन जी की बात, उतना वह सूरज है। <clears throat> अगर हम बात करें धूमिल, धूमिल को किस पर मिला था? रोटी और गोश्त ना। धूमिल कल सुनना मुझे, धूमिल का क्या है? कल सुनना मुझे। धूमिल का क्या है? कल सुनना मुझे। धूमिल क्या है? कल सुनना मुझे। ये क्या है? ये भी काव्य है, ये भी काव्य है। कृष्णा सोबती का क्या है? जिंदगी नामा, ये भी काव्य है। कृष्णा सोबती की अगर बात करें तो जिंदगी नामा, कृष्णा सोबती का क्या है? जिंदगी नामा। सत्याराही, जिंदगी नामा उपन्यास है, या जिंदा रुख उपन्यास है। ठीक है। अगर हम बात करें त्रिलोचन की, किसकी बात करें? त्रिलोचन। ताप के ताए हुए दिन, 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 ये किसका है? त्रिलोचन। दिगंत, अपना अपना आकाश, ताप के ताए हुए दिन। हाथ लिखते लिखते मेरा भी कंधा फंदा दर्द कर रहा है। तो ताप के ताए हुए दिन जो है वो काव्य संग्रह है। त्रिलोचन का क्या है? काव्य संग्रह। हरिशंकर परसाई, विकलांग श्रद्धा का दौर व्यंग है। विकलांग श्रद्धा का दौर, विकलांग श्रद्धा का दौर, और आप लोग दो चार हज़ार छः हज़ार मत बचाया करिए अपने सिलेक्शन के लिए। मेरे पास ही नहीं मैं बात कर रहा हूँ, अगर आपको जो टीचर अच्छा लगे आप कोर्स ले लिया करो। एक आध साल कोर्स लेके पढ़ोगे ना तो पढ़ना खुद से ही है। हाँ बिल्कुल मिल सकते हो, है ना। आप फ़ोन कर लेना आने से पहले, शालीमार बाग में ही मैं रहता हूँ, है ना। हम्म हम्म। विमी क्या हाल चाल है? तो विकलांग श्रद्धा का दौर निबंध है ना, बताओ। व्यंग है, हैं, व्यंगात्मक निबंध, व्यंग। अगर मैं बात करूं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, खूंटियों पर टंगे लोग, खूंटियों पर टंगे लोग, खूंटियों पर टंगे लोग, खूंटियों पर टंगे लोग क्या है? काव्य संग्रह, काव्य है ये। रघुवीर सहाय का लोग भूल गए हैं, ये भी काव्य है। लोग क्या कर गए हैं? लोग भूल गए हैं, ये भी काव्य है और ये भी काव्य है, ठीक है। निर्मल वर्मा, निर्मल वर्मा की अगर मैं बात करूं, कौवे और काला पानी कहानी संग्रह है। कौवे और काला पानी, कौवे और काला पानी, कौवे और काला पानी क्या है? संग्रह, कहानी संग्रह है, कहानी संग्रह क्या है? कहानी संग्रह। हम्म, हंसो हंसो जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं। केदारनाथ अग्रवाल, अपूर्वा इनकी काव्य है। केदारनाथ अग्रवाल की अपूर्वा क्या है? काव्य है। क्या है? काव्य है। किसे भूल गए लोग? हम्म, लोग किसे भूल गए हैं? काऊ और काला पानी। अगर हम बात करें केदारनाथ अग्रवाल अपूर्वा, श्रीकांत वर्मा मगध, श्रीकांत वर्मा का मगध है, मगध, मगध भी काव्य है, मगध है और मगध भी क्या है? काव्य है। मगध भी क्या है? काव्य है। नरेश मेहता, नरेश मेहता अरण्य, अरण्य भी काव्य है। नरेश मेहता का अरण्य, अरण्य भी काव्य है। क्या सुबह उठ के नहीं हो पाएगा क्षमा? सुबह क्लास भी है ना, बताइए। और अगर मैं बात करूं केदारनाथ सिंह, अकाल में सारस काव्य है। अकाल में सारस, अकाल में सारस, अकाल में सारस क्या है? ये भी काव्य है। शिव प्रसाद सिंह, अगर हम बात करें शिव प्रसाद सिंह, नीला चांद उपन्यास, शिव प्रसाद सिंह का नीला चांद उपन्यास है। नीला चांद क्या है? उपन्यास है। गिरजा कुमार माथुर, अगर हम बात करें गिरजा कुमार माथुर, मैं वक्त के सामने हूं। गिरजा कुमार माथुर जो है, मैं वक्त के सामने हूं, मैं वक्त के सामने हूं, ये भी काव्य है। गिरिराज किशोर, ढाई घर उपन्यास, ढाई घर, ढाई घर उपन्यास है ये। ढाई घर गिरिराज कुमार किशोर का है उपन्यास, ढाई घर उपन्यास। क्या दुलेश्वरी? हाँ क्लास तो है सुबह, मैं एक बार देख लेता हूँ शेड्यूल लगा है कि नहीं लगा है।
हाँ दस बजे से लगी क्लास, दस बजे है, ग्यारह बजे नहीं दिख रही है, लगी है क्लास, क्लास लगी है दस बजे, नौ बजे नहीं दस बजे, हाँ ठीक है ना, दस बजे से है। उसके बाद आप और आगे बढ़िए, शिवप्रसाद सिंह, अगर हम बात करें शिवप्रसाद सिंह की, नीला चांद उपन्यास है। नीला चांद क्या है भैया? नीला चांद, नीला चांद क्या है? उपन्यास है। क्या है? उपन्यास। गिरजा कुमार माथुर, गिरजा कुमार माथुर, गिरजा कुमार माथुर, मैं वक्त के सामने हूँ काव्य, नहीं तो हो गया ना शिवप्रसाद नीला चांद, फिर आ गया क्या वही शिवप्रसाद का नीला चांद? हम्म गिरजा कुमार माथुर का हमने क्या लिखा? मैं वक्त के सामने हूं ना। गिरिराज किशोर। विष्णु प्रभाकर क्या है? अर्धनारीश्वर उपन्यास। विष्णु प्रभाकर का अर्धनारीश्वर, अर्धनारीश्वर उपन्यास है। ये जो अर्धनारीश्वर है ना, ये उपन्यास है विष्णु प्रभाकर का। निबंध किसका है? दिनकर का। और अशोक वाजपेयी का क्या है? अशोक वाजपेयी, अशोक वाजपेयी कहीं नहीं वहीं काव्य है। कहीं नहीं वहीं, कहीं नहीं वहीं, अभी तो यही था किधर गया जी, कहीं नहीं वहीं, ठीक है, अशोक वाजपेयी का कहीं नहीं वहीं। कुंवर नारायण का कोई दूसरा नहीं। हेलो फ्रेंड, सॉरी मैं शादी अटेंड कर रही हूँ। अच्छा, कुंवर नारायण का कोई दूसरा नहीं, कुंवर नारायण को मिला है कोई दूसरा नहीं, कोई दूसरा नहीं, कोई दूसरा नहीं काव्य है ये, कोई दूसरा नहीं काव्य है। सुरेंद्र वर्मा, हम बात करते हैं सुरेंद्र वर्मा की, मुझे चांद चाहिए। सुरेंद्र वर्मा का क्या है? मुझे चांद चाहिए। मुझे क्या चाहिए? मुझे चांद चाहिए। मुझे क्या चाहिए? चांद चाहिए। लीलाधर जगूड़ी, अनुभव के आकाश में। मुझे चांद चाहिए उपन्यास है। मुझे चांद चाहिए क्या है? उपन्यास है। और नीला चांद शिव प्रसाद का है। लीलाधर जगूड़ी, अगर मैं बात करूं लीलाधर जगूड़ी, अनुभव के आकाश में चांद, अनुभव के आकाश में चांद, अनुभव के आकाश में चांद। अरुण कमल, अरुण कमल क्या है? नए इलाके में काव्य है। अरुण कमल का भी नए इलाके में, नए इलाके में है ना, नए इलाके में, ये भी काव्य है। अनुभव के आकाश में चांद, ये भी काव्य है। ओ जी ए जी ए जी ओ जी सब कुछ नहीं, सफल हो तो ए जी ओ जी ठीक है, नहीं सफल हो तो ए जी ओ जी कुछ कोई मतलब नहीं, जो भी है वो आपकी सफलता ही है। विनोद कुमार शुक्ल, दीवार में एक खिड़की रहती थी, उपन्यास है। दीवार में एक खिड़की रहती थी, दीवार में एक खिड़की रहती थी, दीवार में एक खिड़की रहती थी। ए जी ओ जी मैं जो कहूँ जी उसको सुनो जी, माय नेम इज लखन सजनों का सजन। आ, सफल आदमी रहे तो सब अच्छा लगता है ना, सफल नहीं रहता तो। दीवार में खिड़की रहती थी, मेरे सामने वाले खिड़की पे।
हम्म? लो जी सुनो जी, मैं हूँ मन मौजी, my name is Lakhan, सजनों का सजन। हम्म? दीवार में खिड़की रहती थी, मेरे सामने वाली खिड़की पे। मंगलेश डबराल का क्या भैया? हम्म मंगलेश डबराल, मंगलेश डबराल क्या हो? हम जो देखते हैं, मंगलेश डबराल का क्या है? हम जो देखते हैं कविता है। हम जो देखते हैं, हम जो देखते हैं इनका काव्य है ये। मेरे सामने वाली खिड़की पे, इसके आगे मैं नहीं गा सकता। हम जो देखते हैं ये क्या क्या है? काव्य है ये। क्या है? काव्य है, यही तो है। हम्म अच्छा, कलिकथा बाया बाईपास अलका सरावगी का है। कलिकथा, कलिकथा बाया बाईपास, कलिकथा वाया बाईपास। राजेश जोशी, राजेश जोशी दो पंक्तियों के बीच, राजेश जोशी देखो दो पंक्तियों के बीच, दो पंक्तियों के बीच, दो पंक्तियों के बीच, दो पंक्तियों के बीच। कमलेश्वर का कितने पाकिस्तान, कमलेश्वर का क्या है? कितने पाकिस्तान, कमलेश्वर का। अच्छा, जो कलिकथा बाया बाईपास है ना, ये उपन्यास है, दो पंक्तियों के बीच कविता है, इसे लिख लो। कलिकथा बाया बाईपास जो है ये उपन्यास है, दो पंक्तियों के बीच राजेश जोशी की ये कविता है। क्या है? कविता है। और कमलेश्वर का कितने पाकिस्तान क्या है? उपन्यास है। बिल्कुल जुबेर मोहम्मद हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। कितने पाकिस्तान क्या है? उपन्यास है।
ठीक है। वीरेन डंगवाल, हम बात करेंगे वीरेन डंगवाल। किसकी बात करेंगे? वीरेन डंगवाल। छोड़ दीजिए, इनका नहीं पूछा जाएगा। मनोहर श्याम जोशी, क्याप उपन्यास है। मनोहर श्याम जोशी का क्याप है, क्याप, ये क्या है? उपन्यास है। हम्म, क्याप उपन्यास है। ज्ञानेंद्र पति अगर आप देखेंगे, संशयात्मा काव्य है, संशयात्मा, ज्ञानेंद्र पति का संशयात्मा काव्य है। हम्म, अमरकांत इन्हीं हथियारों से, अमरकांत का इन्हीं हथियारों से उपन्यास है, इन्हीं हथियारों से, इन्हीं हथियारों से क्या है? उपन्यास है। इन्हीं हथियारों से क्या है? उपन्यास है। गोविंद मिश्र की अगर मैं बात करूं, किसकी बात करूं? गोविंद मिश्र, कोहरे में कैद रंग उपन्यास है, कोहरे में कैद रंग, कोहरे में कैद रंग। अभी पत्र पत्रिका भी है, आपको पता है कि नहीं? कोहरे में कैद रंग। कैलाश वाजपेयी, कैलाश वाजपेयी, हवा में हस्ताक्षर। कैलाश वाजपेयी क्या है? हवा में हस्ताक्षर, हवा में हस्ताक्षर ना। एक बार आप सबको बता देता हूं, इसका ना एक पार्ट मैं ऐप पर कराऊंगा, तो जो भी छात्र हैं वो राही ऐप जरूर डाउनलोड कर लेंगे, है ना। आप RAHI Adhyayan Dhaam app डालिए, है ना, RAHI Adhyayan Dhaam app आप खोजोगे तो मिलेगा आपको, ठीक है। या आप जो है इसी वीडियो के नीचे आ जाइए, ठीक। तो किसी भी वीडियो के नीचे आ जाएंगे, जैसे ये क्लास चल रही ना, तो इसी वीडियो के नीचे आ जाएंगे ना, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। क्या दिया गया है? लिंक दिया गया है। ये देखो, ये, ये RAHI Adhyayan Dhaam राही ऐप, ठीक ना, ये लिंक दिया गया आपको, इसे लिंक को आप ओपन करना, ठीक है। ये यहाँ पे नहीं खुलेगा क्योंकि ऐप है ये, है ना। ये ये वेबसाइट है, तो ऐप आपके एंड्रॉयड में खुलेगा। कहाँ खुलेगा? एंड्रॉयड में खुलेगा। तो यहाँ नहीं खुल रहा ये, तो ये आप आप जाओगे ना, ये आपके फ़ोन में खुल जाएगा, है ना, ये फ़ोन में खुल जाएगा। तो यहाँ से आप लोग इसे डाउनलोड कर लेना और यही ये आपको यहीं पे PDF वगैरह ये सारी चीज़ें आपको यहाँ मिलेंगी, ठीक है। इसका एक पार्ट अब अभी आगे कराऊंगा। हवा में हस्ताक्षर, हवा में हस्ताक्षर जो है वो काव्य है, वो क्या है? काव्य है। यही तो मेहनत है, जब आप थको, थकने के बाद पढ़ो, वहीं से आपकी असली पढ़ाई चालू होती है। उदय प्रकाश, उदय प्रकाश मोहनदास एक लंबी कहानी है। उदय प्रकाश का मोहनदास एक लंबी कहानी है। उदय प्रकाश का मोहनदास क्या है भैया? मोहनदास एक लंबी कहानी है, ये कहानी है, एक लंबी कहानी है। काशीनाथ सिंह का लौट आओ, हम्म काशीनाथ सिंह रेहन पर रघु, रेहन पर रघु ना, रेहन पर रघु, रेहन पर रघु उपन्यास है, उपन्यास है ये, ठीक है। चंद्रकांत देवताले, अगर हम बात करें चंद्रकांत देवताले, पत्थर फेंक रहा हूं, क्या है? पत्थर फेंक रहा हूं, पत्थर फेंक रहा हूं। सब सो रहे हैं। मृदुला गर्ग का क्या है? मिलजुल मन। मृदुला गर्ग क्या है? मिलजुल मन। ये क्या है? मिलजुल मन उपन्यास है, उपन्यास है। फिर देख लेना आप लोग, ये सारे ऑफर हैं रामनवमी पर। जो भी बैच ज्वाइन करना चाहे ज्वाइन कर ले, वहाँ फ़ोन नंबर दिए गए, फ़ोन कर लेना आप, ठीक है। ये सारे ऑफर आप देख लो, मैं बता भी चुका हूँ, ठीक है। रमेश चंद्र शाह, चाय वाय पिलाओ, कोई सब सो गए क्या? हम्म नेहा यादव का आशीर्वाद दो भैया सब। पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिला दो उसी के जैसा। पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिला दो उसी के जैसा। चाय नहीं पीते? तुम्हारे लिए पीला वाला मंगवाए क्या? पीला वाला पानी। तो चाय में तो कुछ है ही नहीं, चाय में क्या है? विनायक ना। पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मैं। सपना हमारी असम की स्टूडेंट है, कैसी हो सपना? मैं एक बार आऊंगा, एक बार असम वगैरह घूमने का मन है और कई जगह घूमने का मन है। दो बजे तक रहने दो, चलो अभी देखेंगे। रमेश चंद्र शाह का विनायक उपन्यास है, विनायक पर मिला है साहित्य अकादमी, उपन्यास है। ए, कैसे लिखा जा रहा है। रामदरस मिश्र का अगर मैं बात करूं, रामदरस मिश्र का आग की हंसी काव्य है, आग की हंसी। और नासिरा शर्मा की अगर मैं बात करूं, नासिरा शर्मा का माफिका, हाँ सब धुंधला, नींद आ रही है। नासिरा शर्मा परिजात उपन्यास है, पारिजात, पारिजात नासिरा शर्मा का क्या है? उपन्यास है। रमेश कुंतल मेघ, रमेश कुंतल मेघ छोड़ दीजिए इनका। वैसे विश्व मिथक सरित सागर, विश्व मिथक सरित सागर, विश्व मिथक सरित सागर, विश्व मिथक सरित सागर, साहित्यिक आलोचना। ग्वालियर आऊंगा मैं, ग्वालियर आया था। ग्वालियर में जो इस समय ज्वाइंट डायरेक्टर हैं सबिता प्रधान दी, वो हमारी बड़ी बहन जैसी हैं, तो मैं ग्वालियर में आया था। पहले खंडवा में कमिश्नर थी वो। Chitra Mudgal, post box number 203, Nala Sopara, post box number 203, Nala Sopara, post box number 203, Nala Sopara. नहीं, जिसको बहुत नींद लग रही जाओ सो जाओ, कोई बात नहीं। चलो बंद कर दूंगा 2 बजे, कोई नहीं। उसके बाद नंदकिशोर आचार्य, क्या चित्रा मुद्गल के बाद क्या, हम्म चलिए अनामिका के देखो, टोकरी में दिगंत, थोरी गाथा। नंदकिशोर आचार्य का क्या है, छीलते हुए अपने को, छीलते हुए अपने को, छीलते हुए अपने को, छीलते हुए अपने को। अनामिका की अगर मैं बात करूं, किसकी बात करूं, अनामिका। अनामिका टोकरी में दिगंत थेरी गाथा, टोकरी में दिगंत, टोकरी में दिगंत, टोकरी में दिगंत, थेरी गाथा, थेरी गाथा 2014, टोकरी में दिगंत थेरी गाथा 2014 में है ना अनामिका। दया प्रकाश सिन्हा की अगर मैं बात करूं, सम्राट अशोक नाटक है, दया प्रकाश सिन्हा का सम्राट अशोक नाटक है, सम्राट अशोक ये नाटक इनका क्या है, नाटक है इनका। बद्री नारायण की बात करता हूं, किसकी, बद्री नारायण। तुमड़ी के शब्द, तुमड़ी के शब्द, तुमड़ी के शब्द, हम्म सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार भी मिला है। एक बार सभी लोग लाइक कर देना, अपने को छिलता है। ठीक है जी। अब आप आ जाइए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार पंत को किस पर मिला है? लोकायतन पर। पंत को किस पर मिला है? लोकायतन पर। पंत को लोकायतन रचना पर सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार। शिवमंगल सिंह सुमन को किस पर मिला है बताओ? मिट्टी की बारात पर मिला है। किस पर मिला है? मिट्टी की बारात पर। मिट्टी की बारात पर मिला है। पानी रे पानी तेरा रंग कैसा। हम्म मिट्टी की बारात, शिवमंगल सिंह सुमन का मिट्टी की बारात। केदारनाथ अग्रवाल फूल नहीं रंग बोलते हैं। केदारनाथ अग्रवाल का फूल नहीं रंग बोलते हैं। फूल नहीं रंग बोलते हैं। फूल नहीं। रामविलास शर्मा, भारत में अंग्रेजी राज्य और मार्क्सवाद। भारत में अंग्रेजी राज्य, भारत में अंग्रेजी राज्य और मार्क्सवाद। भारत में अंग्रेजी राज्य और मार्क्सवाद। भारत में अंग्रेजी राज्य और मार्क्सवाद, है ना। रामविलास शर्मा। अमृतलाल नागर को अमृत और विष पर मिला है। सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार की बात हो रही है। अमृत और विष, अमृत और विष पर ही इनको ज्ञानपीठ वो भी मिला था ना, साहित्य अकादमी भी अमृत और विष पर। अब्दुल बिस्मिल्लाह का क्या है? बहुत फेमस है, झीनी झीनी बीनी चदरिया। बुनकरों पर, वाराणसी के बुनकरों पर। झीनी झीनी बीनी चदरिया, झीनी झीनी बीनी।
झीने झीने बिने चदरिया, झीने झीने बिने, झीने झीने बिने चदरिया, झीने झीने बिने चदरिया, झीने झीने चदरिया झीने, है ना। उड़ जा काले कावा तेरे मुंह बिच खन पावा, ले जा तू संदेशा मेरा मैं सदके जावा। बागों में फिर झूले पड़ गए, पक गए मिठियां अमियां, एक छोटी सी जिंदगी में रात है लमिया लमिया के घर आजा परदेसी, कि तेरी मेरी एक जिदड़ी, ओ घर आजा परदेसी, तेरी मेरी एक जिदड़ी, उड़ जा काले कावां तेरे मुंह बिच खन जावां, ले जा तो संदेशा। अब पत्र पत्रिका है, बताओ आज करोगे फिर? फिर काव्यशास्त्र है, बताइए क्या करना चाहते हो? हम्म, पत्र पत्रिका चालू हो गया, बताइए शुरू करें? अच्छा परदेसी घर पर ही है कि घर आजा परदेसी, कि तेरी मेरी एक जिदड़ी। झीनी झीनी मतलब जो चद, वो हो तो झीनी झीनी बीनी चदरिया, बुनकर, बुनकर क्या बनाते हैं? हम्म, बुनकर क्या बनाते हैं? तो चलो ठीक है, लेकिन सब लोग कमेंट करके तभी जाना। बताओ सब लोग कमेंट करोगे ना? जितने लोग लाइव लाइव हैं वो बिना कमेंट करे नहीं सोगे, है ना? ठीक है, जितने लोग लाइव हैं बिना कमेंट करे नहीं सोगे। क्लास कैसी लगी अपने शब्दों में जरूर लिख देना, और hindi by ram sir लिखना ना भूले, है ना। तो चलो फिर कल करवा दूंगा, लेकिन जरूर मैसेज करना। हाँ, पाँच से दस यूनिट की मैराथन ले लूंगा, है ना। तो पाँच से दस की मैराथन अलग से ले लूंगा, और एक ना एनसीईआरटी की किताब वो लेके आ रहा हूँ, एनसीईआरटी प्रैक्टिस सेट, ठीक है। हम्म, ठीक है, thank you. NCERT series लेके आ रहा हूँ, उसे भी आप लोग करना। और जो भी छात्र हमारे हैं आप लोग बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, आपके लिए ही ये बैच है, है ना, आपके लिए ही ये बैच है। ये आप देख सकते हैं आर्यावर्त बैच जो एग्जाम तक चलेगा, इसमें इतनी सारी चीज़ें हैं छब्बीस सौ में। और हार नहीं मानूंगा छत्तीस सौ में छः महीने, तिरपन सौ में एक साल। जितनी बार लाइव क्लास होगी उतनी बार आपको मिलेगी, जितने बैच स्टार्ट होंगे जब तक वैलिडिटी है। और दोनों अगर लोगे चवालीस सौ बासठ सौ, केवल आठ सौ रुपये और लगाना है बस इसमें, नौ सौ। और बीपीएससी का सत्रह सौ में आपको मिल जाएगा, और डी प्लस बी का सत्रह सौ मिल जाएगा, ये गलत लिखा है, ज़्यादा लिख दिया गया है। और tgt pgt सभी रात सत्रह सौ छब्बीस सौ आपको मिल जाएगा, है ना। तो ये सब राही ऐप पर है। कहाँ है? राही ऐप पर। कैसे लेना है? राही ऐप पर आपको एडमिशन लेना है। जो भी छात्र लेना चाहे जुड़ जाएं, और फ़ोन नंबर है यहाँ पे। और एक बार मैं आप सबको बता देता हूँ, एक बार दिखा देता हूँ, है ना। तो जितने लोग जग रहे हैं कमेंट बिना किए मत जाना प्लीज़, ये मेरा आग्रह है। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो, मैंने मेहनत की, तो आप लोग बिना कमेंट किए नहीं जाएंगे, है ना। हम्म, इस बात को याद रखना, बिना कमेंट किए आपको नहीं जाना है, ठीक है। हाँ, और ठीक है, चलो बाकी कोई दिक्कत होगी आप लोग मैसेज कर लेना, है ना। राही ऐप पर एडमिशन लेना है, आपका जो एडमिशन है वो rahi adhyayan dhaam app पर है। तो मैं क्लास बंद करने जा रहा हूँ। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। तीन बजे तक पढ़ा दूँ? ऑफलाइन कमेंट करना है क्लास के बाद, क्लास के बाद सबको कमेंट करना है, है ना। चलो ठीक है, तो सभी लोग कमेंट करना और राही ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना, उसी पर इसका अगला पार्ट होगा। ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना, ठीक है। सबको ऑफलाइन कमेंट करके जाना, कोई छात्र तब तक नहीं सोएगा जब तक ऑफलाइन कमेंट ना कर दे, ठीक है। चलिए बैच वगैरह ले लेना जिनको भी लेना होगा, आप सबके लिए है। ओके, गुड नाइट, शुभ रात्रि। और पढ़ना है बताओ? हम्म।